हम आज जो चैप्टर यूनिट टू करने वाले हैं जिसका नाम है final account. Sir final account वही जो कि आपको इलेवेंथ क्लास से बोला जाता था बनाने को, वही फाइनल अकाउंट है सर, इसमें कोई फर्क नहीं है। बस आप थोड़ा सा आप कॉन्सेंट्रेट करके देखेंगे ना तो इसमें सर वहां पे तीन चीजें बना करती थी, यहां पे सिर्फ बनेगा एक statement, statement of profit and loss, एक तो ये बनेगा सर। ये क्या है statement of profit and loss? Old बातें, पुराने टाइम पे, ओल्ड टाइम पे इसका मतलब सर हुआ करता था, पुराने टाइम पे एक ट्रेडिंग बनाते थे, याद है, और एक बनाते थे पी एंड एल। लेकिन अब मॉडर्न जमाना आ गया है और फाइनेंशियल स्टेटमेंट वो जो ये ट्रेडिंग और पी एंड एल बनाया करते थे, ये बनाया करते थे अकेले व्यक्ति का, अकेला व्यक्ति है वो अपना भैया ट्रेडिंग और पी एंड एल बना के काम खत्म। अब अकेले व्यक्ति का काम नहीं संभालना आपको, अब किसका काम संभालना है सर? कंपनी का काम संभालना है। अगर कंपनी का काम ही आपको संभालना है तो उसके लिए थोड़ा सा स्पेसिफिक और कंपनी लॉ के रूल को फॉलो करना पड़ेगा हमें। सर कंपनी लॉ के रूल में बोलता है कि भैया ट्रेडिंग और पी एंड एल अब ना बनाया जाए, अब क्या बनाएंगे? स्टेटमेंट, यानी इन दोनों को मर्ज करके ये बन गया है अब, और कुछ ऐसी बात नहीं है। खर्चे वही हैं, वेजेस, सैलरी और इनकम भी वही है, सेल्स वगैरह चीजें, बस एक स्पेसिफिक। और एक बनाएंगे sir balance sheet. Sir balance sheet जैसे पहले बनाते थे वैसे ही बनाने के, जी हाँ बैलेंस शीट तो वही है, बस स्टाइल चेंज हो गया। अब ये बैलेंस शीट को डिफाइन किया गया है एस शेड्यूल नंबर थ्री में, और शेड्यूल नंबर थ्री के पार्ट वन में बताया गया है, ये पार्ट वन में कि कैसे बैलेंस शीट बनाया जाएगा। एमसीक्यू में, क्योंकि लास्ट टाइम पे मैं बोलूँ ना तो ऑनर्स का पेपर देखना कम से कम तीस पैंतीस नंबर का एमसीक्यू पूछ लिया गया था, तीस से पैंतीस नंबर का। और इस चैप्टर का फुल फ्लैज क्वेश्चन ना पूछ के ये सब पूछ लिया कि बैलेंस शीट बताओ किस शेड्यूल में बनता है, इसको हम प्रॉफिट है वेजेस कौन से अकाउंट में डालेंगे, तो स्पेसिफिक। तो अगर स्टार्टिंग से आप ध्यान से बातों को सुनोगे तो बहुत आसान एमसीक्यू आने वाला है। बैलेंस शीट जो बनाएंगे एज पर रूल बनाएंगे सर, ऐसे नहीं बनाएंगे हम, साधारण बैलेंस शीट नहीं बनाएंगे, बनाएंगे as per rule. Sir as per rule के मतलब जो रूल के अंदर गिवन है सर, कहाँ गिवन है रूल में? ये गिवन है सर रूल के कंपनीज एक्ट में, कंपनी एक्ट के अंदर। और सर कंपनी एक्ट में कहां पे? सर कंपनी एक्ट के शेड्यूल नंबर थ्री में बताया गया है कि बैलेंस शीट इस तरीके से बनाना है। तो सर कोई नया तरीका है कि नहीं? कोई नया तरीका नहीं, हम एक एक करके सीखेंगे। पहले तो हम फॉर्मेट को बड़े डिटेल में समझेंगे, हालांकि हमें ज़्यादा से ज़्यादा आज का टाइम मान के चलो फॉर्मेट में ही निकल जाएगा, हम डिटेल में पहले फॉर्मेट सीखेंगे, ठीक है। तो चलिए सर आप देखिए, आपके सामने ना एक बैलेंस शीट बना रहा हूं मैं।
और ये बैलेंस शीट आपका वही पुराने वाला बैलेंस शीट है सर, ये देखिए वही पुराना बैलेंस शीट है सर। अगर आप ध्यान से देखें ना तो मैं समझाने की कोशिश करता हूं आपको। बैलेंस शीट इस साइड में देखिए लाइबिलिटी है, इस साइड में क्या है लाइबिलिटी, और इस साइड में क्या है एसेट्स। यही तो बनाते थे पहले भी बैलेंस शीट, इस तरीके से हुआ करता था लाइबिलिटी और एसेट्स, और इधर ऐसे कॉलम अलग से दिखा करता था, और वही चीज अब है। लेकिन कंपनी एक्ट 2013 ने क्या करा, बोला भैया एसेट्स लाइबिलिटी वैसे ही है, इसका थोड़ा फॉर्मेट चेंज किया जाए। तो फॉर्मेट जब चेंज करने का टाइम आया ना, तो उन्होंने पता है कैसे फॉर्मेट चेंज किया बैलेंस शीट में। सबसे पहले हमें बैलेंस शीट ही सीखना पड़ेगा, ऑल्दो पहले पी एंड एल तो हमें बहुत छोटा सा होता है, बाद में सीखेंगे, पहले हम बैलेंस शीट देखेंगे। तो उन्होंने क्या कहा कि अब जो बैलेंस शीट बनेंगे ना भाई साहब, कैसे बनेंगे, जो ये वाला एसेट्स है ना, इस एसेट्स को अब यहां लिया उठा के आप, बस मतलब इतना सा काम हुआ अब नए में, बिल्कुल हाँ। अब जो बैलेंस शीट बनेगा वो एसेट्स क्या करो, जो इस साइड एसेट्स होता था उस एसेट्स को नीचे रख दो, बाकी जो टोटलिंग वोटलिंग का प्रोसेस चल रहा था वो तो सर चलता ही रहेगा। तो अब बैलेंस शीट और पुराने बैलेंस शीट में कोई फर्क नहीं है, हाँ स्टाइल का फर्क है। कहीं आप बोलो सर जब कोई फर्क नहीं है तो क्या हम पुराने तरीके से कर सकते हैं? नहीं नहीं नहीं, शेड्यूल थ्री ऐसे इजाजत ही नहीं देता कि हमें करें। तो हमारा जो था, जो एसेट्स इस साइड था, वो एसेट्स किस साइड आ गया, उठ के नीचे आ गया। और थोड़ा हम कंजर्वेटिव और थोड़ा स्पेसिफिक हो चले हैं अब, क्योंकि पहले के टाइम पे अगर मैं बात करूं, आपके सामने ये बैलेंस शीट है, मैं थोड़ा डिटेल में भी जाऊंगा, मैं पूरा बनाऊंगा ऑल्दो अभी सिर्फ मैं तो आपको समझा रहा हूं, एक हिंट दे रहा हूं ताकि आपके दिमाग में जाए कि कैसे क्या करेंगे। जैसे मान लो यहाँ पे लिखा हुआ है share capital, sir share capital में अगर मैंने पाँच लाख रुपए लिख दिया तो यहाँ पे ये डिफाइन करना बड़ा ही मुश्किल हुआ करता था कि ये इक्विटी शेयर कैपिटल है कि प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है कि कि हमारा क्या है ये, मतलब कि क्लियर नहीं होता था, ऑथराइज कैपिटल है। और पहले हमें करने की आवश्यकता भी नहीं पड़ती थी क्योंकि सोल प्रोपराइटर था, उसमें इक्विटी प्रेफरेंस होता ही नहीं था, सिर्फ ओनली क्या हुआ करता था कैपिटल बस। और थोड़ा स्पेसिफिक बारहवीं क्लास में हुए तो वहां पे पार्टनर्स का कैपिटल अलग अलग हो जाता था, एक्स का अलग वाई का अलग। अब यहाँ पे नंबर ऑफ जो पर्सन होते हैं ना वो बहुत सारे होते हैं, अनलिमिटेड पर्सन होते हैं, तो इसलिए हमें थोड़ा सा क्या होना पड़ेगा, यहाँ पे स्पेसिफिक होना पड़ेगा। और स्पेसिफिक जैसे भी होंगे हम इसको पूरा लिख के करेंगे। मैं फॉर्मेट, बाकी मैं नोट्स आपको प्रॉपर क्लास नोट प्रोवाइड करूंगा इन सब चीजों की, उसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है। तो सर चलिए, यानी सर बैलेंस शीट का पहले बैलेंस शीट का जो फॉर्मेट है, बैलेंस शीट का रोल है, पहले क्या हुआ करता था अब क्या होता है, बस ये आपके दिमाग में थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग करवाना था, ठीक है। अब मैं बैलेंस शीट बनाने जा रहा हूं, हालांकि ये बना हुआ है लेकिन इसमें मजा नहीं आता मुझे जब तक मैं खुद हाथ से ना बना लूं तो फिर बढ़िया नहीं लगता मुझे, ठीक। तो मैं बैलेंस शीट बनाने जा रहा हूं। अब बैलेंस शीट वैसे ही बनाएंगे जैसे पहले बनाते थे।
और इन बातों को आप जो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, इन बातों को ध्यान से सुनिएगा और इसको अप्लाई भी करिएगा, बिकॉज ऑफ जब मैं क्वेश्चन दूँगा बैलेंस शीट का, जब हम सवाल करने आएँगे प्रैक्टिकल प्रॉब्लम, तो आपको यही फॉर्मेट एग्जैक्टली एग्जाम में फॉलो करना है, अपनी मनमानी नहीं चलानी बस आपको। यहाँ पे लिखा जाएगा नोट, और यहाँ पे लिखा जाएगा अमाउंट, यहाँ पे लिखा जाएगा पर्टिकुलर, और ट्वेल्थ में भी आप लोगों ने याद किया है इसको, और ऊपर लिखा जाएगा बैलेंस शीट, और नीचे लिखा जाता है एज एट, और जो सो एंड डेट होगा, ये सब डालना है, नहीं तो इसके मार्क्स कट जाएँगे। चलिए सर बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके अंदर जो रोमन में वन आएगा, वन यानी बैलेंस शीट को दो हिस्से में बांटा गया है सर। अगर मैं बैलेंस शीट की बात करूँ तो बैलेंस शीट को दो हिस्से में बांटा गया है, वो आप भी जानते हो, एक किसमें, एक लाइबिलिटी में और एक एसेट्स में। तो यहाँ पे भी इसको वन नंबर रोमन में दे दिया जाता है और इसको टू नंबर दे दिया जाता है रोमन में देखा जाए तो। तो रोमन में वन यहाँ पे लिखेंगे, थोड़ा specific equity, equity and liability, मैं थोड़ा शॉर्ट फॉर्म भी यूज करूँगा। इसके अंदर में हेडिंग आएगा, ये हो गया हमारा साइड, दैट इज क्या है, ये है साइड, मैं लिख भी देता हूँ, ये साइड है, दो ही साइड तो होते हैं बैलेंस शीट में। इसके अंदर नंबर वन से चालू होगा सर, क्या है सर, शेयर होल्डर फंड, पहला पॉइंट। अब इसके अंदर बड़े सारे पॉइंट आते हैं, शेयर होल्डर फंड की बात कर ली आपने, तो इसके अंदर क्या क्या आएगा सर, अब यहाँ पे ए बी और सी ऐसे चलना है। तो पहला आएगा शेयर कैपिटल, क्या आएगा सर, शेयर कैपिटल, फिर आएगा reserve and surplus, reserve and surplus, और फिर आएगा आपका शेयर वारंट, शेयर वारंट। अब आ जाएँगे नंबर टू पे sir, number two share application, share application pending on allotment, जिसका कभी यूज ही नहीं होना सर, पेंडिंग, पेंडिंग अलॉटमेंट कभी यूज नहीं होगा इसका। नंबर थ्री, मैं इस वाली बैलेंस शीट में उन्हीं बातों को इनकॉर्पोरेट करूँगा जिसमें हमारे सवाल के अंदर यूज होने वाला है। कुछ बातें जैसे कि ये मैंने लिख दिया share application money pending on allotment, ये यूज ही नहीं होना कभी सवाल में, कभी नहीं होना यूज, फिर भी मैंने लिख दिया है। नंबर तीन, लॉन्ग term liability, long term liability नहीं, long term borrowing, long term, sorry मैंने लॉन्ग टर्म गलत शब्द इस्तेमाल कर लिया, non current liability, non current liability, non current liability. Sir non current liability के अंदर भी सब हेडिंग आएगी, जैसे A part long term borrowing, long term borrowing, B part में आएगा हमारा अदर लॉन्ग टर्म। हर किसी में क्या क्या आएगा स्पेसिफिक वाइज भी देखेंगे, ऐसा नहीं है कि सिर्फ हम लिखे जा रहे हैं। इसके बाद अगले पॉइंट की हम बात करें नंबर फोर, तो नंबर फोर पे जो आएगा वो आएगा current, current liability. Current liability के बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, इसके अंदर क्या आएगा, पहला पॉइंट, पहला आएगा हमारा शॉर्ट टर्म बोरोइंग। बच्चों की ना एक कंप्लेन रहती है इसमें चैप्टर में कि सर इतना सारा याद कैसे करेंगे। मैं नहीं कहता याद करने, जो सवाल कहता हूँ आप देख देख के कर लीजिए उस सवाल को, दो से तीन सवाल करेंगे याद खुद ब खुद हो जाएगा आपको, याद करने की कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ना। Long term borrowing, B part होता है हमारा ट्रेड पेबल। देखो मैंने भी तो याद नहीं किया, आपको पढ़ाते पढ़ाते याद हो गया मेरे को। सी पार्ट होगा हमारा other current liability, D part हो जाएगा हमारा शॉर्ट टर्म प्रोविजन, और हेयर यहां पे आ जाएगा फाइनली टोटल। यहां पे क्या आ जाएगा finally total. Sir balance sheet खत्म? नहीं नहीं, अभी तो बैलेंस शीट का सिर्फ एक ही पार्ट किया है हमने। अब यहां पे अमाउंट आएगा, नोट में क्या आएगा, नोट के अंदर शेयर कैपिटल मैंने लिख दिया, मान लेते हैं 500 करोड़। तो अगर मैंने 500 करोड़ अमाउंट लिखा तो यहां पे ना मन के अंदर बहुत सारे डाउट रह गए। सर मन में कैसे डाउट रह गए? पहली बात सर 500 करोड़ में इक्विटी कितना है, सर प्रेफरेंस कितना है, सर फोरफीचर भी होगा क्या, कॉल्स इन एरियर भी होगा क्या, कॉल्स इन एडवांस भी होगा क्या? बड़े सारे क्वेश्चंस है मन के अंदर। इसका जवाब अगर आपको चाहिए तो मैं इसको डिटेलिंग में करूंगा नोट नंबर वन में।
सर रिजर्व एंड सरप्लस में भी खूब सारे पॉइंट आते हैं। क्या क्या आते हैं? जनरल रिजर्व है, कैपिटल रिजर्व है, डीआरआर है, सीआरआर है, बड़े सारे रिजर्व है। तो सर क्या क्या हो सकता है उसको जानकारी के लिए हम बनाएंगे note number two. Share warrant क्या होता है हम एक एक करके समझते जाएंगे और करते भी जाएंगे। शेयर वारंट का कोई नोट नहीं होता, मैं भी पूरा समझाऊंगा इसको एक एक करके, ठीक है। जब मैं इनके नोटिंग को एक्सप्लेनिंग पे आऊंगा तब समझाऊंगा। इसके लिए भी कोई नोट नहीं है, इसके लिए नोट नंबर तीन होगा, इसके लिए नोट नंबर चार, इसकी डिटेल जाननी है। नोट नंबर पांच, छह, सात, आठ, यानी लाइबिलिटी के अंदर नोट नंबर आठ है। लेकिन मैं आपको एक बात क्लियर कर दूं, ऐसा जरूरी नहीं है कि आपको नोट आठ के आठ बनाने पड़ेंगे, हो सकते हैं आपको दो ही नोट बनाने पड़े, पॉसिबिलिटी है ऐसा। यानी ये जो हम फॉर्मेट कर रहे हैं ना, ये फॉर्मेट मैक्सिमम है, मैक्सिमम, इससे बाहर एग्जामिनर नहीं पूछेगा, इतना मैक्सिमम लेके चलूंगा मैं। तो आप ये ना समझे कि सर इतना सारा कैसे करेंगे, मैक्सिमम करा रहे हैं भाई, ये सारा थोड़ी ना पूछ लेगा एग्जामिनर, इसमें से कुछ एक पॉइंट पूछा जाएगा आपसे बस, और कोई घबराने की बात है ही नहीं। जब आप प्रैक्टिस करोगे तो आप दूसरे को सिखा दोगे ये तो। चलिए सर, यहां फिर से नोट और यहां अमाउंट और इधर पर्टिकुलर। हालांकि ये वाला पॉइंट आप नोटिंग करने बैठोगे ना जब घर पे, तो मैंने हालांकि इधर किया लेकिन ये पॉइंट इसी के नीचे जाएगा, इस बात का ध्यान रखना। ऐसा नहीं कि यहीं करोगे, ये पॉइंट कहाँ जाएगा सर, नीचे जाएगा, इस बात का बहुत ध्यान रखना है। मैं लास्ट में बता भी दूंगा इसका कैसे रहने वाला है। अब दो पार्ट में था, दूसरा पार्ट आ गया सर, दूसरा पार्ट क्या आ गया सर, दूसरा पार्ट आ गया हमारा एसेट। एसेट्स के अंदर अब पॉइंट नंबर वन देखो, पहले ये आया ना रोमन में, दूसरा पार्ट है, दूसरा है तो दो आएगा रोमन में। इसके बाद फिर से हमारा स्टार्ट हो जाएगा एक दो तीन चार, नॉर्मल स्टार्ट हो जाएगा एक दो तीन चार। तो नंबर वन क्या आएगा, non current asset, non current asset. Sir non current assets में क्या क्या आता है सर? नॉन करंट में लॉन्ग टर्म प्रोविजन भी तो आएगा। बच्चे कह रहे हैं सर लॉन्ग टर्म प्रोविजन भी लिख दो, चलो आप कह रहे हो लिख देते हैं, लेकिन मैंने कहा कि जिस चीज का यूज होगा मैं वही चीज यहां पे लिखूंगा। अगर आप कह रहे हो सर लॉन्ग टर्म प्रोविजन को दर्शा दिया जाए तो डेफिनेटली फिर मैं आपकी बात मान लेता हूं और लो मैं दिखा देता हूं लॉन्ग टर्म, ये लो सी पार्ट कर देते हैं। चलिए आपकी बात मान ली, C long term, long term provision. Sir इसके लिए भी नोट ही बना देते हैं, हटाओ कहानी आपके लिए, आपने बोल दिया जब तो आपके लिए नोट बना ही देते हैं।
पाँच छ सात आठ नौ, ठीक है, खुश। चलिए अब इसके अंदर एसेट्स में थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन बन जाता है। एसेट्स में कॉम्प्लिकेशन क्या बनता है, जो फिक्स एसेट्स है ना, मैं चीजों को समझाऊंगा अभी, बहुत बच्चे एसेट्स में, जो हमारा नॉन करंट एसेट्स है, नॉन करंट एसेट्स, इसको ना कुछ ज्यादा पार्टों में तोड़ दिया गया है। इसके अंदर बेसिकली एक आता है फिक्स एसेट्स और एक आता है हमारा फिक्स एसेट्स, और फिक्स एसेट्स को भी स्पेसिफिक किया गया है सर। हालांकि सभी तो फिक्स ही है नॉन करंट में, लेकिन एक फिक्स एसेट्स को कैटेगराइज कर लिया गया है। यहां पे दो बातों को मेंशन किया जाता है, एक किया जाता है टेंजिबल, और टेंजिबल अब लिखते नहीं, उसे हम प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट लिखते हैं, property plant and equipment discuss करेंगे। और एक लिख दिया जाता है इनटेंजिबल, और उसके अलावा जो फिक्स एसेट्स है उसको अलग रखा गया है, अदर फिक्स एसेट्स को। यानी सर यहां पे आप ध्यान से देखो तो ये वाला जो हेडिंग चल रहा है ना, मैं अगर आपको बताऊं तो ये होता है हमारा मेन हेड, और उसके बाद क्या होता है सब हेड। लेकिन यहां पे कहानी उल्टा है, ये तो मेन हेड है, लेकिन इसके बाद जो होता सब हेड, ठीक है सर ये सब हेड है, लेकिन उसके अंदर भी कुछ पॉइंट आ गए, तो यहां पे सब सब हेड भी बन जाता है। तो इसी चीज को मैं समझा रहा था। यानी फिक्स एसेट्स में सबसे पहले हमारा आएगा ए पॉइंट, ए पॉइंट आएगा हमारा फिक्स एसेट्स। अब फिक्स एसेट्स के अंदर भी काफी सारे पॉइंट्स आ जाते हैं, जैसे क्या सर, फिक्स एसेट्स के अंदर आ जाएंगे आपके रोमन में वन ऐसे डाल देते हैं, वन क्या आ जाएगा, property plant and equipment, property plant and equipment, इसको शॉर्ट फॉर्म में मैं बोलूंगा पीपीई आगे से। नंबर दो इंटेंजिबल एसेट्स, इंटेंजिबल एसेट्स। इसके बाद नंबर तीन वर्किंग कैपिटल, Working capital under development, under development. Sir ये वाला किसी काम का नहीं है लेकिन फिर भी मैं लिख रहा हूं। चौथा इंटेंजिबल एसेट्स अंडर डेवलपमेंट। और हालांकि आपकी किताब में पूरा फॉर्मेट गिवन है सर, पूरा फॉर्मेट, बिल्कुल हाँ पूरा फॉर्मेट, सही सुन रहे हो आप। इसके बाद आ जाएंगे हम बी पार्ट पे। बी पार्ट क्या होगा हमारा? लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट यानी non current investment, non current investment. इसके बाद सी पार्ट क्या होगा? अदर, अदर, एक तो हमारा लोन एंड एडवांस भी होगा, अदर नॉन करंट एसेट। इसमें एसेट साइड में बड़ा स्पेसिफिक रहता है, बहुत कम चीजें रहती है एसेट साइड में। और एसेट साइड में देखा जाए इतने कम चीजें हैं जिसमें कि आपको बस लगेगा हाँ ठीक है भाई कर दें। और इसमें मैं देखोगे तो डेफर्ड टैक्स नहीं डाल रहा मैं, और कुछ चीजें मैं नहीं डाल रहा। इसको सी के जगह ये लास्ट करेंगे डी। बस मैं वही देख रहा था कि यहाँ पे ऊपर है या नीचे है। सी में long term loan and advance, long term loan and advance. Ji asset side खत्म। कौन सा एसेट्स खत्म हुआ हमारा? समझ में आई बात? इसमें से जो काम की चीज है वो भी बता ही दो सर आप, क्योंकि इतना सारा लिख तो दिया तो मैं काम की चीजों पे टिक लगा देता हूं, बाकी ये सब काम का नहीं है। एक इन्वेस्टमेंट काम का आ जाता है और बाकी ये भी काम का नहीं आता, अदर करंट एसेट्स भी काम का नहीं आता। ये तीन ही बातें हैं जो आपको मेजरली क्वेश्चन में दिखाई देगा, बाकी पता सब कुछ होना चाहिए, मैं सबके बारे में बताऊंगा। तो ये नोट नंबर नौ के बाद ना इधर कंटिन्यू चलने वाला है सर। नौ के बाद इसको देंगे हम नंबर दस, इसको ग्यारह, इसके लिए कोई नोट नहीं है, इसके लिए बारह, इसके लिए तेरह, इसके लिए दे देते हैं चलो चौदह, ठीक है। अगला पॉइंट आएगा हमारा करंट एसेट्स। ये सिंपल है, करंट एसेट। मैं चाहता था आपको दिखा भी सकता था ये, सर क्या दिखाते, बना बनाया दिखा देता, लेकिन उसमें मजा नहीं आता ना। मैं हर बातें इतनी बातें कहाँ कर पाता, उसमें तो बोलता देखो ऐसे ये होता है, ऐसे ये होता है, तो पहले से बुक में पता है आपको। टाइम लगेगा लेकिन ठीक है। ए पार्ट आ जाएगा हमारा short term investment, B part आ जाएगा इन्वेंट्रीज, सी पार्ट आ जाएगा ट्रेड रिसीवेबल, डी पार्ट आ जाएगा कैश एंड कैश इक्विवेलेंट, और सर ई पार्ट आ जाता है हमारा अदर या short term loan and advance, और D part, E F part last other current asset. चलिए सर, सर इसके लिए भी लिख दो नंबरिंग, बिल्कुल नंबरिंग आपको पता है कंटिन्यू जाएगा। चौदह के बाद ये क्या होगा, पंद्रह के बाद सोलह, सत्रह, अठारह, चौदह, पंद्रह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, यानी बीस नोट बनेंगे। आप इस चैप्टर को बड़े आसानी से कर पाओगे जब आप इनके नेचर को और समझोगे। जैसे मान लो किसी सवाल के अंदर नॉन करंट इन्वेस्टमेंट है ही नहीं, तो आप लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी को बारह नंबर दोगे। ऐसा नहीं कि जिसके आगे जो नोट पड़ गया वही रहेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अब हम इसको समझते हैं कि सर आपको नोटिंग कैसे करना है, इसको आपको नोटिंग कैसे करना है अभी दिखाते हैं आपको। जी सर नोटिंग ऐसे ही करना है, बिल्कुल हाँ अभी बताते हैं। ये हमारा है, उस टाइम तो मैं लिख रहा था, ये देखिए ये वाला जो पोर्शन है ना, आ जाओ भाई नीचे, मैं बताना चाहता हूं आपको नोट कैसे करना। बहुत बच्चे समझ गए लेकिन कुछ बच्चे नहीं समझ रहे होंगे, उनके लिए ये भैया ये ऐसे नोट करना, और यहाँ लाइनिंग नहीं आएगा, टू बी कंटिन्यू, ये नीचे जाता रहेगा एक ही लाइन में, जैसे नौ के बाद दस, ग्यारह, बारह, तेरह। इस बात का ध्यान रखना जो नोटिंग करना है, नोटिंग इसी फॉर्मेट में करना। सिर्फ आपको दिखाने के लिए मैंने साइड साइड में किया, लेकिन नोटिंग उसी फॉर्मेट में करना। बहुत सारे बच्चे जिनको पता नहीं होता वो परेशान होते हैं। नहीं, वो अब सारी चीज़ें बातें नहीं है अब ये, बिल्कुल सबको नोटिंग करना है। अच्छा, उन्नीस और बीस। अब कुछ बच्चों का मानना होता है सर ये नोटिंग करके क्या लिखा हुआ ही है। जो बच्चे कहते हैं ना सर इसे नोट करें ना करें लिखा हुआ ही है, वो हर बार यही बोलते हैं कि सर इसके सवाल नहीं होंगे, हमारे बस की बात नहीं है, क्योंकि उसने पहले ही गलती कर दी कि ये मान लिया कि लिखा हुआ है। आप अभी से लिखोगे तो लिखने से क्या होगा, आपको चीज़ें माइंड में क्लिक करेगी, और क्लिक करेगा जब माइंड में तो आपको पता होगा, क्योंकि अभी सिर्फ ये बात खत्म नहीं हो, ये तो बैलेंस शीट भी अभी खत्म नहीं हुआ, बैलेंस शीट के नोट्स पे आते हैं हम। सर बैलेंस शीट में पहला नोट कौन सा है सर? शेयर कैपिटल का। चलिए सर आ जाइए शेयर कैपिटल का नोट, इसको भी मिटा देते हैं, वैसे मैंने समझाने के लिए करा था कि अदर एसेट्स में चला गया, और एक एक करके समझेंगे। एकदम साफ साफ नोट करना है, नीट एंड क्लीन। काफ़ी बच्चे काम करके भेजते हैं ना, इतना गंदा गंदा लिख देते हैं, क्या बोलूँ मैं, और फिर बोलते हैं सर प्लीज़ चेक कर दो। ये नोट नंबर वन बनाने जा रहे हैं सर, किसका है note number one? Share capital. Share capital, ठीक है सर। कैसे बनेगा? सबसे पहले लिखोगे यहाँ पे authorise capital, authorise capital. Sir authorise capital के अंदर क्या क्या आएगा? इसके अंदर नीचे लिखा जो जाता है वो लिखा जाता है इक्विटी शेयर कैपिटल, और अगर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है तो वो सर कितने रुपए का ईच है और नंबर लिखा जाता है। सर नंबर मतलब हजार शेयर है, दस हजार है, दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया जाता है। सेम कहानी यहीं पे रिपीट हो जानी है, सेम कहानी यहाँ पे भी रिपीट हो जानी है, ठीक है। और फाइनली ये अमाउंट इधर लिख देते हैं, और ऑथराइज कैपिटल का कोई काम नहीं है, सिर्फ इसको यहाँ पे ऐसे करके जस्ट टोटल करके छोड़ दो बस।
और कोई काम नहीं है इसका, यही टोटल ही रहता है ये, इवन दो ये टोटल जाएगा भी नहीं कहीं। आगे पॉइंट पे जाएंगे, हम लिखेंगे इशूड, इशूड, आगे पॉइंट पे लिखेंगे हम issued and subscribe capital. Sir issued and subscribe capital क्या करने वाले हैं सर इसमें? इसमें इक्विटी शेयर कैपिटल, इसमें प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, जो भी आपका ईच अमाउंट है, ईच अमाउंट और इनटू में जो भी एक नंबर है हमारा, लेस कर देते हैं सर यहां से अगर कोई कॉल्स इन एरियर है, और ऐड कर देते हैं यहां पे, होगा नहीं मैं बता रहा हूं, शेयर फोरफीचर। सर इनको अब टोटलिंग करेंगे, इसका टोटल यहां, इसका टोटल यहां, और ये साहब तो माइनस होगा और ये हमारा प्लस होगा। जो इसका टोटल निकल के आएगा, मान लेते हैं हमारा इसका टोटल आया पांच करोड़, ये पांच करोड़ रुपए यहां दिखाना है हमने, यानी इसका टोटल पीछे जाएगा, सीधी सी बात है। चलिए सर नोट नंबर टू, सबसे इंपॉर्टेंट इस चैप्टर की जान, नोट टू। बच्चा इसी चैप्टर को जो बोलता है ना सर थोड़ा कंफ्यूजन है, बस एक ही चैप्टर एक ही नोट उसके मुंह से निकलता है, सर बस नोट टू समझा दो। इसलिए मैंने नोट टू के ऊपर तीन चार सवाल अलग से बना रखे हैं आपको कराने के लिए, और नए वाले टेन ईयर में डाल भी दिए हैं। और इस पे से मजे की बात, सिर्फ नोट नंबर टू में से सात नंबर का सवाल आ गया था, बस नोट नंबर टू बना दो तुम। पिछली बार देखना मैंने पेपर सॉल्यूशन करके डाला हुआ है, जिनके पास टेन ईयर होगा, तो उसमें बोला गया सिर्फ नोट टू बना दीजिए और कुछ मत बनाइए, और सात नंबर का सवाल पूछ लिया। हम नए वाला अभी इस वीक में आपको मार्केट में मिल जाएगा, वैसे आ चुका है मार्केट में, आने में थोड़ा सा होली वगैरह की छुट्टी है तो इसी हफ्ते आ जाएगा मार्केट में, मेरे पास तो आ चुका है नोट। अरे ये क्या लिख दिया मैंने, क्योंकि मैंने जितनी करेक्शन लगानी थी आपके टेन ईयर के अंदर लगा दी है, और ये हिंदी में भी बना रहे हैं, इस बार हिंदी का भी आ रहा है आप लोगों का ten year. Sir note number जिसका हिंदी में देना है हिंदी में देंगे, रिजर्व and surplus. ध्यान रखिएगा, नोट क्या है हमारा, रिजर्व एंड सरप्लस। थोड़ा नीचे कर देते हैं, बच्चों को दिखेगा नहीं, थोड़ा नीचे कर देते हैं, दिखेगा नहीं। सर सिलेबस में वैल्यूएशन एंड बैंकिंग कंपनी हटा दिया इस बार। बिल्कुल इस बार बैंकिंग कंपनी और नहीं है, जो अदर यूनिवर्सिटी के बच्चे हैं उनको मैं अलग से ये कराऊँगा और आपके फोल्डर में डाल दूँगा एक्स्ट्रा, जिसको करना होगा वो कर लेंगे। हाँ बच्चे कह रहे हैं सर डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी का क्या हुआ, आपने लिखा ही नहीं। बिल्कुल मैंने जानबूझ के छोड़ दिया यहाँ पे। डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी का क्या हुआ और डेफर्ड टैक्स एसेट्स क्या हुआ। डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी जाता है नॉन करंट लाइबिलिटी में और डेफर्ड टैक्स आता है आपका अदर में चला जाता है। इस पे हम डिस्कस करेंगे, एग्जाम में नहीं आएगा, जो मैं यहाँ पे लिखने वाला हूँ वही क्वेश्चन से रिलेटेड आएगा। डिस्कस जरूर कर लूँगा सभी का जो बच्चे बता रहे हैं। सर विजुअल नहीं है, अभी करा देते हैं विजुअल। और एक बच्चे ने तो क्या करा, Kartik sir issue of share complete करके फाइनल अकाउंट, बिल्कुल आ सकते हो कार्तिक, कोई दिक्कत नहीं है। विजुअल नहीं है, चलिए थोड़ा नीचे कर देते हैं, आपको थोड़ा विजुअल हो जाएगा। चलिए ओके, सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट नोट सबसे पहले क्या लिखेंगे sir, general reserve plus add new general reserve. ये जब प्रैक्टिकल करेंगे ना तो हमें समझ में आएगा। अभी फॉर्मेट भी मैं प्रैक्टिकल के हिसाब से बना रहा हूं। Capital redemption reserve, debenture redemption reserve, security premium, security premium. General reserve को मैं फ्री रिजर्व भी कह सकता हूं, ध्यान रहे, ठीक है। इसके बाद share option outstanding account, share option outstanding इस बार पूछा गया था सवाल में ही, शेयर ऑप्शन आउटस्टैंडिंग अकाउंट। इसके बाद रीवैल्यूएशन रिजर्व, इसके बाद रीवैल्यूएशन रिजर्व के बाद क्या हो सकता है, वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व, मैं थोड़ा शॉर्ट ले लेता हूं, आ नहीं रहा रिजर्व। ये सारे रिजर्व के नाम लिख रहा हूं मैं, और सारा नहीं आएगा, इसमें से एक ही दो रिजर्व होता है मेनली, और नहीं होता ज्यादा। अब यहां पे लेंगे, मैं अलग मार्कर से लिख रहा हूं तो इंपॉर्टेंट होगा समझना। Last year profit, last year profit, इसमें ऐड करेंगे करंट ईयर प्रॉफिट, इसमें से माइनस करेंगे transfer, transfer to general reserve, इसमें माइनस करेंगे डिविडेंड। और कुछ बच्चों ने अगर पुराना बुक होगा उनके पास तो एक पॉइंट और आता है डिविडेंड के अलावा सर, कॉर्पोरेट डिविडेंड टैक्स, तो वो ना पूछें, वो कट चुका है हमारे सिलेबस से। किसी के पास पुरानी किताब होगी तो उसमें देखने को मिलेगा, लेकिन वो कट चुका है हमारे सिलेबस से, इस बात का ध्यान रखिएगा आप। इन सभी को माइनस प्लस करने के बाद फाइनली लिखेंगे यहाँ पे, तो आप समझ सकते हो इसके अंदर कुछ नई बातें हैं, और नई बातें तब तक नहीं समझ में आएंगी आपको जब तक प्रैक्टिकल नहीं कर लेते। तो ये तो हो गया सर किसका, ये हो गया हमारा फॉर्मेट रिजर्व एंड सरप्लस का। थोड़ा मैं सेपरेट कर देता हूं इसको ना। चलिए सर, चलिए विजुअल होना चाहिए, बाद में हम इसको स्मॉल कर देंगे। नोट नंबर टू के बाद नोट नंबर थ्री। पहले आप मुझे एक बात बता दीजिए, मुझे क्लियर मिल जाए क्लियरिटी तो हम आगे बढ़ जाएंगे। क्या बात बताना है सर? अभी रुकिए। एमसीक्यू में पूछा गया था शेयर ऑप्शन आउटस्टैंडिंग कहाँ जाएगा बताओ, बच्चा घूम के रह गया, ये क्या आ गया। तो आप बताइए सबसे पहले क्लियर है कि नोट नंबर वन की जानकारी देखनी है तो नोट नंबर वन में जाना है, अगर शेयर कैपिटल की जानकारी देखनी है, रिजर्व एंड सरप्लस की जानकारी देखनी है तो कहाँ जाना है, नोट नंबर टू पे जाना है। हर बच्चे को क्लियर है ये पॉइंट? जो मैं अभी तक करा रहा हूं समझ में आ रहा है तो हम आगे बढ़े, नहीं तो किसी को बाद में दिक्कत हो तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। सर टेन ईयर में आपके वाले में सेवन चैप्टर है जिसमें से दो चैप्टर नहीं आ रहे।
क्लियर है। कार्तिक मैं बता दूं, आपने पुराने वाला लिया हो शायद, देख के बता देंगे। क्लियर है, ओके। चलिए सही बच्चे कह रहे हैं सर यहां तक क्लियर है, बस बढ़ते जाओ आप आगे। पर्टिकुलर अमाउंट आ जाइए अब। सर यहां पे इसके लिए नोट नहीं है, ये होता क्या है, ये होता क्या है इसको समझते हैं। शेयर वारंट, ये वारंट क्या है इसको समझेंगे, जिसके लिए नोट नहीं है उसको समझना तो जरूरी है ना। देखिए चलिए समझते हैं share warrant. Sir share warrant क्या होता है, इसके लिए आपको थोड़ी सी बातों को जानना पड़ेगा। हमारे शेयर्स के ऊपर, शेयर मार्केट के ऊपर, यानी शेयर्स के ऊपर दो लोगों का बेसिकली कंट्रोल होता है। यानी जो हमारे पास शेयर्स होता है ना कंपनी पे, उस पर दो लोगों का कंट्रोल होता है। किस किस का होता है? एक होता है कंपनी का, कंपनी एक्ट का, यानी एक कंपनी लॉ का कंट्रोल होता है, उसके अकॉर्डिंग हमें रूल फॉलो करना पड़ता है। दूसरा किसका, सुना है नाम? नाम सुना है? बिल्कुल, SEBI, security exchange board of India. और इन सभी का ये पता है कि बेसिकली इसके अंडर आता है हमारा एनएसई, सुना है? इसके अंदर आता है बीएसई, सुना है? Bombay stock exchange of India, national stock exchange of India, जिसे शेयर बाजार कहते हैं साधारण शब्दों में। तो शेयर बाजार में कैसे काम चलेगा कैसे नहीं चलेगा उसका फैसला करता है सेबी। और कंपनी एक्ट क्या फैसला करता है कि किस चीजों को क्या क्या रूल फॉलो करना है। यानी अगर आप कंपनी बनाओगे ना तो आपको दोनों की बातें माननी पड़ेगी, इनकम टैक्स की भी माननी पड़ती है, लेकिन अभी फिलहाल दो की बात करते हैं। तो हम पुरानी बात करें ना, बहुत पुरानी बात करें, जैसे 1990s, 1990 की बात करते हैं, तो 1990 में ना, बहुत पुरानी बात कर रहा हूं मैं ये, आपको याद होगा एक मूवी भी थी, कौन सी मूवी आई थी, हर्षद मेहता के ऊपर आया था, मैं नाम भूल गया, हर्षद मेहता के ऊपर कोई मूवी आया था अभी, और दो तीन मूवी बन चुकी है। हर्षद मेहता जिसने कि अभी तक का उस जमाने में सबसे बड़ा जो आ, उसे क्राइम बोला जाता है, जब हमारे देश का प्रधानमंत्री कांग्रेस का नरसिम्हा राव हुआ करते थे, वो प्रधानमंत्री थे तो उस टाइम पे थे। तो उसने बहुत बड़ा घोटाला किया था और इतना बड़ा घोटाला मतलब स्कैम कह लो। होता क्या था उस टाइम पे शेयर आपने अगर देखा हो मूवी में, स्कैम 1992 बता भी दिया बच्चों ने, उसको आपने देखा है तो मेरा काम आसान हो गया उस फिल्म को देख के। तो उसके अंदर क्या था, शेयर पता है कैसे बेचते थे, बोली लगाई जाती थी, जिस जिस बच्चों ने देखा है। एक ऐसा पर्चा होता था, एक पर्चा था और उस पर्चे पे नाम लिखवाया करते थे डायरी में, किसको लेना है, रिलायंस का शेयर, रिलायंस का शेयर, रिलायंस का शेयर, रिलायंस का शेयर, वो लिख दिया करते थे। अगर आपको शेयर खरीदना है ना तो आपको पहले वहाँ पे ऑर्डर देना पड़ता था फिजिकली जाके पर्चे में, फिजिकली जाके पर्चे में। उसके बाद यानी आपको शेयर अगर 1990 में खरीदना था ना आपको शेयर, तो आपके पास कहानी क्या था सर, 1990 में आपको अगर शेयर खरीदना है, if you want to buy, अगर आप खरीदना चाहते हो तो आपको फिजिकल शेयर खरीदना होगा और उसके लिए सबसे पहले आपको सेबी की परमिशन लेनी होगी और कंपनी एक्ट आपको फॉर्म देगा, एक, एक फॉर्म देगा, इस फॉर्म के अंदर भर के देगा, बेचने वाला भी और खरीदने वाला भी दोनों सिग्नेचर करेगा, क्योंकि बेचने वाला कंपनी नहीं होगा, बेचने वाला शेयर होल्डर होगा। तो शेयर होल्डर, जैसे मैंने शेयर खरीदा, मैं बेचना चाहता हूँ, तो शेयर होल्डर भी साइन करेगा और जो से शेयर खरीदना है वो भी साइन करेगा, दोनों साइन करके ये वाला जो फॉर्म दिख रहा है ना आपको, ये जो दोनों साइन करके पता है क्या करेंगे, इस फॉर्म को जमा करा देते थे वो जाके कंपनी के पास, और कंपनी बोलते थे भैया रुक जाओ, इतनी जल्दबाजी क्या है, हम 2 से 3 महीने में आपको आराम से बता देंगे और आपके नाम पे शेयर को चढ़ा दिया जाएगा। कंपनी के पास एक आरओएम हुआ करता था, अगर कंपनी लॉ पढ़ा हो तो वहाँ पे आता था रजिस्टर्ड ऑफ मेंबर, और एग्जाम में इंपॉर्टेंट भी था। कंपनी के पास आरओएम हुआ करता था। मान लेते हैं ये ए है और बी को खरीदना है, पहले ए का नाम लिखा हुआ है इस रजिस्टर में, तो आपका बी भाई तेरा शेयर तब तक नहीं हो सकता था बी का जब तक कंपनी क्या नहीं करती, कंपनी को एक काम करना पड़ता, क्या करना पड़ता, यहाँ से इसका नाम मिटा देता और यहाँ पे किसका नाम लिख देता, बी का, तब जाके बी इस शेयर का मालिक बनता था। और इस प्रोसेस के अंदर, नाम को चढ़ाने के प्रोसेस के अंदर क्या था, 2 से 3 महीने का वक्त लग जाया करता था। और अगर मान लेते हैं कि ए का शेयर खो भी गया, ए लेके चल रहा है शेयर खो गया रास्ते में, अब बी को मिल गया शेयर, बी सोच रहा है कि इस शेयर को मैं बेच दूँ, तो नॉट पॉसिबल कि बी बेच पाए, उसको बेच ही नहीं पाता, क्योंकि उस पर तो नाम किसका है, ए का है, और उससे बोलेंगे तू कौन है, तो वो बी, तब तो आधार कार्ड भी नहीं था, तब तो क्या था, सिर्फ इतने आईडी प्रूफ भी नहीं लगा करते थे, तो भैया नहीं बिक सकता था। ए के सारे सिग्नेचर वगैरह सब कुछ चेक किए जाते थे तब जाके बिकता, तो नॉट पॉसिबल, ऐसा पॉसिबल ही नहीं था, फोर्ज का केस नहीं होता था ऐसा। लेकिन बहुत लोग फ्रॉड कर लेते हैं, उसकी बात अलग है। अब जब कंपनी को हुआ क्या अब कंपनी एक्ट और सेबी ने डिसाइड किया कि भैया हम अगर किसी ऐसे व्यक्ति को बोलें कि कंपनी के अंदर, क्योंकि जितना पैसा आप कंपनी के मार्केट के अंदर लगाओगे अपनी सेविंग को बचाओगे। देखो दो चीजों से इकोनॉमिक चलती है, आपके सेविंग से चलती है इकोनॉमिक। जितना ज्यादा आप सेविंग करोगे ना, हम अमेरिका को भी पीछे छोड़ देंगे अगर हमने सेविंग करना, खर्च करना कम कर दिया, सेविंग करना ज्यादा कर दिया तो। कैसे सर? दोनों बैलेंस होना चाहिए, क्योंकि जैसे आप सेविंग करोगे आप पैसे शेयर मार्केट में लगाओगे अपने डबल करने के लिए, तो आप कंज्यूम कम करोगे, जो हमारा इंपोर्ट होता है वो कंजम्पशन कम हो जाएगा। और जैसे कंपनी को मिलेगा ना, तो कंपनी के पास जब ढेर सारा पैसा आएगा ना, तो कंपनी इसको स्पेंड कर सकती है, एक्सपोर्ट कर सकती है, नए नए टेक्नोलॉजी से इंपोर्ट कर सकती है। तो ये पूरा सर्कल चलता है हमारे इकोनॉमिक का, ठीक है ना। तो अब सेबी बोलती थी यार हम उन लोगों से पैसे नहीं ले पाते हैं जिनके पास दस दिन के लिए पैसे हैं, जिनके पास बीस दिन के लिए पैसे हैं। मैंने बोला मोहन भाई तू लगा दे मेरी कंपनी के अंदर शेयर में पैसा। मोहन ने बोला मैं लगा दूँगा, डबल हो जाएगा। मैंने बोला हाँ डबल हो जाएगा। और मोहन को मान लो एक लाख रुपए मेरी कंपनी में लगाना है और उसके डबल हो जाएँगे, लेकिन उसको पैसे पता है कब मिलेंगे? ना ना ना, बेचते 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 उसको तीन महीने का ये प्रोसीजर फॉलो करना पड़ सकता है। तो मोहन मेरी कंपनी में पैसे ही नहीं लगाता, अगर उसे एक हफ्ते बाद पैसे चाहिए हो तो नहीं लगाएगा कभी भी। इसी को देखते हुए सेबी ने बोला कि कुछ ऐसा शेयर लाओ, कुछ ऐसा शेयर लाओ जिसके ऊपर नाम ही ना हो, सिर्फ लिख दें कि रुपीस दस हजार रुपए का शेयर है, बस ये लिख दें, इसके ऊपर नेम क्या हो, हो ही ना, उसे क्या बोला गया? शेयर वारंट बोला गया। तो यानी सर शेयर वारंट का मतलब जिसके ऊपर नाम नहीं लिखा। अब जिसके ऊपर नाम ही नहीं लिखना तो मैं आपको दे दूँगा तो बिक जाएगा ये, आपको टेंशन ही नहीं है कि मेरे नाम पे चढ़े। और ये शेयर अगर आपका खो गया तो जिसके पास गया वैसा एकदम नोट के तरीके से काम करता था। आप लोगों ने देखा नहीं होगा शेयर वारंट, मैं दिखा देता हूं एक बार, आप गूगल कर, करोगे तो दिख जाएगा। देखते हैं अगर मुझे मिल पाए तो शेयर वारंट, शेयर वारंट ये देखिए, इसके ऊपर आप ध्यान से देखेंगे ना तो नाम लिखा हुआ ही नहीं है शेयर वारंट पे। ये फॉर्मेट है, क्लियर नहीं है, ये इतना क्लियर नहीं दिख रहा भाई, क्या करें, पता नहीं क्या क्या खुल गया, छोड़ो हटाओ, इधर उधर ले जाता है वेबसाइट तो आजकल। तो आप देखेंगे ना गूगल पे, आप देखना शेयर सर्टिफिकेट ढूंढना और शेयर वारंट ढूंढना, तो शेयर वारंट पे नाम नहीं लिखा होगा और शेयर सर्टिफिकेट पे नाम लिखा होगा। तो मुद्दे की बात सर, यहाँ पे देखिए आप, शेयर कैपिटल में वही कैपिटल रखा गया जिसके ऊपर नाम लिखा गया था, और शेयर वारंट में वो वाला कैपिटल रखा गया जिसके ऊपर नाम नहीं लिखा गया था। पार्ट तो शेयर कैपिटल का ही है, ये पार्ट किसका है हमारा, शेयर कैपिटल का। सर इतनी सारी बातें आपने बता दी इस पे, तो एग्जाम में बड़ा इंपॉर्टेंट है, मैं बोलूँगा नो इंपॉर्टेंट।
नहीं आएगा आपके क्वेश्चन में ये, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि शेयर वारंट होता क्या है। तो मैंने कहा मैं सारी बातों को डिस्कस करूंगा, चाहे एग्जाम से रिलेटेड है नहीं है, मैं बता जरूर दूंगा कि इसको आपको याद ही नहीं रखना कि शेयर वारंट क्वेश्चन में कैसे देगा, वो नहीं दिया होता कभी भी क्वेश्चंस के अंदर, ना ही देगा। चलिए सर, शेयर वारंट यानी तीन पॉइंट पर बढ़ चुके हैं। Share pending on application allotment, इसको भी समझ लेते हैं क्या होता है सर ये। देखिए लिखा क्या है, share application pending on allotment. आप देखिए समझिएगा, एक X Y Z limited company है, ठीक है, और इसने क्या करा, शेयर इशू किए। जैसे ही इसने शेयर इशू किए, पब्लिक ने क्या करे, इसको पैसे दे दिए, लेकिन पब्लिक को ये शेयर कैपिटल नहीं दे रहा, तो इसका मतलब पब्लिक का पैसा जो है वो कंपनी के पास पड़ा हुआ है, तो कंपनी के लिए क्या है, लाइबिलिटी। क्योंकि शेयर कैपिटल में तो तभी जा सकता है जब कंपनी इसको शेयर का सर्टिफिकेट शेयर कैपिटल दे दे। बस कंपनी ने पैसा रिसीव करा, बोला एक डेढ़ हफ्ते में देंगे, तो एक डेढ़ हफ्ते तक कहां दिखाओगे उसे, तो उसको क्या करते हैं हम नॉर्मली दिखा देते हैं शेयर एप्लीकेशन का पैसा आ गया, पेंडिंग अलॉटमेंट का मतलब अभी उसको देना बाकी है। जैसे ही हम दे देंगे तो यहां से घट जाएगा और वो कहां पहुंच जाएगा पता है, शेयर कैपिटल में। कहां पहुंच जाएगा, शेयर कैपिटल में। मतलब सर अगर शेयर एप्लीकेशन पेंडिंग अलॉटमेंट यहां पे 500 करोड़ है और अगर हमने इशू कर दिया तो ये जीरो हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा और क्या बन जाएगा ये, यानी यहां से पैसा यहां शिफ्ट हो जाएगा। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से नो इंपॉर्टेंट, नो इंपॉर्टेंट, इस पे कोई पॉइंट नहीं पूछा जाएगा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। चलिए सर अब आ जाते हैं नॉन करंट में, long term borrowing, note number तीन है, तो आ जाइए long term borrowing, note number three, long term borrowing. Sir long term borrowing में क्या आता है, नंबर वन डिबेंचर, अब छोटे छोटे नोट है। नंबर दो बैंक लोन, बस यही चीजें सर। नंबर दो बैंक लोन, बस इतनी चीजें, बिल्कुल जी बस। नोट नंबर थ्री किसके लिए था sir, other, other long term. Note number three के बाद note number four, Note number four, other long term, other long term क्या क्या आएगा सर इसमें? इसमें आएगा नंबर वन ट्रेड पेबल, एक ना पब्लिक डिपॉजिट होता है वो भी यहीं आ जाएगा अगर लॉन्ग टर्म हुआ तो। इसमें सर बस बात खत्म, ट्रेड पेबल और कुछ नहीं, बस एक ही पॉइंट। और एग्जाम के लिए नो इंपॉर्टेंट। अब नो इंपॉर्टेंट का मतलब ऐसा भूल मत जाना, ये चीजें मैं नो इंपॉर्टेंट कह रहा हूं लेकिन एमसीक्यू के लिए इंपॉर्टेंट है, ये एमसीक्यू में पूछा जा सकता है आपका, ठीक है ना। तो एमसीक्यू पिछली बार आए हुए हैं, आप देखोगे पिछला पेपर सॉल्व करोगे ना तो मेरे ख्याल प्रोग्राम में थे, आ, फाइनल अकाउंट का भी एमसीक्यू था, कम से कम बीस नंबर का प्रोग्राम में एमसीक्यू था, और ऑनर्स का जब पेपर देखा था उसमें तीस से पैंतीस नंबर का एमसीक्यू आया हुआ था। और एमसीक्यू ऐसा नहीं कि बस बता दो, हाँ कोई भी लगा दोगे, सारे एकदम डेप्थ में पूछे गए थे, इसलिए मैं डिटेल में लेके चल रहा हूँ आप लोगों को, ठीक है ना। तो आप बिल्कुल भी घबराए ना कि सर जल्दी जल्दी बता दो बस। नोट नंबर पाँच, नोट नंबर पाँच, लॉन्ग टर्म प्रोविजन। सर क्या क्या आएगा लॉन्ग टर्म प्रोविजन में? Number one employee provident fund, मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख देता हूँ, यहाँ आएगा नहीं, ईपीएफ लिख देता हूँ, समझ में आ ही जाएगा। ईपीएफ, ना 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 ना, इसमें ईपीएफ नहीं आएगा, इसमें ईपीएफ नहीं आएगा सर, ईपीएफ ऊपर वाले में आएगा, ईपीएफ ऊपर वाले में आएगा। Provision for depreciation, provision for tax, बस ये पॉइंट आएगा इसमें, इससे ज्यादा नहीं होगा। चलिए note number six, note number six, short term borrowing, borrowing. Sir क्या क्या आएगा शॉर्ट टर्म बोरोइंग में? शॉर्ट टर्म बोरोइंग में bank overdraft, बैंक ओवरड्राफ्ट के बाद और क्या आएगा sir? Bank overdraft, cash credit. Sir cash credit ये होता क्या है, जब क्वेश्चन में आएगा तो डिस्कस करेंगे हम, समझेंगे जब क्वेश्चन में आएगा तो। सर नोट नंबर सिक्स के बाद आ जाइए, इसको थोड़ा मैं छोटा कर देता हूँ, समझ में तो आ ही गया है, बाकी नोटिंग के लिए, ताकि मैं एक पेज पे दूं तो एक पेज पे आप सब नोट कर लें। थोड़ा छोटा कर दिया मैंने बस, और कुछ नहीं। चलिए sir, note number, note number छः के बाद सात। सर सातवां नोट किसका था? Trade payable. Sir trade payable में क्या आएगा? ट्रेड पेबल में creditor, bills payable, bills payable, बस दो चीजें। और क्या है? नोट नंबर आठ, other current liability, other current liability क्या क्या आएगा? Number one calls in advance, important है ये। नंबर दो आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस लिखा है मैंने तो एक्सपेंस में सब कुछ आ गया, इंटरेस्ट विंटरेस्ट सब आ गया। नंबर तीन एडवांस इनकम। नंबर चार अनक्लेम्ड डिविडेंड। नंबर पांच डिबेंचर। नंबर छह बैंक लोन।
ठीक है सर, बस इतना लिख देते हैं। लेकिन एक सवाल बच्चों के मन में आएगा और ये एग्जामिनर ने पूछा भी था, यही सवाल पे एग्जामिनर ने पूछा भी था सर। सर बोला कि भैया डिबेंचर कहाँ आएगा बताओ। तो सर बच्चे बोले डिबेंचर तो आपने यहाँ लिखवाया है, तो यहाँ क्या कर रहा है डिबेंचर, है ना। समझते हैं, मान लीजिए ये आपके पास एक लाइन है, फर्स्ट ईयर, ये सेकेंड ईयर है, ये थर्ड ईयर है और ये मान लेते हैं फोर्थ ईयर है। मैंने चार साल लिख दिए आपके सामने, समझ लीजिए आप, काम की चीजें हैं। अब देखिए, अगर डिबेंचर को मुझे लौटाना चार साल बाद है, चौथे साल लौटाना है, मैंने रुपीस एक लाख रुपए का डिबेंचर मैंने इशू किया है, या फिर सपोज करो मैंने क्या लिया है सर, बैंक लोन, और मुझे लौटाना कब है सर, चौथे साल में लेना है। तो मेरा जो डिबेंचर है, डिबेंचर है एक लाख का, लौटाना कब है सर, चौथे साल में। आप एक बात बताइए मुझे, क्या आपको पता है कोई भी चीजें शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म किस पे डिपेंड करता है? क्योंकि इसमें यही फर्क है कि ये शॉर्ट टर्म के अंदर आ गया और ये लॉन्ग टर्म के अंदर पहुँचा हुआ है। तो शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म कैसे डिफाइन होता है? अगर पेमेंट एक साल के अंदर कर देंगे तो शॉर्ट टर्म हो जाएगा, अगर पेमेंट एक साल के बाद करेंगे तो लॉन्ग टर्म हो जाएगा, डिफाइन हो जाएगा। अभी मैंने डिबेंचर लिया सर, अगर आपने अभी डिबेंचर लिया हुआ है तो बहुत सीधी सी बात है, जो अभी आपने डिबेंचर लिया, ये डिबेंचर का पेमेंट कब होगा बता दीजिए आप, ये डिबेंचर का पेमेंट कब होगा? ये डिबेंचर का पेमेंट चार साल बाद, तो दैट इज अभी ये है लॉन्ग टर्म। अब दूसरे साल में जब पहुँचेंगे तो पेमेंट कब होगा? दो साल, मतलब तीसरे साल में, तो अभी भी क्या है। लेकिन सर जब हम इसको लेके जाएँगे आगे तीसरे साल में, तो अभी भी पेमेंट एक साल के बाद करना है, अभी भी क्या रहेगा, लॉन्ग टर्म। लेकिन जैसे ही हम जाएँगे इसको कब लेके सर, चौथे साल में, तो अब पेमेंट कब करना है सर, इसी साल करना है। अब इसका नेचर बदल जाएगा सर, क्या बोल रहे हो सर, इसका नेचर बदल जाएगा, ये अब हो जाएगा शॉर्ट टर्म।
ये क्या हो जाएगा हमारा? शॉर्ट टर्म हो जाएगा। समझ पा रहे हो बात आप? इसी शॉर्ट टर्म को हम डिबेंचर को इसलिए बोलते हैं मैच्योर डिबेंचर। मैच्योर डिबेंचर अगर बोला जाए मैच्योर डिबेंचर कहां जाएगा, तो जवाब मैच्योर डिबेंचर का मतलब उसी साल पेमेंट करना है, तो ये किसका पार्ट माना जाएगा? शॉर्ट टर्म। ये वाला जो डिबेंचर है ये जाएगा अदर करंट लाइबिलिटी में, और ये वाला डिबेंचर चला जाएगा नॉन करंट लाइबिलिटी के लॉन्ग टर्म बोरोइंग में। समझ में आई बात आपको कि फर्क बस टेन्योर का है, तो इसलिए मैंने यहां पे लिखा हुआ है। पहले बताइए यहां तक समझ में आया ये डिबेंचर वाला पॉइंट? सवाल में पूछा जाएगा ये डिबेंचर, क्लियर है यहां तक? ट्रेड पेबल बच्चे कह रहे हैं दो बार लिख दिया, बिल्कुल हाँ, एक यहां भी ट्रेड पेबल लिखा सर और एक यहां भी ट्रेड पेबल लिखा। ये एक साल अदर लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी का कोई डिफाइन नहीं है, मैंने कहा नॉट इंपॉर्टेंट, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर आपने उधार माल खरीदा और उधार माल खरीदने के बाद बोलो भैया मैं पेमेंट ना दो साल के बाद दे दूंगा, तब तो वो चला जाएगा इस क्रेडिटर के अंदर। ट्रेड पेबल का मतलब होता है क्रेडिटर, तब तो यहां चले जाएगा। लेकिन अगर आपने सामान खरीदा और खरीदने के बाद आप बोलोगे मैं छह महीने में पेमेंट दूंगा, तब आ जाएगा वो इस वाले क्रेडिटर के अंदर। तो दोनों ट्रेड पेबल है क्रेडिटर, एक साल के बाद का पेमेंट लॉन्ग टर्म में पहुंच गया और एक साल के कम का शॉर्ट टर्म में पहुंच गया। बच्चे कह रहे हैं डिबेंचर फिर से बता दो, बिल्कुल। अब देखो, अब हमें इस डिबेंचर का पैसा कब देना है? इसका पैसा, पैसा देना है, कर्जा लिया है ना, कब? एक दो तीन साल के बाद, आफ्टर थ्री ईयर। तो सर ये कर्जा मेरे पास तीन सालों तक रहेगा, तो लॉन्ग टर्म है। अगेन इस कर्जे को अगर हम लेके चले, अगर मैं यहां पे हूं और मैं पूछूं बताओ देना कब है, तो बोलोगे दो साल बाद, तो अगेन लॉन्ग टर्म है। अगर मैं यहां पे हूं तो देना कब है? एक साल के बाद, तो अगेन लॉन्ग टर्म है। लेकिन अगर मैं यहां पे आ जाऊं तो मैं एक साल बाद नहीं दूंगा। मैंने तीन तीन साल लिख दिया इसमें, वो बाय डिफॉल्ट आ गया, उसकी चिंता मत करो, यहां पे लिख देते हैं। ये देना है हमें दो साल के बाद और ये देना है हमें एक साल के बाद। और ये कब देना है सर? ये इसी साल देना है। तो भैया इसी साल देना है, दिस ईयर देना है। तो सर जब इसी साल देना है, कोई भी पैसा कर्जा ले रखा है वो पीछे से भले ही लॉन्ग टर्म हो और इस साल इसी साल पेमेंट करना है, तो मतलब वो पहले लॉन्ग टर्म रहा उससे मतलब नहीं है, अब पेमेंट तो इस साल होगा ना, दैट इज मैच्योर डिबेंचर। और उसको अब जिस साल पेमेंट होगा उस साल कहां शो करेंगे? करंट लाइबिलिटी के अंदर, और वो भी अदर करंट लाइबिलिटी का पार्ट माना जाएगा। पहले बातों को समझिए आप। सर कॉल्स इन एडवांस क्यों नहीं लिखा है शेयर कैपिटल में? कॉल्स इन एडवांस क्या होता है मैं बता देता हूं। कॉल्स इन एडवांस का मतलब होता है, अब एक एक करके पढ़ ही देता हूं, हाँ वो मैंने पढ़ा भी नहीं।
देखिए कॉल्स इन एडवांस का मतलब होता है शेयर होल्डर से एडवांस में पैसा ले लेना। इसका मतलब ये नहीं है कि आपको शेयर देंगे ही, कंपनी का मतलब, कंपनी का मन करेगा तो देंगे या तो नहीं देंगे। इसलिए जब हम शेयर होल्डर से एडवांस में पैसे ले लेते हैं ना, तो हमें उसके ऊपर ब्याज भी देना पड़ता है, जिसे बोला जाता है कॉल्स इन एडवांस पे आपको इंटरेस्ट देना है। तो कॉल्स इन एडवांस हमारे लिए करंट लाइबिलिटी का पार्ट होता है, ना कि शेयर कैपिटल का। एरियर हमारा शेयर कैपिटल का पार्ट होता है, ठीक है, याद रखिएगा। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस में सारा ही आ जाएगा। एडवांस इनकम, आपसे अगर मैं फीस एडवांस में मैं पढ़ा रहा हूं, अभी तो मैंने आपका सिलेबस नहीं पूरा करवाया, आपसे फीस मैंने ले लिया है पहले ही एडवांस में, तो मेरे लिए लाइबिलिटी साइड में दिखाऊंगा मैं अपने बैलेंस शीट के। इसके बाद अनक्लेम डिविडेंड, ऐसा डिविडेंड मैंने इस बार डिविडेंड बांट दिया, A B C D dividend मैंने बांट दिया चारों को। अब भाई इसके अंदर ए को भी मैंने बुलाया, आजा भाई ले जा, बी को भी दे दिया, सी को भी दे दिया, डी को मैं ढूंढता रह गया, कहाँ है भाई, कहाँ है भाई, कहाँ है, वो मिला ही नहीं, तो वो डिविडेंड हो गया अनक्लेम, मतलब डी मांगने ही नहीं आए, तो आज नहीं तो कल आएगा ना वो, तो उसको देना पड़ेगा, that's why इसे लाइबिलिटी में लिख देते हैं अनक्लेम डिविडेंड। और डिबेंचर और बैंक लोन का तो मैंने सेम सिनेरियो बता ही दिया। चलिए सर, अगला नोट हमारा एसेट्स का बनता है सर। कौन सा नोट बनता है सर एसेट्स का? एसेट्स का नोट बनता है, नोट बनता है, कहाँ गया नोट नंबर, सॉरी लाइबिलिटी का note number no, short term provision, इसी के नीचे लेके चलते हैं, short term provision, note number nine, short term provision. Sir short term provision में क्या है? Point number one, provision for tax, point number दो पर डिविडेंड, डिविडेंड, पॉइंट नंबर दो डिविडेंड, ये दो बातें आएंगी यहां पे बस। वैसे प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन भी आ सकता है, लेकिन वो हम डिस्कस करेंगे जब आएगा। तो हमने लाइबिलिटी साइड के सारे के सारे नोट को हमने कवर कर लिया है। तो आप मुझे बताइए सबसे पहले नोट में कितने बच्चों को डाउट है? पहले तो हमें इसे समझना ही पड़ेगा और अगली क्लास में नोट के बाद हम क्वेश्चन कर पाएंगे, क्योंकि अभी पी एंड एल का भी नोट पेंडिंग है। तो मैं आपके अगली क्लास में, आज तो मैं लिख के बता रहा हूँ, अगली क्लास में शायद मैं, आ, लाइबिलिटी वाला एसेट्स वाले नोट को ना मैं, आ, मतलब प्रिंट करके, जैसे कि मैं बताना चाहता हूँ मैं अगली क्लास में क्या करूँगा, जैसे ये है, क्योंकि आपको बस अंडरस्टैंडिंग डेवलप करना था जो कि आपका हो गया है। अरे अगर मैं चाहता तो इतना वक्त नहीं खराब करता और मैं सीधा बता देता, लो जी लो बैलेंस शीट हो गया और ये टोटल, और मैं यहाँ से बताता जाता लेकिन उसमें मजा नहीं आता, आप बस देखते और फिर कोई फायदा नहीं था। अब यहाँ पे देखेंगे सब चीज मैं बता चुका हूँ, जैसे कि शेयर होल्डर फंड बता दिया, शेयर कैपिटल बता दिया, रिजर्व एंड सरप्लस बता दिया, money receive against share warrant बता दिया, शेयर एप्लीकेशन पेंडिंग बता दिया, नॉन करंट लाइबिलिटी के अंदर क्या बता दिया sir, short term borrowing, deferred tax, ये क्वेश्चन मार्क है, बच्चे पूछ रहे थे मेरे को पता है, लेकिन अभी हम नहीं करा रहे इसको। अदर लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी बता दिया, लॉन्ग टर्म प्रोविजन बता दिया, करंट लाइबिलिटी बता दिया, शॉर्ट टर्म बोरोइंग बता दिया, ट्रेड पेबल बता दिया, अदर करंट लाइबिलिटी और ये, यानी ये सारा पॉइंट हमारा लगभग हो चुका है। अब ये भी हमने फॉर्मेट लिख लिया, लेकिन इसके नोट पे अभी हमने काम नहीं किया। तो अगली क्लास के अंदर, क्योंकि काफी सारे नए बच्चे हैं शायद उनको हैबिट ना हो, तो नेक्स्ट क्लास में इसके नोट को भी खत्म करेंगे और साथ के साथ पी एंड एल को भी। तो इसके नोट को मैं लिख लिख के ना दिखा के मैं ऐसा ही लिखा हुआ दिखा दूंगा और मैं समझा दूंगा, जिससे कि हमारा थोड़ा सा टाइम बचेगा। क्लियर है? मुझे अनम्यूट कर दो, अनम्यूट कर दो सर। न्यू वाले टेन ईयर आए आ गया, बिल्कुल न्यू वाला टेन ईयर ना मार्केट में अभी दुकानदार पे नहीं मिलेगा, बाकी प्रिंट वगैरह हो चुका है। होली की छुट्टी है, होली का वेडनेसडे, फ्राइडे आपको मिल जाएगा, होपफुली आपको फ्राइडे, और मैं लिंक ही प्रोवाइड कर दूंगा सभी बच्चों को जो ले सकते हैं। आ, मैंने जो 2022 का क्वेश्चन पेपर है, मैंने जो है 2022 का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करके सभी में आता है। अब देखो काफ़ी बच्चे परेशान हो रहे हैं कि टेन ईयर, देखो टेन ईयर के अंदर क्या है, बेसिकली जिसने अभी रिसेंटली खरीदा है उसमें कोई बुराई नहीं है। जो नए वाले जो टेन ईयर आ रहे हैं उसके अंदर मैंने कुछ थोड़े से क्वेश्चन ऐड और करके नए प्रिंट करवा दिए हैं और क्वेश्चन को थोड़ा सिस्टमेटिक करवा दिया है ताकि आप उसको जब करो तो दिक्कत ना हो। पुराने जिन्होंने खरीद लिए हैं, जिनके पास अभी है स्टिल टेन ईयर, उसके अंदर भी वो सारे क्वेश्चंस मिलेंगे, लेकिन वो आगे पीछे मिलेंगे, बस थोड़ा मैनेज करना होगा और कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बस इसके अंदर एक आध क्वेश्चन मैंने ऐड ऑन करा दिया, जैसे कि शॉप का करा दिया है मैंने, तो वो चीज़ें मैं आपको अलग से जिन बच्चों के पास नहीं है ना और नए वाले टेन ईयर में नहीं है, उनका मैं आप सभी को मटेरियल प्रोवाइड करवा दूंगा, इसकी चिंता मत करो। सर नेम क्या है टेन ईयर? देखिए नेम तो सभी को पता ही है, आपने थर्ड सेमेस्टर में भी पढ़ा होगा। शिवदास का टेन ईयर आता है मार्केट के अंदर bcom के लिए बेसिकली, जिसके अंदर पास्ट ईयर के पेपर होते हैं, सभी को पता है लगभग लगभग।
चलिए यहाँ पे आ जाते हैं सर, और यहाँ पे एक बार मैं ओवरव्यू दे दूँ, जो बच्चे नए हैं उनको थोड़ा आइडिया भी लग जाएगा कि बैलेंस शीट का हम पहले फॉर्मेट बनाना सीख रहे हैं, इसके बाद पी एंड एल। चैप्टर का नाम है हमारा फाइनेंशियल स्टेटमेंट यानी फाइनल अकाउंट, जो वही ग्यारहवीं वाली बातचीत है, बस इसके अंदर फॉर्मेट थोड़ा ऊपर नीचे हुआ है जो कि हम पढ़ते पढ़ते देख लेंगे। इसके बाद देखा जाए तो हमने क्या देखा था सर, ये सारा का सारा हमारा लाइबिलिटी था। इस लाइबिलिटी को एक सिस्टमेटिक तरीके से रखा जाता है जो कि नोट के फॉर्मेट में रखा जाता है, और एक तरफ क्या था सारा का सारा एसेट्स, उसको भी नोट के फॉर्म में रखा जाता है। अल्टीमेटली मैंने दिखाया भी था कि ये इसके इस साइड नहीं होता बल्कि ये इसके नीचे होता है। मैं नोटिंग के अंदर वही चीजें कवर करूंगा जो एग्जाम से रिलेटेड है, जो एग्जाम से रिलेटेड नहीं है उस पर सिर्फ डिस्कस करेंगे, उसको मैं इसके अंदर डाल के कंफ्यूजन नहीं करना चाहता। जैसे कि deferred revenue, deferred tax liability है एसेट्स के बारे में। फिर हमने लाइबिलिटी के अंदर क्या क्या आएगा सारे नोट्स को बड़े अच्छे से डिटेल में देख लिया था। अब आ जाते हैं हम एसेट्स पे। एसेट्स में नोट नंबर दस का स्टार्टिंग करने वाले हैं हम। नोट नंबर दस, नोट नंबर टेन, जिसका नाम था प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट, जिसे पीपीई बोलने वाले हैं। प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट, बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। <clears throat> Sir property plant and equipment में क्या करेंगे सर, कैसे करेंगे? इसका मतलब होता है आपका, सिंपल सी बात करूं ना तो ये फिक्स एसेट्स है। फिक्स एसेट्स जो कि सर फिक्स एसेट्स वही जो हमने पढ़ रखा है, बिल्कुल एग्जैक्टली वही fix assets, land, building, plant, machinery, furniture, वही चीज। तो सबसे पहले लिख लेते हैं लैंड एंड बिल्डिंग, उसके बाद प्लांट एंड मशीनरी, इसके बाद आपका आ जाएगा मोटर कार, फर्नीचर, और क्या आ सकता है सर फर्नीचर के अलावा, और जितने भी एनी काइंड ऑफ एक्सेट्रा कर देते हैं इसको, है ना, क्योंकि इतने तो पता ही है आपको। वेरी वेरी गुड इवनिंग। तो अब बोलेंगे सर आपने जगह क्यों छोड़ा, तो भैया जो लैंड एंड इस पे ना हमेशा एडजस्टमेंट होगा, तो यहीं से लेस कर देंगे हम। क्या लेस कर देंगे सर? डेप्रीशिएशन, इसी पे लेस कर देंगे। आज हमारा फॉर्मेट ना पूरा कंप्लीट हो जाएगा, डेप्रीशिएशन, ठीक है सर। इसमें से भी क्या लेस करोगे सर? इसमें से भी डेप माइनस कर देंगे अगर गिवन होगा तो। सर यहाँ पे डेप दो तरीके के होते हैं, प्रोविजन फॉर डेप्रीशिएशन और दूसरा, तो वो हम जब एडजस्टमेंट के टॉपिक पे आएंगे ना तब करेंगे। यहाँ डेप्रीशिएशन नहीं है तो नहीं करेंगे, जरूरी थोड़ी हर किसी में डेप्रीशिएशन हो। ये लो जी आ गया टोटल।
और सर ये टोटल पता है कहाँ पहुँच जाएगा, कहाँ जाएगा सर? सर ये टोटल जो है ना ये पहुँच जाएगा हमारा जाके बैलेंस शीट में, what ever total आ जाएगा। और इसको नाम क्या दे दिया, नोट नंबर टेन। चलिए सर इसके बाद आ जाते हैं, इसके बाद note number eleven, note number eleven, intangible asset. Sir intangible assets में क्या क्या होगा देखते जाइए। नंबर वन, सबसे पहले आपको जो सबसे अच्छा नाम लगता है और पता भी होता है, गुडविल। नंबर दो पेटेंट। नंबर तीन कॉपीराइट। नंबर चार आपका, आ, फॉर्मूला। नंबर पाँच ट्रेडमार्क। नंबर छः, आ, आप कह सकते हो नंबर छः और क्या हो सकता है सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर, ये सारे हमारे इंटेंजिबल एसेट्स हैं। सर इन दोनों में दोनों क्या फिक्स एसेट्स होते हैं? जी हाँ, इसको समझ भी लेते हैं। अगर आपने इलेवेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ा हो, याद हो तो बहुत अच्छी बात है, तो आपको क्लियर होगा। जिसने नहीं पढ़ा उसको हम समझ लेते हैं। ठीक है सर। हाँ सर, हमारा जो फिक्स एसेट्स है ना, अगर मैं बोलूँ नॉन करंट एसेट्स, समझिएगा सर, नॉन करंट एसेट्स से नाम से ही क्लियर है सर ये फिक्स एसेट्स है, लेकिन अच्छे सिस्टमेटिक करने के लिए इन्होंने इसको कैटेगराइज कर दिया। एक कर दिया फिक्स एसेट्स के पार्ट में, हालाँकि थोड़ा डिस्कस किया था हमने, और फिक्स एसेट्स को भी इसने कैटेगराइज कर दिया कि भैया इसके अंदर दो बातें होंगी, एक होगा टेंजिबल और एक होगा इंटेंजिबल। सर टेंजिबल और इंटेंजिबल, टेंजिबल का थोड़ा सा नाम बदल दिया, इसको बोल दिया प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट, और इंटेंजिबल का नाम इंटेंजिबल ही रखा। इसके अंदर वही आ गया हमारा क्या सर, जैसे कि जिसे हम छू नहीं सकते, देख नहीं सकते, विच कैन नॉट सी और टच, जैसे लाइक गुडविल, जो हमारा ये गवर्न करता है कौन, ए एस ट्वेंटी नाइन। अब तो वैसे इंड एस आ गया है, लेकिन ए एस ट्वेंटी नाइन गवर्न करता है। और सर इसको कौन सा ए एस गवर्न करता है, ए एस टेन गवर्न करता है इसको। तो फिक्स नॉन करंट एसेट्स में एक तो रख दिया कैटेगरी फिक्स एसेट्स का, जो कि इधर आ गया। एक कैटेगरी हमारा किसका रख दिया, इसके अलावा भी कुछ होते हैं जो कि हमारे नॉन करंट एसेट्स होते हैं, जैसे सर इन्वेस्टमेंट, जैसे सर आपका लोन एंड एडवांस, अब लोन एंड एडवांस दिया है ये सर, लोन एंड एडवांस जो हमने दिया है वो लिख रहा हूं मैं। और जैसे अदर कोई भी अगर समझ में नहीं आ रहा ना और फिक्स एसेट्स है तो अदर एसेट्स में डाल दिया हमने, अदर नॉन करंट एसेट्स। तो इस तरीके से कंपनी लॉ ने हमारे एसेट्स को कैटेगराइज किया है। अगर आप देखते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे हमने भी ऐसा ही किया है, property plant and equipment fix assets के अंदर, फिर क्या है इंटेंजिबल एसेट्स, तो इंटेंजिबल एसेट्स हमने कर लिया है। इसके बाद देखते हैं सर नोट नंबर 10 और 11 हो गया। सर इसके नीचे कोई नोट ही नहीं डाला आपने, वर्किंग कैपिटल अंडर डेवलपमेंट। तो आप समझिएगा बात को, वर्किंग कैपिटल अंडर डेवलपमेंट होता क्या है। चलिए सर देखो, एग्जाम में कभी नहीं पूछा जाएगा लेकिन आपको पता होना चाहिए। Working capital under development, under development. अब मान लो मैं एक बिल्डिंग बनाने जा रहा हूं, ठीक है, और उसके लिए सबसे पहले एक जमीन लिया, उसके लिए सबसे पहले एक जमीन लिया मैंने, लैंड। अब इस लैंड के ऊपर पहले मैं दीवारों को खड़ी करूंगा, ये मैंने दीवार लगा दिया और ये मैंने डाल दिया, जो भी बन रहा है बनने दो, बिल्डिंग ही बनाने की कोशिश कर रहे हैं। ये बिल्डिंग दीवार, या ऐसा करते हैं सिर्फ हम बाउंड्री देते हैं। अभी अभी हमने सिर्फ और सिर्फ क्या करा, बाउंड्रीज दे दी, ठीक है, और ये, ये हो गया, बाउंड्रीज दे दिया। अभी बनने वाला है, इसके ऊपर टीन शेड वगैरह डलेगा। तो सर ये मैं क्या बना रहा हूं, क्या बना रहा हूं सर बताओ? बिल्डिंग बना रहा हूं। मुझे सभी कमेंट में बता दें क्या बता बना रहा हूं मैं, ये क्या बनाने की कोशिश कर रहा हूं मैं, बिल्डिंग। लेकिन इसे बिल्डिंग नहीं कहा जा सकता, इसे बिल्डिंग नहीं कहा जा सकता। सर बिल्डिंग क्यों नहीं कहा जा सकता? क्योंकि अभी प्रॉपर नहीं हुआ ना ये। तो जब ये प्रॉपर नहीं बना, इसे बिल्डिंग भी नहीं कह रहे हो सर, तो क्या कहें इसको फिर सर? क्योंकि इसे बिल्डिंग नहीं कहा जा सकता जब तक ये पूरा छत ना बन जाए, डोर ना बन जाए, तब तक बिल्डिंग नहीं होगा। तो सर जब कंस्ट्रक्शन में चल रहा है, है तो हमारा ही एसेट्स, है तो हमारा ही एसेट्स, लेकिन अगर मैंने बिल्डिंग कैटेगरी में डाल दिया, यानी सर अगर आपने यहां बिल्डिंग के अंदर डाल दिया तो मतलब बन के तैयार हो गया, तो गलत डाल रहे हो। इसका मतलब सर कुछ ऐसे बिल्डिंग्स, ऐसे काम होते हैं फिक्स एसेट जिसको बनने में समय लगता है, तो इसमें से वो वाले एसेट्स आ रहे हैं जो कि कंप्लीट बन चुका है। अगर इसमें बनने में समय लग रहा है और ये आपका एसेट्स ही है तो इसको अलग से हम शो कर देते हैं कैटेगरी में, और उसका नाम आ जाता है हमारा क्या, working capital under development, working capital under डेवलपमेंट। मतलब ये पूरा एसेट्स ही है, कुछ समय बाद जैसे ही बिल्डिंग बनेगा तो इस वर्किंग कैपिटल अंडर डेवलपमेंट में से कैटेगरी में से हट जाएगा और कहां पहुंच जाएगा जाके ये बताओ। अगर यहां से हट जाएगा, ये बिल्डिंग बन के तैयार हो गया तो यहां से तो हट ही जाएगा, अंडर डेवलपमेंट तो रहा नहीं, फिर कहां पहुंचेगा ये जाके? ये बिल्डिंग में जाके एड ऑन हो जाएगा, वर्क इन प्रोग्रेस बिल्डिंग में जाके एड ऑन हो जाएगा, बिल्कुल अंडर डेवलपिंग बिल्डिंग, बिल्कुल सही बात, बच्चों ने जवाब दे दिया। तो इसलिए यहां पे अगर नोट को आप ध्यान से देखें तो नोट इसके लिए कोई नहीं लिखा, और एग्जाम के लिए मैं बोल दूं नॉट इंपॉर्टेंट सर, लेकिन आपको पता होना चाहिए इसलिए नॉट इंपॉर्टेंट। एक है intel intangible assets under development. Sir ये क्या होता है? अब इसका बड़ा सिंपल सा एग्जांपल है, पहले तो बच्चों को एग्जांपल समझ में नहीं आता था, अब बड़ी जल्दी आ जाएगा। जैसे कोविड का एग्जांपल ले लो, मैं थोड़ा कोविड का सिनेरियो अगर आपको बताऊं तो कोविड जो था इसका नाम क्या है? कोविड नाइनटीन, उन्नीस। सर इसका नाइनटीन नामकरण क्यों पड़ा? क्योंकि 2019 में आया था और इंडिया के अंदर 20 में आया था, है ना। पूरे वर्ल्ड में ये 19 में आ चुका था थोड़ा थोड़ा सा, इंडिया में प्रॉपर तरीके से अप्रैल 20 में आया था। तो भैया 19 में तो हमने इसको कोई तवज्जो ही नहीं दी, बोलिए कोविड वोविड कुछ नहीं होता छोड़ो। लेकिन 20 में जब हुआ कोविड तो हमारी हालत खराब हो गई। अब 20 में जब कोविड हुआ तो ये 20 भी चला और ये 21 भी चला। आपको याद होगा लॉकडाउन, अनलॉकडाउन वन टू थ्री ये सब चलता रहा था। लेकिन यहां तक अगर मैं बात करूं ना, जैसे ही कोविड आया था ना तो आप अलर्ट नहीं थे, लेकिन साइंटिस्ट जो थे, यानी जो डॉक्टर थे, जो डॉक्टर थे वो साइंटिस्ट, उन्होंने अपनी तैयारी चालू कर दी। और 2020 में तो बहुत तैयारी होने लग गई, प्रिपरेशन चालू कर दी। इसके लिए मतलब फॉर्मूला बनाने लगे कि जैसे कोविशील्ड और या फिर कोवैक्सीन आया तो वो पहले थोड़ी ना पता था कि कोविशील्ड या कोवैक्सीन आने वाला, वो तो बोलते बस आपका आ, क्या वो नाम दे रहे थे कि हमारा जो भी इसका है, आ, जो भी मेडिसिन है वो बन नहीं पाया, मेडिसिन अभी तक अवेलेबल ही नहीं है, कहीं अवेलेबल नहीं, सिर्फ इंडिया की बात नहीं कर रहे, सारी कंट्री लगी हुई है, लगी हुई है, लगी हुई है। उनको पूरा एक साल लगा इसको करने में, और जब बन गया तो उसके बाद सभी को उन्होंने क्या करा, जितने भी वैक्सीन्स थे उन सभी को लगाया गया वैक्सीन्स। तो सर इस एक साल के अंदर जो इंडिया ने एक ने दो फॉर्मूले बनाए, कोविशील्ड और कोवैक्सीन, ये फॉर्मूले थे हमारे, फॉर्मूले थे ये, क्योंकि एक फॉर्मूले से बनता है, साइंस वाले बच्चे करते हैं फॉर्मूले वगैरह में। तो जो ये फॉर्मूला था ये हमारे लिए एक एसेट्स था। लेकिन एसेट्स कौन सा था सर? मैंने लिखा फॉर्मूला कहाँ जाता है हमारा, इनटेंजिबल एसेट्स में। लेकिन ये फॉर्मूला तब तक नहीं बना जब तक लोगों के ऊपर एक्सपेरिमेंट नहीं हो गया। तो ये जो हमारा वैक्सीन जो था ट्रायल पे चल रहा था, तो ट्रायल मतलब क्या था, इंटेंजिबल एसेट्स तो था, लेकिन अंडर डेवलपमेंट था। तो अगर ऐसा कोई इंटेंजिबल एसेट्स है जो कि अंडर डेवलपमेंट में है, वो तो इंटेंजिबल एसेट्स अंडर डेवलपमेंट के कैटेगरी में आ जाएगा, और जैसे ही वैक्सीन बन गया तो वो कहां चले जाएगा। यानी इस, इस तारीख तक 2020 और 21 के बीच में ये अंडर डेवलपमेंट में रहा, और जैसे ही 2021 में वैक्सीन बन के तैयार हो गया, अंडर डेवलपमेंट में से खत्म होके कहां पहुंच गया वो सर, वो चला गया इंटेंजिबल एसेट्स के कैटेगरी में, और यहां फॉर्मूले के नाम से आ गया होगा। समझ में आई बात आपको? तो यानी सर जो हमने अभी देखा है जिसके नोट नहीं बनाए, ये भी एग्जाम के लिए नॉट इंपॉर्टेंट मैं कहूंगा, इससे पूछा नहीं जाता, एन का मतलब नॉट इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो लेकिन हमें समझना है कि इसमें समझ में आना चाहिए। चलिए sir, non current investment note number 12, non current investment note number 12, non current investment. Sir non current investment क्या होता है? वो इन्वेस्टमेंट जो लंबे समय के लिए कर सकते हो। किसमें कर सकते हो सर? आप शेयर्स में कर सकते हो, अपनी कंपनी के शेयर नहीं, किसी और कंपनी के शेयर्स में, ठीक है। और किसमें कर सकते हो सर? डिबेंचर में कर सकते हो दूसरी कंपनी के। और किसमें कर सकते हो सर? प्रॉपर्टी में कर सकते हो। तो ये सारे आपको समझ में आ रहा होगा कि ये इन्वेस्टमेंट वो है जो लंबे समय के लिए किए जा रहे हैं। अब सर लैंड एंड बिल्डिंग भी हो सकता है इसके अंदर, मैं इसके अंदर लैंड एंड बिल्डिंग भी लिख देता हूं, लो प्रॉपर्टी में तो आ ही गया ना लैंड एंड बिल्डिंग। तो बोलोगे सर लैंड एंड बिल्डिंग यहां है तो फिर यहां क्या कर रहा है लैंड एंड बिल्डिंग? भाई ये लैंड एंड बिल्डिंग जो यहां पे लिखा है ना, ये तो बिजनेस में इस्तेमाल होंगे, और ये लैंड एंड बिल्डिंग हमने खरीद लिया और महंगा करके बेच देंगे, तो ये लैंड एंड बिल्डिंग इन्वेस्टमेंट होगा और ये हमारा क्या होगा सर? एसेट्स। तो सर डेप्रीसिएशन लगाने की बारी आएगा तो किस पे लगाएंगे सर? इस पे सिर्फ डेप्रीसिएशन लगेगा, इन्वेस्टमेंट पे थोड़ी लगेगा डेप्रीसिएशन। डेप्रीसिएशन किस पे लगेगा? सिर्फ इस पे, इन्वेस्टमेंट पे डेप्रीसिएशन नहीं लगेगा। यानी आपको अगर दो लैंड एंड बिल्डिंग लिख दिया जाए, एग्जामिनर कंफ्यूज बहुत करते हैं, land and building for investment purpose और दूसरी साइड लिखते हैं ओनली लैंड एंड बिल्डिंग और दे दे 10% depreciation charge on land and building, बच्चा तो फट, फटाफट दोनों पे लगा देगा लैंड एंड बिल्डिंग पे, गलत हो गया लो। इन्वेस्टमेंट वाले पे थोड़ी ना लग सकता है लैंड एंड बिल्डिंग पे, सिर्फ किस पे लगेगा? इस पे। वो तो मैं बता रहा हूं कि एग्जामिनर उलझाना चाहे तो उलझा सकता है। सर नोट नंबर 12 डन, नोट नंबर 12 डन, नोट नंबर 12 डन। आ जाते हैं नोट नंबर 13। 13 कहता है long term loan and advance, long term loan and advance, note number 13।
Long term loan and loan and advance, long term loan and advance. Sir क्या क्या आएगा? Loan given to employ, double E कर रहा हूँ, एम्प्लॉय। नंबर दो, एडवांस गिवन टू सप्लायर। सर ये क्या होता है? ये क्या होता है sir? Right now what can I quit this class? Can I sir right now what can I do class? हाँ ये आपको रिकॉर्डेड मिल जाएगा, अगर आपको कोई इमरजेंसी है तो जा सकते हैं, बाकी आपको मिल जाएगी ये। Shivam no which watch previous video. आप जो बच्चे फर्स्ट क्लास हैं ना उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली आज वाली क्लास में, क्योंकि ये ट्वेल्थ में आपने पढ़ा हुआ है, बस मैं नोट ही लिखा रहा हूँ। एक क्लास के बाद प्रॉब्लम आ गई तो आप बने रहें, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। जितने ही बच्चे लाइव हैं तो किसी बच्चे को कोई दिक्कत नहीं होने वाली। सभी के मैं डाउट एक एक करके पढ़ रहा हूँ। शिवानी ने कहा वैक्सीन, बिल्कुल मैं भूल गया था। चलिए अब जी sir long term loan and advance क्या होता है ये? अब long term loan and advance simple सी बात है, अगर करंट एसेट्स और नॉन करंट एसेट्स के बीच के फासले की बात करें तो एक ही चीज होती है, बारह महीने से अधिक के लिए लॉन्ग टर्म हो जाता है, बारह महीने से कम के लिए शॉर्ट टर्म हो जाता है। अब एडवांस, आपके पास एक एम्प्लॉई आया, बहुत भरोसेमंद एम्प्लॉई आया जो आपके पास शुरू से काम कर रहा है जब से बिजनेस स्टार्ट है। उसने बोला कि भैया मुझे ना सर मुझे एक काम करिए कि पाँच लाख रुपए का लोन दे दीजिए, मुझे अपनी बहन की शादी करनी है। तो कंपनी का बहुत भरोसेमंद एम्प्लॉई, अगर कंपनी ने बोल दिया भाई नहीं देता, ऐसा थोड़ी होता है पैसे मांग के ले जाएगा और तो तेरे को दे देंगे, तो उस एम्प्लॉई क्या करेगा, छोड़ के जा सकता है। और आज के टाइम पे मैं बता दूं ना तो सब कुछ मिल सकता है, एम्प्लॉई अच्छा मिलना बहुत मुश्किल है। आज के टाइम पे एम्प्लॉई नहीं मिलता, क्योंकि आ, बोलने की बात है बेरोजगारी है, मेरे को तो इतनी समझ में आती कहीं बेरोजगारी है, इतने सारे काम खाली है ना, लेकिन स्किल्ड एम्प्लॉई है, स्किल्ड एम्प्लॉई चाहिए। क्योंकि आज के टाइम पे नॉर्मली अगर मैं बोलूँ ना कि मेरे पास जॉब की एक वैकेंसी है, दो अटेंडेंट चाहिए, सबसे पहले सैलरी क्या मिलेगा, भाई काम तो दिखा दो। आप अगर सैलरी के पीछे भागोगे तो कभी कामयाब नहीं होगे। आप काम करके दो टॉप लेवल का, ताकि कंपनी ऐसा कुछ करो जहां जॉब भी करोगे कंपनी को डर लगे ये एम्प्लॉय ना चले जाए आपका, तब मजे किया। तो ऐसा ही कोई एम्प्लॉय बहुत पुराना है तो मैं तो कभी भी नहीं चाहूंगा कि मेरे को छोड़ के जाए, क्योंकि वो पूरा मेरा सिस्टम ही संभाल रखा है उसने। तो मैंने बोला ठीक है भाई आपको पाँच लाख दे दिया। फिर मैं पूछूंगा आप लौटाओगे कब तक, तो वो बोल देगा सर मैं ऐसा करूंगा दो से तीन साल बाद दे दूंगा, आपको ये पैसे लौटा दूंगा। मैंने ठीक है दो से तीन साल बाद देना, ब्याज व्याज की कोई जरूरत नहीं है। तो मैंने पैसा अपने एम्प्लॉय को एज अ लोन दे दिया, तो मेरे लिए वो एसेट्स है क्योंकि वो उससे मुझे वापस मिलेगा, तो वो इस कैटेगरी में आ जाएगा loan given to the employee.
ऐसे ही बहुत सारे जो होते हैं ना, कौन, बहुत सारे सप्लायर जो होते हैं वो बड़ा घमंडी होते हैं। आप सामान लेने जाओगे, अगर उनका मोनोपोली है ना मार्केट के अंदर, तो बहुत घमंडी होते हैं। सामान लेने जाओगे बोले हम नहीं देते, पहले एडवांस दो फिर देंगे, यानी बिना एडवांस के वो बात ही नहीं करते। तो हमें क्या करना पड़ता है, सप्लायर को पहले से ही कुछ एडवांस देना पड़ता है, या फिर हम कुछ चीज़ें कस्टमाइज कराते हैं तो बिना कस्टमाइजेशन जहां भी कुछ भी प्रोडक्ट करवाओ, आपको सामान खरीदना है और कस्टमाइज करके खरीदना है तो आपको सामान मिलेगा ही नहीं। आपको बोलेगा पहले फिफ्टी परसेंट एडवांस जमा करवाइए तब मिलेगा। तो जो पैसे मैंने एडवांस दिए हैं और मान लो मेरा कस्टमाइजेशन जो एसेट्स बन रहा है उसके अंदर समय लगेगा, तो एडवांस हो सकता है लंबे समय के लिए हो, तो वो कहाँ चले जाएगा, एडवांसेस में चला जाएगा। तो हालांकि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं अगेन कहूंगा नॉट इंपॉर्टेंट, लेकिन आपको पता होना चाहिए। सर नॉट इंपॉर्टेंट का मतलब आप बिल्कुल आंख मत बंद कर लेना, इसको तो नहीं समझना भाई, करना है पेपर में कुछ भी आ सकता है, लेकिन इससे रिलेटेड बहुत रेयर क्वेश्चन होता है। आप बैलेंस शीट को बिल्कुल दिमाग से लेके चले कि ये नाम है और उस नाम से रिलेटेड ही सारी चीजें हैं, जैसा नाम वैसा काम है यहाँ पे। बिल्कुल भी आप याद करने की कोशिश करोगे तब तो नहीं होगा। नोट नंबर तेरह, ये नोट नंबर क्या था, बारह तेरह था ये। नोट नंबर चौदह, बड़े छोटे छोटे नोट हैं ये। अदर नहीं, पहले तो अच्छा, other non current assets. Sir पता है क्या, इतने सारी चीजें होती है ना, जब लॉ मेकर लॉ बनाता है ना, जब कानून बनाता है ना, तो कई बार सब कुछ सोच लिया, सब कुछ ये भी होता है वो भी होता है, सब सोच लिया, उसके बाद लगता है कुछ बच गया तो फिर उसको एक अदर का हेडिंग डाल देते हैं। तो यहां पे आ जाएगा किसमें, अदर नॉन करंट एसेट्स में। ऐसा क्या हो सकता है, यहां पे पता है क्या क्या चीजें आ जाती है, प्रिलिमिनरी एक्सपेंस, यहां पे आ जाता है हमारा preliminary expense. Sir preliminary expense तो खर्चा है नहीं आपका, अगर मान लो कि आपने पांच लाख रुपए का, सर मेरा डाउट रिप्लाई नहीं हुआ सर, लैंड एंड बिल्डिंग वाला एक बार फिर अभी बताएंगे बताएंगे इस नोट को फिर से पूरा समझाएंगे। मान लो कि आपका पांच लाख रुपए के प्रिलिमिनरी एक्सपेंस है, मतलब बिजनेस स्टार्ट करने से पहले, या अंडर राइटर कमीशन है पांच लाख का। लॉ ने कहा कि इसे एक बार में राइट ऑफ मत करो, इसे पांच सालों का बेनिफिट लेके करो। तो इस साल तो हम एक लाख दिखा देंगे, बाकी चार लाख तो हमें अगले साल दिखाना है, तो चार लाख ये एडवांस में खर्चा हो गया ना, समझो ये चार लाख किस में खर्चा हो जाएगा, क्योंकि पांच लाख का खर्चा किया और आपने डिसाइड किया कि इसको पांच सालों में दिखाएंगे, तो एक साल एक लाख इस साल में, फिर एक लाख अगले साल में, तो चार लाख तो एडवांस में खर्चा हो गया, तो वो एक तरीके से एडवांस हो गया और लंबे समय के लिए हो गया, तो उसे कहाँ डाल देंगे हम, अदर नॉन करंट एसेट्स में। ये समझ में आया? जल्दी जल्दी बता दो हाँ या ना, ये समझ में आया कमेंट में बता दो फटाफट से।
भैया एडवांस वाले को जैसे दो दो करके कर सकते
हाँ लैंड एंड बिल्डिंग सर मेरा डाउट, अभिषेक कश्यप, अभिषेक कश्यप का कौन सा डाउट रह गया भाई, कौन सा रह गया अभिषेक, एक बार दोबारा से आप डाल दो।
यस, नहीं सर, नहीं आया समझ में। चलो दोबारा समझा देते हैं जिनको नहीं आया। बहुत बच्चे बोल रहे हैं आ गया, बहुत बच्चे बोल रहे हैं नहीं आया। तो सर देखो लैंड एंड जैसे जैसे होता है ना हमारा, मैं बात करता हूँ preliminary expense. Sir preliminary expense क्या होता है? बिजनेस स्टार्ट करने से पहले जो खर्चे होते हैं इसे प्रिलिमिनरी एक्सपेंस कहते हैं। शेयर कैपिटल वाले में मैंने पूरे डिटेल में बता दिया था होता क्या है प्रिलिमिनरी एक्सपेंस। अब मान लो आपका खर्चा हुआ कितने का सर, पांच लाख का। तो बट ऑब्वियस सी बात है ये पांच लाख रुपए अगर एक बार में आप अपने प्रॉफिट एंड लॉस में दिखाओगे ना तो आपका पी एंड एल हिल जाएगा। हिल क्यों जाएगा? बहुत बड़ा खर्चा है ये। आपने डिसाइड किया कि इसे हम पांच सालों में दिखाएंगे, एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल, और अभी आप यहां पे खड़े हो तो आप इस साल दिखाओगे एक लाख रुपए और बाकी के जो चार लाख रुपए उसको संभाल के रखोगे और अगले साल फिर एक दिखाओगे, फिर तीन संभालोगे, फिर अगले साल दो, फिर एक, ऐसे चलता रहेगा। तो जो आपका ये चार लाख रुपए आपने बोला कि अगले सालों में दिखाएंगे तो ये एसेट्स हो गया ना आपका, एक तरीके से एडवांस हो गया। तो ये क्या हो गया आपका, एसेट्स हो गया सर। तो इस एसेट्स के अकॉर्डिंग हम इसको क्या करेंगे, एसेट्स है तो इसलिए यहां पे हम इसको पुट कर देंगे इस जगह पे ले जाके। हालांकि आपके अब ये सिलेबस का भी आउट ऑफ पार्ट हो चुका है, एग्जाम के लिए नॉट इंपॉर्टेंट, ठीक है। चलिए सर इसके बाद नोट नंबर चौदह के बाद short term investment, note number पंद्रह, नोट नंबर पंद्रह, short term investment. Sir short term investment क्या होता है? शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट होता है नंबर वन, जैसे आपने शेयर्स में पैसे लगा दिए सर, जैसे आपने डिबेंचर में पैसे लगा दिए सर, जैसे आपने आ, कुछ भी एनी काइंड ऑफ प्रॉपर्टी में लगा दिए सर। ये तो सेम हो गया बिल्कुल। अब मैं ऐसा भी करता हूँ ना आपको ये समझाने के लिए, ये लो इधर कॉपी किया और इधर ले आया, चलो मैं यही वाला लिखूंगा अब तो। यानी सर शॉर्ट टर्म में भी वही आ जाएगा सेम, बिल्कुल जी हाँ, शॉर्ट टर्म में भी यही आ जाएगा बिल्कुल। ओहो कॉपी हो गया, शॉर्ट टर्म में भी यही आ जाएगा बिल्कुल, कोई फर्क नहीं है सर, बस कलर बदल देते हैं, ठीक है, कोई फर्क नहीं है। तो इसका मतलब सर आपको पता ही है लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म में जो फासला डिफाइन करता है वो करता है टाइम। वो कौन डिसाइड करता है ये लॉन्ग टर्म होगा या शॉर्ट टर्म? वो एसेट्स कभी डिसाइड नहीं करता। अब बिल्डिंग कभी नहीं बोलोगे कि लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म है, उसका टाइम डिसाइड करता है। तो अगर आपने शेयर मार्केट में पैसे लगाए एक साल से कम के लिए तो शॉर्ट टर्म में आ जाएगा, एक साल से ज्यादा के लिए लगाया तो नॉन करंट यानी लॉन्ग टर्म क्या आ जाएगा, बेसिकली बात है। तो एज पर टाइम अगर क्वेश्चन में कुछ नहीं बोलता तो हाँ शेयर्स हमेशा शॉर्ट टर्म का पार्ट माना जाता है, कुछ ना बोला जाए तो, और डिबेंचर भी शॉर्ट टर्म का पार्ट माना जाता है, और प्रॉपर्टी लैंड एंड बिल्डिंग ये लॉन्ग टर्म का पार्ट माना जाता है हमेशा, ये ध्यान रखना, कुछ ना बोला जाए। बाकी आप नोट देके आगे बढ़ सकते हो। चलिए सर Note number sixteen, inventory. Sir inventories कौन सी? अब याद रखना हमेशा क्लोजिंग इन्वेंट्री की बात करता है, बैलेंस शीट में हमेशा क्लोजिंग होगा। कौन सा होगा सर? क्लोजिंग। अब सर क्लोजिंग इन्वेंट्री में पार्ट है, सबसे पहले हमारा आता है रॉ मटेरियल, इसके बाद नंबर दो पे आता है sir work in progress, number तीन पे आता है हमारा sir finish goods goods, number चार पे आएगा हमारा सर स्पेयर पार्ट, नंबर छह पे आ जाएगा लूज टूल्स, लूज टूल्स। तो ये सारा हमारा इन्वेंट्री का पार्ट है। सर ये जो दे रखा है ना मैंने डब्ल्यू आई पी और फिनिश गुड्स, इसको हम एक बार समझ लेते हैं क्या होता है ये, ये समझ लेते हैं, ठीक है ना। देखो हमारे स्टॉक जो भी मैन्युफैक्चरर है, तीन बिजनेसमैन ना दो से तीन तरीके के होते हैं। देखो बिजनेसमैन की मैं बात करूं, अगर मैं बिजनेसेस की बात करूं तो बेसिकली बिजनेस को तीन कैटेगरी में बांटा गया है। एक तो होता है हमारा ट्रेडर, एक होता है मैन्युफैक्चरर और एक होता है सर्विस प्रोवाइडर। सर्विस प्रोवाइडर क्या माल बनाएगा इसके लिए कुछ नहीं है। ट्रेडर क्या करता है, बना बनाया सामान खरीद के लाता है और उसे बेच देता है, तो इसके लिए ऑलवेज जो भी सामान होगा वो फिनिश गुड्स होगा। लेकिन मैन्युफैक्चरर का काम थोड़ा सा अलग है। मैन्युफैक्चरर क्या करता है, पहले कच्चा माल खरीदता है। कच्चा माल मतलब जिससे बनाएगा, जैसे ये पेन है मेरे पास, ये प्लास्टिक, तो जिसने भी बनाया होगा, जो कंपनी है उस प्लास्टिक वाली कंपनी ने पहले प्लास्टिक खरीदा होगा, फिर प्लास्टिक को उसने कच्चे माल को कन्वर्ट किया होगा सर। कन्वर्ट किसमें कर दिया होगा सर, इस सांचे में बनाया होगा, डिजाइन में बनाया होगा, पिघलाया होगा। तो कन्वर्ट जब कर दिया तो वो चला गया डब्ल्यू आई पी, और कन्वर्ट करके जब उसने पूरा ही काम इसके अंदर कंप्लीट कर दिया तो वो चले जाएगा किसमें सर, एफ जी में चला जाएगा। तो स्टॉक के तीन कैटेगरी है। कुछ ऐसे हो सकते हैं कि प्लास्टिक पड़ा हुआ है तो वो रॉ मटेरियल का स्टॉक हो गया। कुछ ऐसा है जो कि डब्ल्यू आई पी पिघला तो दिया अभी काम चलेगा तो वो रॉ मटेरियल का डब्ल्यू आई पी का हो गया। कुछ है जिसमें मार्कर बन के तैयार हो गया, ये पेन बन के तैयार हो गया, तो वो किसका पार्ट माना जाएगा सर, वो माना जाएगा हमारा फिनिश गुड्स का। बाकी सर्विस में तो होता ही नहीं कोई रॉ मटेरियल की बात स्टॉक है, ट्रेडर के लिए फिनिश गुड्स होता है। तो ये जनरल सी बात है और ऐसा इतना कॉम्प्लिकेटेड कभी पूछता नहीं है एग्जामिनर, ऐसा होता भी नहीं है। हम इसमें अननेसेसरी का बस मैं समझा डिटेल में रहा हूं, लेकिन फिर दिक्कत ना हो बस इसलिए, और बाकी कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। स्पेयर पार्ट्स क्या होते हैं, छोटे छोटे लूज टूल्स आते हैं। स्पेयर पार्ट्स क्या होता है, छोटे छोटे लूज टूल्स होते हैं। लूज टूल्स का मतलब जैसे कि पेचकस, प्लास, ये सारी चीजें।
आप स्पेयर पार्ट्स और लूज टूल्स लगभग लगभग सेम है, जो कि हमारे कंस्ट्रक्शन लाइन में ज़्यादा से ज़्यादा यूज होता है, तो ये यहाँ पे आ जाएगा, अगर दे भी दे तो यहाँ। पहले ये लूज टूल्स है ना फिक्स एसेट्स का पार्ट हुआ करता था, नाउ ये करंट एसेट्स का पार्ट है, ये मान के चलना है। बताइए यहाँ तक कोई डाउट?
जो ये फिफ्टीन और सिक्सटीन करंट एसेट्स है।
बिल्कुल सारा ही कर फिक्स, वो आपको देखना है कि ये करंट एसेट्स है क्या है, वो तो नोट से चेक करोगे,
उसमें आपने नॉन करंट लिखा रखा है ना और टेन से लिखा
वो नाम ही वो है। बच्चे कह रहे हैं सर आटा रोटी वाला एग्जाम्पल ठीक है, हाँ वो कॉस्टिंग पे चलता है, कॉस्टिंग या एफएम में चलता है। सर इसके अलावा एग्ज़ाम तो नहीं आएगा सर, इसके अलावा नहीं नहीं एग्ज़ाम में भी नहीं आएगा। हम ना टेन ईयर के भी क्वेश्चंस करेंगे, ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये करके चले जाओगे, हम और अलग लेवल की भी तैयारी मैं सोच रहा हूँ करवाऊँ आप लोगों को। चलिए सर यहाँ तक कर लिया। नोट नंबर क्या हो गया, सोलह। नोट नंबर सोलह के बाद आगे चलें, इसको छोटा करके, हमारी कोशिश यही है कि सारा नोट आपको एक जगह पे मिल जाए एसेट्स का और एक जगह लाइबिलिटी का, ताकि नोटिंग में आपको आसान हो जाए। चलिए sir note number, note number सत्रह क्या था हमारा, ट्रेड, ट्रेड रिसीवेबल। इसके अंदर क्या आता है, बड़ी बेसिक सी बात है, डेटर और बिल्स रिसीवेबल। और इनफैक्ट डेटर में से ना बहुत सारी चीज़ें माइनस होता है, सबसे मेन एडजस्टमेंट यही रहता है। तो डेटर में से पहले लेस कर देंगे क्या हम, प्रोविज़न फॉर डेटर, और क्या लेस हो जाएगा सर, बेड डेट्स, बेड डेट्स जैसे पहले माइनस किया करते थे, इसमें से ये सारा माइनस करके अल्टीमेटली यहाँ आ जाएगा डेटर। उसके बाद आ जाएगा बी आर. बड़ी सीधी सी बात है, ये लिख के हम फटाफट कर देंगे। सर इसके अंदर भी दो एंट्री होगी, बिल्कुल होगी दो एंट्री, जैसे कि हम फाइनल अकाउंट में किया करते थे। इसके बाद आ जाते हैं note number cash and note number अठारह।
Cash and cash equivalent, cash and cash equivalent. Sir cash and cash equivalent का मतलब जो कैश है या कैश के बराबरी का है। कैश तो कैश ही है, बैंक कैश के बराबर ही होता है, और एक होता है मार्केटेबल सिक्योरिटी, ये बेसिकली शेयर्स ही होता है। जैसे शेयर मार्केट में पता है कैसे इन्वेस्टमेंट करता है, आज खरीदा आज ही बेच दिया, पैसे एक दो दिन में आ जाएंगे अकाउंट में। ये तो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में शेयर, आज खरीदा तीन महीने बाद बेच दिया, ये आ जाएगा शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट में शेयर। आज खरीदा दो साल बाद बेच रहे हैं, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट। तो ऐसे कैटेगरी होता है। ये होता बेसिकली क्या है सर, शेयर्स ही होता है, ये, ये शेयर्स ही होता है। Next note, note number, note number उन्नीस। सर नोट नंबर उन्नीस, short term loan and advance. Sir ये क्या है short term loan and advance? तो आपको सबसे पहले जो long term loan and advance था हमारा, ये एग्जैक्टली सेम मैं उठा लेने वाला हूँ, तो आपको अंदाज़ा लग जाएगा समय का फ़र्क है। किसका फ़र्क है? सिर्फ टाइमिंग, क्या क्या टाइमिंग है उसके अकॉर्डिंग चलेगा ये, ठीक है। ये एग्जैक्टली सेम आ गया, मतलब अगर लंबे समय के लिए होगा ऐसा तो ये होगा। और लास्ट हमारा अदर करंट एसेट्स, लास्ट ही यही है, तो बीस नंबर यहाँ डाल देते हैं। नोट नंबर बीस, note number twenty, other current asset. Sir क्या क्या आएगा इसमें? सर इसमें जो आएगा नंबर वन प्रीपेड एक्सपेंस, जो सबसे ज़्यादा यूज़ होगा। सर नंबर दो एक्रूड इंटरेस्ट, ये भी यूज़ होगा इंटरेस्ट। नंबर तीन सर, नंबर तीन, नंबर तीन और क्या आ सकता है इसमें? प्रीपेड हो गया, एक्रूड हो गया, अदर लिख देते हैं।
अदर लिख देते हैं। तो ये था हमारा टोटल नोट किसका सर? एसेट्स का। एक एक करके कुछ बच्चों का एक क्वेरी आया था कि सर आप ना ये वाला बता दो बिल्डिंग। तो बिल्डिंग के अंदर मैं दोबारा बता देता हूँ, कुछ बच्चों का जो डाउट था। सर अभी तो कुछ समझ नहीं आ रहा। आकाश आप अभी नोटिंग भी करोगे तब और क्लियरिटी बढ़ेगी। अभी ऐसे एकदम से तो नहीं आएगा, ये सिर्फ नोट करवा रहे हैं। अभी पी एंड एल कराऊंगा ना बिल्कुल नए सिरे से होगा, वो समझ में आ जाएगा। करंट एसेट्स ही है यहाँ, यह सारा कुछ है, पूरी बोर्ड नहीं दिख रहा। ठीक है, वो तो बोर्ड तो अभी विजुअल करा देते हैं, चिंता मत करिए। ये लीजिए आपको पूरा बोर्ड दिखा देते हैं। और ये बाकी ना आपको नोट्स जो है ना ये, ये सारा आपको पीडीएफ फॉर्मेट में मिलता है क्लास वाइज, ठीक है ना, पूरा पीडीएफ फॉर्मेट में मिलेगा, तो उसकी चिंता मत करें। नोटिंग आप तब करें घर पे जब पीडीएफ फॉर्मेट में मिल जाएगा, तो देख देख के वीडियो पॉज करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। सर दूसरी बात कि ये था हमारा एसेट्स, तो यानी एसेट्स के अंदर कुछ बच्चों का डाउट चल रहा था कि सर यहाँ पे बिल्डिंग और यहाँ पे बिल्डिंग। देखो मैंने एक बिल्डिंग खरीदा और उसके अंदर अपनी दुकानदारी करी, तो जो वो बिल्डिंग खरीदा वो बिजनेस के लिए कर रहा हूँ मैं, और अब जो डेप्रीशिएशन उस बिल्डिंग पे चार्ज करूंगा। लॉ ये कहता है भैया तुम अपने बिजनेस में इस्तेमाल कर रहे हो बिल्डिंग तो चार्ज करो। एक साथ में प्लॉट मिल रहा था, मेरे दिमाग में आया क्यों ना उस प्लॉट को मैं खरीद लूँ कंपनी के नाम पे और फिर महंगा होगा तो बेच दूंगा, कंपनी का फायदा तो मेरा भी फायदा अल्टीमेटली होगा। मैंने प्लॉट खरीद लिया और दो साल बाद बेच दिया, तो वो प्लॉट था इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए, तो या बिल्डिंग जो था वो इन्वेस्टमेंट पर्पस। अब उस पर डेप्रीशिएशन नहीं चार्ज होगा, इन्वेस्टमेंट पे डेप्रीशिएशन नहीं लगता, जो बिजनेस में यूज होता है सिर्फ उसके लिए लगाया जाता है। शेयर कैपिटल वाला sir cost accounting, cost accounting machine पहले से कवर होगा। कॉस्ट अकाउंटिंग की क्या बात चल रही है? अभी कॉर्पोरेट का देखते हैं, कॉस्ट का मुझे समझ में नहीं आया क्या पूछ रहे हो आप। चलिए सर चलिए फटाफट से यहाँ पे आ गए हम, बैलेंस शीट पूरा कवर, ये हमारा सारा लाइबिलिटी, इससे रिलेटेड नोट और एसेट्स और इससे रिलेटेड नोट। फाइनल अकाउंट को करने से पहले हमें कुछ एडजस्टमेंट समझ लेना चाहिए। अब जितने बच्चे भी नए ज्वाइनिंग हैं उन सभी बच्चों को मैं बोलना चाहूँगा कि इस चैप्टर को आप स्टार्टिंग से क्लास देखिए और इस चैप्टर में आप कंटिन्यू हो सकते हैं। और जो प्रीवियस चैप्टर है वो रिकॉर्डेड फॉर्मेट में आपको मिला हुआ है सीक्वेंस से, और उसको आप रिकॉर्डेड फॉर्मेट में देख सकते हैं। दोनों चीज़ें मैंने बता दिया है। अगर जो बच्चे आज फर्स्ट क्लास ले रहे होंगे तो आज वाली क्लास समझ में आ जाएगा, ऐसा नहीं है कि नहीं समझ में आएगा, सिंपल सी बात है, ठीक है ना। तो वो भी आप जुड़े रह सकते हैं, लेकिन पुरानी क्लासेस भी देखेंगे। सर क्लास का नोटिफिकेशन नहीं आता है, आज नोटिफिकेशन के लिए मैं ये कहूँगा शेड्यूलिंग हम लगा रहे हैं पहले, और अभी मैंने छः बजे की क्लास की हुई है ऑल्दो, तो छः बजे की क्लास ले रहा हूँ आज। छः से जो भी टाइम आगे चलता है, पहले कमिटमेंट करते हैं तो पूरा नहीं होता, अब आगे देखते हैं कहाँ तक खींच पाते हैं आज की क्लास, ठीक है। तो चलिए सर <coughs> देखो सबसे पहले आप समझना बातों को, फाइनल अकाउंट कह लो या कह लो आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट, फाइनल अकाउंट कह लो या कह लो फाइनेंशियल स्टेटमेंट, बात एक ही है। अगर मैं अकाउंट्स के प्रोसेस की बात करूं ना, प्रोसेस ऑफ अकाउंट, ध्यान देना, अगर मैं प्रोसेस ऑफ अकाउंट की बात करूं, प्रोसेस ऑफ अकाउंट, तो अकाउंट्स के अगर मैं प्रोसेस की अकाउंटिंग की कैसे जाती है तो उस प्रोसेस से रिलेटेड समझ लेते हैं कैसे करते हैं सर अकाउंटिंग, है ना। अकाउंट्स करने के लिए सबसे पहले तो आपके पास ट्रांजैक्शन होना चाहिए। ट्रांजैक्शन का मतलब सर यानी जो काम किया है वो होना चाहिए। जैसे ही आपके पास ट्रांजैक्शन आया आप उसे कर देते हो जर्नल, जर्नल के फॉर्मेट में ले जाते हो। जैसे ही आपने जर्नल किया सर, हम इसे क्या करते हैं, हम इसे लेजर में कन्वर्ट करते हैं। जैसे ही हमने लेजर में कन्वर्ट कर दिया, देन हम ट्रायल बैलेंस बनाते हैं। और ट्रायल बैलेंस एक ऐसी चीज है जिसके अंदर हमेशा debit is equal to credit बनता है। Debit is equal to credit का मतलब हम ये मान लेते हैं लगभग लगभग के हमारा ये सारा प्रोसेस एकदम ठीक चला है। अगर हमारी गलती किसी भी प्रोसेस में रहती है तो उस वजह से हमारा ये वाला सिस्टमेटिक जो हमारा रूल है debit is equal to credit होगा ही नहीं कभी। पहली बात समझ रहे हैं बात को आप यहां तक? तो ये क्या है हमारा अकाउंटिंग का एक प्रोसेस। अब ट्रायल बैलेंस कैसे बनता है सर? ट्रायल बैलेंस बनाने का बड़ा सिंपल सा फंडा है, आप सभी ने पहले देखा भी होगा और आपने बनाया भी है, ऐसा नहीं है कि नहीं बनाया, सिर्फ देखा ही है। और ये बातें जो ट्रायल बैलेंस वाली मैं बात कर रहा हूं, ये चीजें आपको ग्यारहवीं क्लास के अंदर सिखा दिया जाता है। कुछ ऐसा ट्रायल बैलेंस होता है और इस ट्रायल बैलेंस के अंदर एक होता है हमारा डेबिट और एक होता है हमारा क्रेडिट। ऊपर लिखा होता है ट्रायल बैलेंस और मैंने मान लो यहां लिख लिया पर्टिकुलर, और यहां पे आपकी डिटेल लिखी होती है, जैसे वन two three. Suppose capital है तो यहाँ कैपिटल लिखा होगा, कैपिटल पाँच लाख का है तो देन पाँच लाख लिखा होगा। अगर एसेट है एसेट्स लिखा होगा, चार लाख का है तो चार लाख लिखा होगा। कैश का बैलेंस है तो कैश का लिखा होगा, एक लाख है तो एक लाख लिखा होगा। इस तरीके से हमारा इसका टोटल पाँच लाख रुपए और इसका भी टोटल पाँच लाख रुपए, ये टोटल हमेशा मैच हो जाता है। तो हम ये मान लेते हैं हमारा ट्रायल बैलेंस बनाना कंफर्म हो गया, मतलब कि ट्रायल बैलेंस हमारा ठीक है। और ये सर ये ट्रायल बैलेंस बनता किसकी मदद से? ये ट्रायल बैलेंस ऑलवेज बनता है लेजर की मदद से, यानी इस लेजर की मदद से बनाया जाता है। सर लेजर किसकी मदद से बनता है? लेजर ऑलवेज बनता है जर्नल की मदद से, और जर्नल यानी ये सारी बातें एक दूसरे से कनेक्टेड है, ये सारी बातें एक दूसरे से कनेक्टेड है। इसके बाद <laughs> बच्चे कह रहे हैं वॉइस नहीं आ रही, एक बार बताइए वॉइस आ रही है नहीं आ रही, सभी बच्चे बता दें, नहीं तो फिर मैं यहाँ से इंक्रीज करूँ। एक बार बता दीजिए वॉइस क्लियर है या नहीं है। सर आ रही, ओके ठीक है। नहीं तो मैं यहाँ से अगर इंक्रीज करता हूँ ना, कई बार वॉइस क्या हो जाता है वो बहुत ज्यादा लाउड हो जाता है, बच्चे परेशान होते हैं, इसलिए मैं मीडियम रखता हूँ, ठीक है। तो ये ट्रायल बैलेंस, इतनी कहानी जितनी भी मैंने आपको आज बताया है इस डिस्कशन में, जितना भी अभी तक डिस्कशन हुआ है, इसमें कोई नई बात नहीं है कॉमर्स वाले बच्चे के लिए। हाँ, आर्ट्स और साइंस वाले बच्चों के लिए हो सकता है बिल्कुल नई बात है। तो सर ये सारी बातें आपको पता है और आपने ग्यारहवीं क्लास के अंदर और फर्स्ट ईयर के अंदर और बारहवीं क्लास में भी कई बार किया हुआ है। अब मुद्दे की बात आती है कि अब हम इसकी मदद से, इसकी हेल्प से हमें एक अकाउंट तैयार करना होता है। सर इतनी हमने क्यों, इतनी हमने क्यों अपनी मतलब दिमाग लगाया, ये करो वो करो, ताकि हम इसकी मदद से बना पाए अपना प्रॉफिट एंड लॉस और ताकि इसकी मदद से हम बना पाए अपना बैलेंस शीट। क्योंकि अकाउंट्स का एक ही ऑब्जेक्टिव, मेन ऑब्जेक्टिव देखा जाए तो to prepare financial statement for calculating profit and loss and financial statement. इसको हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट भी बोलते हैं फाइनल अकाउंट को। तो हम एक ही मुद्दा रहता है कि हम करेक्ट प्रॉफिट एंड लॉस निकालें और करेक्ट बैलेंस शीट बना पाए। इसलिए हमने इतनी ज्यादा यहाँ पे जितना भी ये इतनी कहानी और इतने पापड़ जो मैंने बेले हैं वो इसलिए बेले हैं ताकि मैं वहाँ तक पहुँच पाऊँ प्रॉफिट एंड लॉस और बैलेंस शीट तक। लेकिन प्रॉफिट एंड लॉस और बैलेंस शीट आपका गलत आ जाए तो आपकी इतनी मेहनत पे क्या हो गया, पानी फिर गया सर। अगर मैं बोलूं कि सर ये जो भी निकाला है आपने गलत है तो इसका मतलब क्या हो गया, ये तो सारी कहानी इतनी मेहनत में दिक्कत हो गई करने में, क्या फायदा हुआ। तो ये गलत हो सकता है मे बी, क्योंकि अगर आपका ये चीजें गलत है तो डेफिनेटली ये चीजें भी गलत आएगी निकल के। ट्रायल बैलेंस के अंदर अगर हम कोई चीज भूल जाते हैं ना तो भी हमारा मैच हो जाएगा। जैसे मैं एक मजे की बात बताऊं ना, मैंने एक लाख रुपए का उधार माल खरीदा था जो मैं ट्रायल बैलेंस में लिखना भूल गया, जर्नल भी करना भूल गया, लेजर भी करना भूल गया।
तो एक लाख का उधार माल खरीदा था तो उसको मैं नीचे नोट में लिखूंगा कि मैंने क्रेडिट परचेज किया, क्रेडिट परचेज रुपीस वन लाख, ये नीचे नोट में दिया, ताकि जब हम अपना नया फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने जाएं तो इस बात को ध्यान में रखते हुए इसमें इनकॉर्पोरेट कर दें। अगर ये बातें जो कि हम ट्रायल बैलेंस के अंदर इनकॉर्पोरेट करना भूल गए हैं और बाद में हमें ये बातें लिखी हुई मिलती है और अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट में इनकॉर्पोरेट कर देते हैं, तो हमारा फाइनेंशियल स्टेटमेंट तब गलत नहीं माना जाएगा, क्योंकि इसके इंपैक्ट को मैंने यहां पे क्या कर दिया है, रिफ्लेक्ट ऑलरेडी कर दिया है। तो सर ये वाले जो पॉइंट्स मैंने यहां पे बताए हैं, ये क्या सर इसे कहीं भी रिफ्लेक्ट नहीं किया होगा हमने? जी हाँ, इसको हमने कहीं भी रिफ्लेक्ट नहीं किया होगा। तो सर इसका मतलब इस जो भी पॉइंट को हम यहां पर रिफ्लेक्ट करेंगे हमेशा दो जगह लेके जाएंगे, एक डेबिट में लेके जाएंगे और एक कहां लेके जाएंगे, क्रेडिट में लेके जाएंगे। और जो ट्रायल बैलेंस के बाहर नोट में लिखा होता है, इसका मतलब हम इसको एक बहुत ही अच्छा सा नाम देते हैं जिसको हम बोलते हैं एडजस्टमेंट, that is adjustment. इसको क्या नाम दे देते हैं हम, एडजस्टमेंट। तो एडजस्टमेंट का मतलब क्या होता है? एडजस्टमेंट का मतलब होता है जो चीजें हम ट्रायल बैलेंस के अंदर या पहले किसी जो हमारा प्रोसेस ऑफ अकाउंटिंग है वहां पे हम करना भूल गए थे और बाद में अचानक से याद आया, उसको नीचे पॉइंट बना के लिख दिया, दैट इज कॉल्ड एडजस्टमेंट। और एडजस्टमेंट की हमेशा डबल एंट्री होगी, क्योंकि accounting double entry book keeping पे इसको मैंने आज से पहले कहीं लिखा ही नहीं, तो कहीं ना कहीं तो डेबिट और कहीं ना कहीं क्रेडिट करना पड़ेगा। तो हमें इस ट्रायल बैलेंस हमें ऑलवेज गिवन होगा और इसके साथ कुछ पॉइंट भी गिवन होंगे, जैसे पॉइंट थ्री, जैसे मैंने लिख दिया सपोज क्लोजिंग स्टॉक, जैसे मैंने लिख दिया यहां पे मान लेते हैं डेप्रीशिएशन। तो बहुत सारे पॉइंट आपके यहां पे लिखे होते हैं। सभी बच्चे अवेयर हैं कि इस तरीके के आपने क्वेश्चंस किए हुए हैं सोल प्रोपराइटर के। तो ये हमारे एडजस्टमेंट होते हैं। तो हमें पहले जो एडजस्टमेंट हमने किया था वो as per the old format balance sheet के हिसाब से देखा था कि मैंने बोला आउटस्टैंडिंग कहां जाएगा, आपने बोला सिंपल लाइबिलिटी में जाएगा और एक एक्सपेंस में ऐड हो जाएगा, यही सीखा हुआ है। क्लोजिंग स्टॉक कहां जाएगा सर, ट्रेडिंग में जाता है और बैलेंस शीट में जाता है। लेकिन अब ना तो ट्रेडिंग है और ना ही बैलेंस शीट है। बैलेंस शीट है तो, लेकिन वो क्या है, पूरा कैटेगराइज। तो अब जो मैं एडजस्टमेंट बताऊंगा कि एग्जैक्ट कहां पे जाएगा उसके हिसाब से बात करेंगे। तो इस चैप्टर के अंदर आगे बढ़ने से पहले आपको एडजस्टमेंट की नॉलेज होनी चाहिए। मैं दिखा भी देता हूं, मेरा मन तो कर रहा है कि मैं आपको ये सवाल करा दूं, और दैट इज आपको देखो डेबिट और क्रेडिट क्या गिवन है, एक ट्रायल बैलेंस गिवन है। ट्रायल बैलेंस के नीचे बहुत सारी इंफॉर्मेशन गिवन है, टोटल दस, अ, नौ, दस, नौ इंफॉर्मेशन गिवन है। और ये जो इंफॉर्मेशन गिवन है इसको आप क्या नाम दोगे, ये क्या है, ये है हमारा ट्रायल बैलेंस। और जी जो नीचे इंफॉर्मेशन है क्या गिवन है हमें, That is called adjustment, जो कि हम सीख रहे हैं। तो इस एडजस्टमेंट को कैसे हैंडल किया जाएगा, किस जगह पे माइनस किया जाएगा, किस जगह पे प्लस किया जाएगा, पहले उसके हम कुछ 10-12 जो भी नोट बनते हैं मेन मेन वो नोट बना लेंगे। उस नोट को बनाने के बाद फिर हम इस चैप्टर के अंदर स्टार्ट करेंगे इसको करने के, ठीक है ना। तो चलिए आइए मेरे साथ, यहाँ तक आपको क्लियरिटी होनी चाहिए कि हम क्या पढ़ने वाले हैं। तो आते हैं हम आगे सर नोट बनाने के लिए, यानी सर एडजस्टमेंट स्टार्ट करते हैं हम पहले। और ये एडजस्टमेंट आपको भी मैं कहूँगा एक ही जगह रखें ताकि आगे दिक्कत ना हो। एडजस्टमेंट की बात कर रहे हैं तो एडजस्टमेंट नंबर मैं वन लिखने जा रहा हूँ। सर सबसे पहला एडजस्टमेंट कौन सा है? एडजस्टमेंट नंबर वन लिखने जा रहा हूँ। यह है क्लोजिंग स्टॉक से रिलेटेड, जिसको क्लोजिंग स्टॉक के दूसरे शब्दों में आप इन्वेंट्री भी कह सकते हो। इसको क्या कह सकते हो आप? इन्वेंट्री। अगर मैं क्लोजिंग स्टॉक की बात करूँ तो ये दो जगह हमें देखने को मिल सकता है सवाल के अंदर, सवाल में दो जगह, और इसको अगर दो जगह देखने को मिला तो किस तरीके से टेकल करना है यह भी पता होना चाहिए आपको। या तो ये आपको गिवन हो सकता है ट्रायल बैलेंस के अंदर, या तो ट्रायल बैलेंस के अंदर गिवन हो सकता है, या फिर आपको ये गिवन हो सकता है कहां, एडजस्टमेंट में। सर मतलब क्या हुआ इसका? मतलब बिल्कुल आप ठीक सोच रहे हो। अगर मैं ट्रायल बैलेंस की बात कर रहा हूं, अगर मैं ट्रायल बैलेंस की बात कर रहा हूं तो ट्रायल बैलेंस के अंदर कौन सी बात होती है और एडजस्टमेंट में कौन सी बात होती है ये दिखा देते हैं। अगर मैं बात करूँ, कभी ऐसा भी हो सकता है पॉसिबिलिटी कि आपको क्लोजिंग स्टॉक इसके अंदर देखने को मिले, और कई बार ऐसा भी हो सकता है कि क्लोजिंग स्टॉक कहाँ देखने को मिले, बाहर। जैसे कि यहाँ पे क्लोजिंग स्टॉक आपको बाहर देखने को मिल रहा है, बाहर देखने को मिल रहा है, तो that is adjustment में गिवन है, और अंदर गिवन है तो ये गिवन है। हमेशा लाइफ में याद रखना, जब भी ट्रायल बैलेंस के अंदर एंट्री आएगा तो हम इसका कभी भी कुछ नहीं करते, इसको हम सिर्फ ओनली ट्रांसफर करते हैं। ट्रांसफर या तो बैलेंस शीट में करते हैं या पी एंड एल में करते हैं। That is मतलब इसको यहाँ से उठा के या तो बैलेंस शीट का आइटम है तो बैलेंस शीट में ले जाएँगे और पी एंड एल का आइटम है तो पी एंड एल में ले जाएँगे। तो इसका मतलब इसका एक ही एंट्री होगा, वन एंट्री की बात करें हम, single entry, only one entry. लेकिन एडजस्टमेंट तो पहले आज से पहले किया ही नहीं था, तो इसकी कितनी एंट्री करनी पड़ेगी हमें, दो एंट्री करनी पड़ेगी। इधर वो पी एंड एल में जा सकता है, लाइबिलिटी में जा सकता है, एसेट्स कुछ नहीं पता, वो सिचुएशन क्या डिपेंड करता है उसके अकॉर्डिंग चलेंगे। तो यहीं पे मैंने क्या बोला सर, अगर आपको एडजस्टमेंट में गिवन हुआ तो कितनी एंट्री होगी, अब आपको पता चल गया होगा सर, अगर एडजस्टमेंट में गिवन होगा तो वेरी क्लियर, तो कितनी एंट्री होंगी यहाँ पे एडजस्टमेंट में गिवन हुआ तो सर दो एंट्री होने वाली है एडजस्टमेंट में गिवन हुआ। कहाँ कहाँ एडजस्टमेंट में गिवन हुआ दो एंट्री होगा, क्योंकि पहले ट्रेडिंग अकाउंट होता था, अब तो ट्रेडिंग अकाउंट नहीं है, अब बैलेंस शीट है। तो एक तो चला जाएगा हमारा कहाँ पे सर, बैलेंस शीट के अंदर, एक तो बैलेंस शीट के अंदर चला जाएगा और एक चला जाएगा स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर। क्यों?
ठीक है ना, एक चला जाएगा बैलेंस शीट में और एक चला जाएगा प्रॉफिट स्टेटमेंट। और यकीन मानिएगा ये आपके बहुत हेल्पफुल रहेगा, सारे एडजस्टमेंट को हम यहाँ कर लेंगे और ज़्यादा एडजस्टमेंट नहीं है, बस थोड़े से हैं वो सीख लेंगे। सर बैलेंस शीट में कहाँ चला जाएगा ये? ये चला जाएगा हमारा, <laughs> मैं सारी बातें लिखूँगा यहाँ पे, ये चला जाएगा करंट एसेट्स में, करंट एसेट्स में जाएगा और करंट एसेट्स के अंदर आगे सेक्शन आता है इन्वेंट्री, इन्वेंट्री करंट एसेट्स में जाएगा और आगे सेक्शन क्या आता है हमारा, इन्वेंट्री आता है। लेकिन सर अगर प्रॉफिट एंड लॉस में हुआ तो कहां जाएगा? ये जाएगा हमारा change in, change in inventory, ये चेंज इन इन्वेंट्री में जाएगा। लेकिन सर अगर सिर्फ और सिर्फ बैलेंस शीट के अंदर, आ, ट्रायल बैलेंस के अंदर ही हुआ तो क्या करेंगे आप? सिर्फ ट्रायल बैलेंस में हुआ तो क्या करेंगे आप? तो वेरी सिंपल, ट्रायल बैलेंस में हुआ तो एक ही एंट्री होगा, सिर्फ जाएगा बैलेंस शीट के अंदर, और बैलेंस शीट में भी कहां चला जाएगा ये? सिर्फ और सिर्फ करंट एसेट्स के इन्वेंट्री सेक्शन में। समझ में आई बात आपको? यानी ट्रायल बैलेंस के अंदर है तो मैंने अभी समझाया आपको सर, ट्रायल बैलेंस के अंदर है तो उसकी दो एंट्री नहीं करनी, उसकी तो बस ट्रांसफर एंट्री करनी होती, तो एक ही जगह गया। और एडजस्टमेंट में है तो कितनी जगह चला गया? सेम जगह चले गया। आगे देखते हैं सर, अब कई बार एग्जामिनर क्या करता है, जो क्लोजिंग स्टॉक को गवर्न करता है ना, क्लोजिंग स्टॉक को या किसी भी स्टॉक को गवर्न करता है वो ए एस टू करता है। तो ए एस टू हमें कुछ ज्ञान देता है, कुछ शिक्षा देता है। A S two, A S two accounting standard two, वो कहता है कि भैया अगर आपको कभी भी आपके स्टॉक की वैल्यू दो नजर आए, स्टॉक की वैल्यू दो नजर का मतलब आपने खरीदा है वो अलग एक वैल्यू है, लेकिन उसको मार्केट में अगर वैल्यूएशन लगाया जाए तो उसकी वैल्यू एक अलग है। तो आपको हमेशा बुक्स ऑफ अकाउंट में which ever is lower होगा उसे रिकॉर्ड करना चाहिए, ना कि जितने का खरीदा है आपने या फिर ना कि जितने का मार्केट वैल्यू है। तो नोट सेक्शन यहां मैं डालने जा रहा हूं सर, क्या नोट है? नोट की अगर बात करें तो <coughs> क्लोजिंग स्टॉक को लेके note, when, when market value, और इसी को रियलाइजेबल वैल्यू भी बोल देते हैं। जब मार्केट वैल्यू मार्केट प्राइस बोल दो, when market value and cost price both are given, जब मार्केट प्राइस और cost price both are given then we will be taken, हम कौन सा लेंगे sir? Whichever is is lower, whichever is lower. जब दो वैल्यू दे दे तो हमें कौन सा वैल्यू चुनना चाहिए sir? Whichever is lower value को हमें चुन लेना चाहिए, जो बड़ी सीधी सी बात है यहाँ पे, ठीक है सर। इस समझ में नहीं आया, एक एग्जाम्पल हो जाए तो ज़्यादा बढ़िया समझ में आएगा, तो चलिए मैं एग्जाम्पल ले लेता हूँ। मान लेते हैं मेरे पास क्लोजिंग स्टॉक गिवन है, मैं सी एस लिखूंगा क्लोजिंग स्टॉक पचास हज़ार, और इस पचास हज़ार के मैं ब्रैकेट में लिख रहा हूँ मार्केट प्राइस जो है उसका है चालीस हज़ार। तो हमें अब एडजस्टमेंट में है तो दो जगह दिखाना है, लेकिन पचास हज़ार लेके चले या चालीस हज़ार, तो which ever is lower का मतलब जो दोनों में से कम है, तो हेयर आंसर जो हम अमाउंट लेके चलेंगे that is forty thousand. एक और एग्जाम्पल देखिए, अगर मैंने कहा क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू मेरा पचास हज़ार है, बट इसी का सेम का मार्केट प्राइस जो है मेरा वो कितना है सर, सिक्सटी थाउजेंड। तो अब बताइए हम आंसर में क्या लेके चले, कौन सा अमाउंट लेके चले, तो that is आपका जवाब होगा सर अब फिफ्टी थाउजेंड लेके चलना होगा आपको, अब चलना होगा आपको फिफ्टी थाउजेंड रुपीज लेके। <coughs> पहला एडजस्टमेंट हमने डन कर लिया, इसे सेपरेट, एकदम सेपरेट लेके चलिएगा, मिक्स मत करिएगा क्वेश्चन के बीच में, क्योंकि मैं पहले सारे एडजस्टमेंट कराने वाला हूं, उसके बाद हम सवाल पे आएंगे। तो पहला एडजस्टमेंट हमने डन कर लिया, किसी बच्चे को इसमें कोई प्रॉब्लम है तो बता सकते हैं, किसी बच्चे को इसमें प्रॉब्लम है तो बताइए। मुझे लगता है ये अच्छे से क्लियर होना चाहिए कि बहुत पहले भी हमने ये करा हुआ है, कई बार करा है, एक बार नहीं किया हुआ है, ठीक है ना। चलिए सर <coughs> आगे बात करते हैं हम आउटस्टैंडिंग की। आउटस्टैंडिंग, <coughs> और मैं बात करूंगा आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस की, और इसके कई नाम है। आउटस्टैंडिंग को हम एरियर भी बोलते हैं, या फिर हम इसको अनपेड भी बोलते हैं, या फिर हम इसको ड्यू भी बोलते हैं, या फिर हम पेबल भी बोलते हैं। तो देखिए कितने सारे नाम हैं इस आउटस्टैंडिंग के, जो डिफरेंट डिफरेंट तरीके से हर जगह जगह बोले जाते हैं, जो कि मैंने लिखा है। <coughs> अब देखिए आउटस्टैंडिंग के इतने सारे नाम हैं। अब अगेन मैं कहूंगा इसके अंदर सर आपको आउटस्टैंडिंग दो जगह देखने को मिल सकता है। पॉसिबल है कि आपको आउटस्टैंडिंग देखने को मिले अपने ट्रायल बैलेंस के अंदर, और यह भी पॉसिबल है कि आपको आउटस्टैंडिंग देखने को मिले कहां, अपने प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर, सॉरी आप एडजस्टमेंट के अंदर। दो जगह की बात करें तो या तो देखने को मिल सकता है आपको कहां सर, ट्रायल बैलेंस में, या फिर आपको देखने को मिल सकता है एडजस्टमेंट, एडजस्टमेंट <coughs> या ट्रायल बैलेंस या सर एडजस्टमेंट। सर अगर ट्रायल बैलेंस की बात करें तो इसकी एंट्री कहाँ होगी? सर अगर ट्रायल बैलेंस में गिवन हो तो इसको हम ले जाएँगे, कहाँ ले जाएँगे सर? अदर करंट लाइबिलिटी में सीधा। इसका कोई ऐसा नहीं है, या तो मैं पूरा ही लिख देता हूँ। अदर करंट लाइबिलिटी जो है वो आपको याद होना चाहिए कहाँ जाता है, करंट। तो अगर आपका आउटस्टैंडिंग गिवन हो तो आप समझ में आया कैसे करेंगे इसको, करंट लाइबिलिटी के अदर करंट लाइबिलिटी के अंदर आपको लिखना है इसको, ठीक है ना, करंट लाइबिलिटी के अदर करंट लाइबिलिटी में। लेकिन एडजस्टमेंट हुआ तो अगेन आपको पता है कितनी एंट्री करनी है एडजस्टमेंट के केस में, सर दो एंट्री करनी है। सर दो एंट्री कहाँ जाएगी? एक तो एज इट इज हमारा सेम आ जाएगा जो हमने ये लिखा हुआ है सर, एक तो सेम सर, दूसरा, दूसरा ये चला जाएगा हमारा, ऐड हो जाएगा इन एक्सपेंस, ऐड हो जाएगा इन एक्सपेंस। सर कौन से एक्सपेंस में ऐड होगा? जिससे रिलेटेड आउटस्टैंडिंग होगा तो वो ऐड हो जाएगा। अगर इंटरेस्ट हुआ तो फाइनेंस कॉस्ट के अंदर ऐड होगा, अगर वेजेस हुआ तो एम्प्लॉय कॉस्ट में एडिट होगा, अगर जनरल एक्सपेंस हुआ तो अदर एक्सपेंस में एडिट होगा। यानी जिस एक्सपेंस से रिलेटेड है वहाँ पे जाके ये क्या हो जाएगा, जाके सीधा एडिट हो जाएगा ये। तो ये क्या था हमारा आउटस्टैंडिंग। लेकिन कई बार सवाल आपको प्रॉब्लम कब क्रिएट करता है, जैसे कि आपको ना कई बार यहाँ पे कुछ लोन के ऊपर कई बार बात करता है, लोन की बाद में बात कर लेंगे, पहले यहाँ तक देखिए हम बेसिक बेसिक से लेके चल रहे हैं, इसमें किसी को डाउट है तो बताइए, ये क्लियर है? किसी को डाउट? यानी मैं दोनों सेक्शन लेके चल रहा हूँ। अगर ऐसे ट्रायल में हुआ, ट्रायल का मतलब क्या कह रहा हूँ कि अगर इसके अंदर हुआ तो, तो सीधा आप जाना है अदर करंट लाइबिलिटी में, अदर करंट लाइबिलिटी में लिख देना, लेकिन एडजस्टमेंट हुआ तब तो दो एंट्री करनी पड़ेगी, ठीक है। किसी को दिक्कत है इसमें? नहीं। थर्ड एडजस्टमेंट आ जाते हैं। <coughs> hidden adjustment या हिडन को एक साथ लेंगे, प्रीपेड या फिर अनएक्सपायर्ड एक्सपेंस। अगर मैं बोलूं प्रीपेड या अनएक्सपायर्ड तो आपको अच्छे से पता है सर ये एसेट होता है, ठीक है सर। अगेन ये दो जगह देखने को मिल सकता है, कहां कहां देखने को मिल सकता है? दो जगह, एक तो ट्रायल बैलेंस में देखने को मिल सकता है, और सर कहां देखने को मिलेगा? और सर बैलेंस शीट में देखने को मिल सकता है। तो ट्रायल बैलेंस में हो सकता है। ट्रायल बैलेंस को शॉर्टकट में मैं टीबी लिख देता हूं और एडजस्टमेंट को मैं शॉर्टकट में एडीजे लिख देता हूं, ठीक है ना। एडजस्टमेंट में देखने को मिल सकता है, ट्रायल बैलेंस में देखने को मिल सकता है। चलिए सर, अगर एडजस्टमेंट की बात करें तो कहां जाएगा और ट्रायल बैलेंस की बात करें कहां जाएगा? पहले एडजस्टमेंट पढ़ लेते हैं सर। अगर एडजस्टमेंट में गया तो दो एंट्री सर, दो एंट्री कहां कहां? नंबर वन प्रीपेड है ये सर, तो ये एक तो चला जाएगा हमारा स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में। आ, एक मैं छोटा सा बैक करना चाह रहा हूं, मैंने यहां पे लिखा नहीं, मैंने बस कह दिया कि ऐड हो जाएगा अदर एक्सपेंस में, लेकिन sir where is other expense? Other expense in the कहां पे? स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस। तो मैं ये थोड़ा बताना भूल गया था, तो मैं यहाँ पे करेक्ट कर देता हूँ, फिर वापस आ जाएंगे। यानी स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस के अदर एक्सपेंस में, ठीक है। आगे चलते हैं sir, statement profit and loss. Sir statement profit and loss में कहां जाएगा सर? ये खर्चा लेस हो जाएगा, लेस हो जाएगा फ्रॉम, फ्रॉम एक्सपेंस, लेस हो जाएगा फ्रॉम एक्सपेंस। सर लेस हो जाएगा फ्रॉम एक्सपेंस का मतलब क्या है? अगर आपका, आ, प्रीपेड हुआ सैलरी तो एम्प्लॉय कॉस्ट में चला जाएगा, एम्प्लॉय बेनिफिट्स जो है। अगर इंटरेस्ट हुआ तो फाइनेंस कॉस्ट में चला जाएगा। अगर आपका मान लेते हैं कोई और अदर एक्सपेंस हुआ, जैसे रेंट हुआ, तो कहाँ चला जाएगा? अदर एक्सपेंस में। तो जिसका जो जगह है वहां पे जाके ये क्या हो जाएगा? माइनस हो जाएगा। दूसरा चले जाएगा ये बैलेंस शीट के अंदर, कहाँ चला जाएगा ये? बैलेंस शीट में। सर बैलेंस शीट में क्या होगा इसके साथ? बैलेंस शीट के अंदर ये आ जाएगा हमारा करंट एसेट्स में जाएगा, करंट एसेट में जाएगा। सर करंट एसेट्स के कहाँ जाएगा ये? करंट एसेट्स के अंदर एक सेक्शन होता है other current assets, other current assets.
वहाँ चला जाएगा अदर करंट एसेट्स। ये जी शायद एफ या जी के आसपास बनता है हमारा, तो ये रहेगा। लेकिन सर अगर ट्रायल बैलेंस में गिवन है तो सिर्फ एक ही जगह जाता है सर। अगर ट्रायल बैलेंस में गिवन हो ना तो उसको सिर्फ और सिर्फ इसके अकॉर्डिंग सोच के हम कर देंगे। मतलब सर ट्रायल बैलेंस में गिवन हो तो सिर्फ और सिर्फ जाएगा वो current assets other balance sheet. पहले देखिए कोई डाउट, ट्रायल बैलेंस में गिवन हो तो उसको एसेट्स मान के हम खत्म करेंगे। क्लियर है यहाँ तक? तो अभी हमने तीन देखा एडजस्टमेंट, एक देखा क्लोजिंग स्टॉक देख लिया, एक हमने क्या देख लिया प्रीपेड, और एक देख लिया आउटस्टैंडिंग। चलिए अब आगे चलते हैं हम डेप्रीशिएशन पे। डेप्रीशिएशन, अगर हम डेप्रीशिएशन की बात करें ना तो ये बहुत ज्यादा टिपिकल कॉन्सेप्ट आ जाता है बच्चों के लिए, क्योंकि डेप्रीशिएशन दो तरीके के होते हैं। सर दो तरीके के कौन से डेप्रीशिएशन होते हैं? डेप्रीशिएशन दो तरीके का होता है, एक होता है हमारा सिर्फ डेप्रीशिएशन और एक होता है प्रोविजन फॉर डेप्रीशिएशन। एक होता है प्रोविजन फॉर डेप्रीशिएशन। ध्यान से देखिएगा, इसके अंदर मैं थोड़ा आगे डिटेल तक लेके जाऊँगा कॉन्सेप्ट को, क्योंकि मैं दो दो करके ज्यादा लंबा नहीं खींचना चाहता इसको। अगर डेप्रीशिएशन की बात करें तो अगेन ये दो जगह गिवन हो सकता है सर। सर दो जगह कहाँ गिवन हो सकता है? मे बी पॉसिबल है ये आपको देखने को मिले ट्रायल बैलेंस में, और मे बी पॉसिबल है आपको ये देखने को मिले एडजस्टमेंट में। ज्यादा से ज्यादा आपने एडजस्टमेंट में देखा होगा, तो पॉसिबिलिटी है ये देखने को मिल सकता है ट्रायल बैलेंस में, और ये भी पॉसिबिलिटी है ये देखने को मिल सकता है आपको एडजस्टमेंट में। अगर हम ट्रायल बैलेंस की बात करें और एडजस्टमेंट की बात करें तो आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि ट्रायल बैलेंस की कितनी एंट्री, एक, और एडजस्टमेंट की कितनी एंट्री, दो। तो एडजस्टमेंट की दो एंट्री कहां जाएगी? एडजस्टमेंट की दो एंट्री होगी, एक तो चला जाएगा हमारा स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में, स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में, और स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर एक हेडिंग होता है डेप्रीशिएशन का, एमोटाइजेशन ऑफ डेप्रीशिएशन के नाम से। तो स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर जाएगा हमारा डेप्रीशिएशन, एमोटाइजेशन या सिर्फ डेप्रीशिएशन हेडिंग में, डेप्रीशिएशन हेड में चला जाएगा सर ये।
और अगर हम बात करें अगले पॉइंट की, दूसरी एंट्री कहाँ चला जाएगा ये? सर ये चला जाएगा बैलेंस शीट में। सर ऑलवेज बैलेंस शीट में जाएगा? हाँ जी बिल्कुल, ऑलवेज कहाँ जाएगा सर ये? बैलेंस शीट में। और बैलेंस शीट में क्या होगा, ये लेस हो जाएगा। लेस कहाँ से हो जाएगा? लेस फ्रॉम एसेट। और किस एसेट्स में? जो प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट के अंदर गिवन है, उस एसेट्स का नाम कुछ भी हो सकता है, वहाँ से क्या हो जाएगा सर, ये लेस हो जाना है वहाँ से जाके ये। तो ये हमारा कहाँ जाएगा ये। लेकिन सर अगर एडजस्टमेंट में गिवन हुआ तो क्या करोगे आप, इसकी बताओ। एडजस्ट सॉरी, जब अगर ट्रायल में गिवन हुआ तो एक ही एंट्री, और वो एंट्री यहाँ होना है, और वो एंट्री क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर दिखा देना है। तो चलिए फिर मैं दोबारा रिपीट कर दूँ मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। अगर हमारा डेप्रीशिएशन हुआ, सिर्फ सिंपल वाला depreciation, only depreciation, not accumulated depreciation और प्रोविजन फॉर डेप्रीशिएशन, अगर सिंपल डेप्रीशिएशन हुआ तो दो जगह चला जाएगा, या तो हो सकता है एडजस्टमेंट या तो हो सकता है ट्रायल बैलेंस। अगर ट्रायल बैलेंस के अंदर है तो simple statement profit and loss में भेजिए डेप्रीशिएशन वाले खर्चे के अंदर, और कहीं नहीं जाएगा। लेकिन अगर आपका एडजस्टमेंट में हुआ तो एक तो एसेट से भी माइनस करना पड़ेगा और एक स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में भी भेजना पड़ेगा, ठीक है। <coughs> रिपीट एक्सपेंस का, एक्सपेंस इन एडवांस मतलब प्रीपेड ही होता है वो एक तरीके से। अब प्रोविजन फॉर डेप्रीशिएशन के एक और नाम है जो कि मैं आपको बता दूँ, इसको हम एक्यूमुलेटेड डेप्रीशिएशन के नाम से भी जानते हैं, एक्यूमुलेटेड डेप्रीशिएशन के नाम से भी। दोनों का मतलब एक ही है। अब सर एक बात बता दीजिए फर्क क्या है इनमें, एक्यूमुलेटेड डेप्रीशिएशन में प्रोविजन फॉर डेप्रीशिएशन में ऐसा क्या फर्क है? तो आप ध्यान से एग्जाम्पल को देखिएगा, आप समझ जाइएगा इसमें फर्क क्या है। थोड़ा डिटेल में जाएँगे, ध्यान से देखिएगा। मान लेते हैं कि आपके सामने मैं एक बैलेंस शीट बनाने जा रहा हूँ, आपके सामने एक बैलेंस शीट बनाया, <clears throat> ये बैलेंस शीट है, और मैं आपके सामने एक नहीं, मैं दो दो बैलेंस शीट बनाऊँगा, और दो क्यों, मैं चार बनाऊँगा। एक ये बन गया, एक ये बन गया, एक ये बन गया। सर दिख नहीं रहा, कोई बात नहीं। चार बैलेंस शीट है आपके सामने, चारों में मैं अपनी अलग-अलग बातें रखूँगा, आप समझ जाना है कौन सा मेथड क्या है। मैंने एक एसेट्स खरीदा, मैंने एक एसेट्स खरीदा और मैंने यहाँ लिखा एक लाख का, इसके ऊपर दस परसेंट डेप्रीसिएशन है तो मैं यहाँ ना माइनस करके मैं यहाँ लिख दूँगा डेप्रीसिएशन, और कितना लिखा मैंने दस हजार। एक तो ये तरीका हो गया। दूसरा, मैं एक लाख रुपए का अगर मैंने कोई एसेट्स लिया है तो एक तो तरीका ये हो जाता है एक लाख का मैं एसेट्स लिखूं और यहीं से मैं माइनस कर दूँ डेप्रीसिएशन दैट इज टेन थाउजेंड, तो यहाँ फाइनली कितना आएगा हमारा नब्बे हजार। पहले वाले के अंदर हमारा फाइनली एक लाख है और दूसरे वाले के अंदर हमारा, ये दोनों अलग अलग मेथड है। इसके अंदर हमने एसेट्स में से डेप्रीसिएशन माइनस नहीं किया और इस वाले में हमने एसेट्स में से डेप्रीसिएशन माइनस किया। अल्टीमेटली दोनों अकाउंट को ध्यान से देखो तो इस अकाउंट के अंदर रिफ्लेक्शन अमाउंट जो है वो नब्बे हजार ही है, क्योंकि आप अल्टीमेटली माइनस प्लस करके देखोगे नब्बे, और यहाँ पे भी रिफ्लेक्टेड अमाउंट कितना है? नब्बे हज़ार। तो एक ऐसा तरीका है जहाँ से हम एसेट्स में से डेप्रिसिएशन माइनस कर रहे हैं और एक ऐसा तरीका है जिसमें से एसेट्स में से न माइनस करके उसे कहीं और दिखा रहे हैं, दैट इज़ लाइबिलिटी में। अगले साल अगर हम बात करें तो फिर से हमारा जो एसेट्स होगा ना इस सिचुएशन के अंदर, वो तो हमारा आ जाएगा एक लाख ही, और डेप्रिसिएशन हमारा पुराने वाला आ जाएगा हमारा दस हज़ार, और एक और डेप्रिसिएशन इस साल का आ जाएगा दैट इज़ न्यू डेप्रिसिएशन, वो आ जाएगा हमारा कितने रुपए का? दस हज़ार का। समझ पा रहे हो बात? और दूसरा इधर की लेके चले तो हमारा क्या आ जाएगा सर, एसेट्स जो आ जाएगा वो नब्बे हज़ार आ जाएगा। मैं एसएलएम लेके चल रहा हूं और लेस फिर से कर देंगे डेप्रिसिएशन सर दस हज़ार, और यहां पे आ जाएगा एटी थाउजेंड। दो साल का मैंने डेटा सामने रखा है। अगेन इस वाले मेथड्स के अंदर मैंने क्या करा, एसेट्स में से डेप्रिसिएशन 80 दिखा दिया, और इस, इस अकाउंट के अंदर टोटल अमाउंट रिफ्लेक्टेड अमाउंट कितना 80 है। इस अकाउंट को भी ध्यान से देखोगे तो रिफ्लेक्टेड अमाउंट कितना है हमारा 80 है। यानी डेप्रिसिएशन लगाने के दो मेथड्स है, दो प्रोविजंस है, दो तरीके से कर सकते हैं। एक बोला गया भैया तू एसेट से माइनस करता जा बात चलेगी, दूसरा कहता है एसेट से माइनस मत कर, एक काम कर तू अलग से दिखाता जा, अब बाद में आप तू हिसाब लगाएगा तो वही बात बैठेगी जो एसेट से माइनस करके बन रहा है तेरा। तो इस वाले मेथड को जो अलग से लिखते जाते हैं ना, इसको दैट इज हम बोलते हैं प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन, और इस वाले मेथड को बोलते हैं हम सिंपल डेप्रिसिएशन। सिंपल डेप्रिसिएशन ये जो मैंने बताया वो सिंपल डेप्रिसिएशन का था। मैंने बोला था भैया किससे माइनस कर दो, आप एसेट से माइनस कर दो, लेकिन अगर मैं प्रोविजन वाला लेके चलूंगा तो मैं कभी भी नहीं बोलूंगा एसेट से माइनस करो, क्योंकि प्रोविजन वाले में एसेट से माइनस करने को कहा ही नहीं जाता। इसके अंदर कहां बोला जाता है कर दो आप, उसमें से माइनस ना करके आप कहां दिखा दो उसको, लाइबिलिटी साइड में अलग से दिखा दो, ठीक है ना। तो आपको होपफुली समझ में आया होगा कि प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन और सिंपल दोनों है एक ही चीज, बस उसको दिखाने का स्टाइल अलग अलग है, इसलिए इसका नाम अलग पड़ गया। समझ में आई बात आपको? इस वाले में क्या था, इधर की साइड दिखाओ, अगले साल भी जाओगे तो यहाँ पे सत्तर बचेगा और यहाँ पे कितना हो जाएगा, बीस पुराने वाला और दस नए वाला। जो ये नए वाला होता है ना, ये नए वाला जो डेप्रिसिएशन होता है ना, ये पी एंड एल में भी जाता है, पी एंड एल के अंदर भी जाता है, ठीक है ना। और यहाँ पे ये वाला डेप्रिसिएशन पी एंड एल में जाता है, यानी जो नए वाला है यही तो नया है, पी एंड एल में जाता है हमारा। पहले यहां तक देखिए आपको समझ में आया, ठीक है ना। अब मुद्दे की बात आती है, दो मेथड्स हैं हमारे, ऐसे तो वैसे तो बहुत सारे मेथड्स हैं, लेकिन यहाँ पे दो मेथड्स हैं, एक है हमारा एसएलएम और एक है हमारा डब्ल्यूडीवी। अगर एसएलएम है तो तो कोई दिक्कत नहीं है सर, इस पे लगाते जाइए और जिंदगी भर लगाते जाइए, दस सालों तक खत्म नहीं होगा। लेकिन डब्ल्यूडीवी है, डब्ल्यूडीवी क्या हमें बताता है, डब्ल्यूडीवी बोलता है कि भैया तुम डेप्रीशिएशन लगाने से पहले पुराने डेप्रीशिएशन को माइनस करना, देन डेप्रीशिएशन लगाना। अगर हम अगले साल डब्ल्यूडीवी की बात कर लें तो अगले साल अगर मैं सेम मेथड को लेके चलूं डब्ल्यूडीवी के साथ में, तो मैं यहां पे एसेट्स को एक लाख तो दिखाऊंगा, लेकिन यहां पे डेप्रीशिएशन यहां पे दस हजार है और यहां पे भी डेप्रीशिएशन दस हजार है एक साल का, दो साल का हो गया, लेकिन तीसरे साल का डेप्रीशिएशन हम यहां दस हजार नहीं दिखा पाएंगे, क्योंकि मैंने बोला मैं तीसरे साल में डब्ल्यूडीवी लगाना चाहता हूं। तो डब्ल्यूडीवी कैसे लगाओगे, पहले इस एक लाख में से पुराना बीस हजार माइनस करोगे, देन लगाओगे, जो कि आएगा हमारा कितना, आठ हज़ार रुपए। समझ रहे हो बात तो आप, सिंपल सी बात है। लेकिन इस वाले मेथड के अंदर परेशानी नहीं है, एसएलएम हो चाहे डब्ल्यूडीवी, आप क्या करोगे, एसेट्स का जो भी वैल्यू दे रखा है आपका अस्सी और इसी अस्सी के ऊपर सीधा आठ हज़ार रुपए माइनस कर दोगे। दोनों देखो तो बात एक ही है, इसमें अकाउंट में भी बहत्तर हजार है और इस अकाउंट के अंदर भी बहत्तर हजार है, सेवेंटी टू थाउजेंड, जिसमें कोई फर्क नहीं आया। इसका मतलब सर अगर हमारा डब्ल्यूडीवी मेथड हुआ तो हमें क्या करना चाहिए, पहले एसेट्स में से डेप्रीशिएशन को माइनस करके फिर लगाना चाहिए। अगर एसएलएम हुआ तो कोई बात नहीं, जो दे रखा है उसी पे हमारा लगता जाएगा। तो ये आपको डिसाइड करना होगा कि कौन सा क्या करना है। तो ये छोटा सा मैंने एक डिफरेंशिएट बताया। अब हम इसको अकाउंटिंग ट्रीटमेंट में देख लेते हैं कि क्या करने वाले हैं। सर अकाउंटिंग ट्रीटमेंट में क्या करोगे आप, ये बाद में आपने नोटिंग कर लेना है। जी हाँ, वॉइस नहीं आ रही थी, कोई बात नहीं, अब आ गई है वॉइस। कुछ बच्चे बोल रहे हैं सर क्लास कितने बजे तक चलेगा, आप इन सब चीज़ें बातों पे ध्यान मत दीजिए, सब ये देखिए कि आपको समझ में आ रहा है नहीं आ रहा, मुद्दा ये है। अगर आप ये सोचेंगे क्लास कितने बजे तक चलेगा, ये कितने बजे तक चलेगा, तो आपका फिर मतलब ध्यान नहीं है। आपको ये सोचना है कि भैया समझ में, जब तक आपको समझ में आता रहेगा ना मैं कराता रहूँगा आज, आप चिंता मत करो। चलिए सर, प्रोविजन फॉर डेप्रीशिएशन या एक्यूमुलेटेड डेप्रीशिएशन, यानी सर अगर इस ये भी दो जगह गिवन हो सकता है सर, दो जगह कहाँ कहाँ गिवन हो सकता है सर, ये ये दो जगह गिवन हो सकता है। हाँ जी इधर देख लें बोर्ड पे, बातें बाद में हो जाएगी। दो जगह हो सकता है सर, सर दो जगह कहाँ पे सर, दो जगह हो सकता है हमारा। <coughs> एक हो सकता है ये हमारा ट्रायल बैलेंस के अंदर गिवन हो, और दूसरा हो सकता है हमारा एडजस्टमेंट में गिवन हो। अगर मेरी पुरानी बातें समझ में आई होगी तो इसको समझने में कोई दिक्कत नहीं, अगर पुरानी बातों का आपने ध्यान नहीं दिया होगा तो फिर बोलोगे सर ये टॉपिक समझ ही नहीं आया हमें, मैं सीधी बात बोलूंगा। अगर ट्रायल बैलेंस में गिवन है तो अब ट्रायल बैलेंस में गिवन है तो इसके दो तरीके हैं, दो जगह नहीं जाएगा, दो तरीके हैं, या तो ये कर लो या तो ये कर लो। देखो एक होता है कि एडजस्टमेंट में गिवन है तो दो जगह जाएगा, मतलब यहां भी जाएगा और यहां भी जाएगा, और दो तरीके का मतलब होता है ये कर लो या ये कर लो, आपकी इच्छा है। तो अगर ट्रायल बैलेंस में गिवन है तो उसके दो तरीके हो सकते हैं सर। सर दो तरीके क्या हो सकते हैं, दो तरीके आपके ये हो सकते हैं, नंबर वन और number two. Sir number one तरीका ये हो सकता है कि इसे आप बैलेंस शीट में दिखा दो, और सर बैलेंस शीट में तो जाएगा ही, ऑब्वियस सी बात है ये बैलेंस शीट में जाएगा। हाँ, और बैलेंस शीट में कहां दिखाएंगे सर, बैलेंस शीट में आप इसे दिखा दो लाइबिलिटी साइड में, लाइबिलिटी साइड सर लाइबिलिटी साइड में कहां दिखाएंगे? लाइबिलिटी साइड में दिखा दो नॉन करंट लाइबिलिटी में, नॉन करंट लाइबिलिटी में। सर नॉन करंट लाइबिलिटी में तो बहुत सारी बातें, वहां कहां दिखाएंगे? आप इसको दिखा दो लॉन्ग टर्म प्रोविजन में, लॉन्ग टर्म प्रोविजन वहां दिखा दीजिए। दूसरा तरीका है बैलेंस शीट में दिखाइए। सर फिर से बैलेंस शीट में, बिल्कुल, लेकिन दूसरा तरीका ज्यादा आसान है। आपने क्या करना है, लेस कर देना है, less from asset, less from assets. तो जो भी आपको तरीका समझ में आए वो कर सकते हैं आप, दोनों ही एक जैसा ही है। ये मैंने लंबा लिख दिया तो मतलब लेंदी नहीं है, लाइबिलिटी में तो लिखनी है, जाके फटाफट से लिख दोगे, या तो लेस फ्रॉम एसेट्स कर दोगे या फिर दिखा दोगे कहां पे आप बैलेंस शीट के लाइबिलिटी। जैसे कि एक हमने देखा था, यहाँ दोनों मैंने करके दिखाया, तो एक तो हम लाइबिलिटी लाइबिलिटी में लिख रहे थे और एक क्या कर रहे थे, लेस फ्रॉम एसेट्स कर रहे थे। सर दूसरी बात, अगर बात करें एडजस्टमेंट में तो ये दो जगह जाएंगी। सर दो जगह कहां कहां जाएंगी? एक तो चला जाएगा स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में, इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में कैसे जाना है कैसे नहीं जाना। एक तो चला जाएगा स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में ना सर, और स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में किधर जाना है sir? Sir statement profit and loss में जाना है इसको, ये ऊपर कैसे जाएगा, स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में जाना है इसको डेप्रीशिएशन हेड के अंदर, डेप्रीशिएशन हेड में। सर ये डेप्रीशिएशन हेड में बार बार ना अपने लैंग्वेज देना चाह रहा हूं इसको, लेकिन थोड़ी बहुत कंफ्यूजन ना हो जाए इसलिए चलिए मैं दिखा भी दूं। आ जाइए, ये आपका स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस है, याद होगा आपको, ये आप सभी ने नोट किया होगा ईमानदारी से तो बिल्कुल याद होगा sir. Statement profit and loss है, इसमें देखिए एक तो ई पार्ट था डेप्रीशिएशन, और इसी डेप्रीशिएशन की बात कर रहा हूं, यहां चला जाएगा एक तो, समझ में आई बात आपको, एक तो यहां चला जाएगा जो कि मैंने दिखाया अभी। ओके सर, इसके बाद दूसरी एंट्री भी बता दें। दूसरी एंट्री की अगर मैं बात करूं तो दूसरी एंट्री कहां जाएंगी सर? ये एडजस्टमेंट नंबर कौन सा चल रहा है, चार। दूसरी एंट्री चला जाएगा, अब दूसरी एंट्री के अंदर बैलेंस शीट में जाएगा सर, बैलेंस शीट में सर, बैलेंस शीट में अब यहां पे भी मैं बोलूं तो बैलेंस शीट के अंदर दो स्टाइल है सर। बैलेंस शीट के अंदर दो स्टाइल का मतलब सेम, सेम का मतलब सर वही बैलेंस शीट में दो स्टाइल है। दो स्टाइल कौन सा, या तो आप कहां दिखा दीजिए लाइबिलिटी में, और जब क्वेश्चन आएगा तो और बेहतर समझ में आ जाएगा हमें। या तो दिखा दीजिए आप बैलेंस शीट के, मैं शॉर्ट लिख रहा हूं थोड़ा सा, liability side, liability side, balance sheet में liability side. Sir balance sheet के लाइबिलिटी साइड कहां पे, लॉन्ग टर्म प्रोविजन, कहां पे sir, long term provision, long term provision. और लॉन्ग टर्म प्रोविजन में या फिर आप दिखा दीजिए बैलेंस शीट के ही एसेट साइड में। सर एसेट साइड में कहां दिखाना है आपको, लेस करना होगा, लेस फ्रॉम एसेट, आपको एसेट्स में से लेस कर देना है। वो आपकी इच्छा है आप कहां दिखाना चाहते हो। यानी सर हम क्या करें, जब मैं दो ऑप्शन दे देता हूं तो बच्चे परेशान हो जाते हैं, हमें क्या करना है आप वो बता दीजिए, हम कर लेंगे। तो बड़ी सीधी सी बात है, मैं अगर रिकमेंडेशन करूं कि आपको क्या लेके चलना चाहिए तो मैं हमेशा आपको बताऊंगा कि आप ये वाला फॉलो करिए और इस साइड में ये वाला फॉलो करिए। मैंने टिक कर दिया जो मेरा ओपिनियन है, बाकी आप दोनों कर सकते हैं, क्योंकि मैं दोनों और सारे ऑप्शन इसलिए देता हूं आपको क्योंकि कई बार बच्चे बुक्स को चेक करते हैं, बुक्स के अंदर बोलेंगे सर वहां तो लाइबिलिटी में आपने एसेट्स में से माइनस किया, तो वो परेशान होते हैं, इसलिए मैंने दोनों बता दिया। बाकी करना क्या है आपको मैंने बता दिया है। यहां पे मुद्दे की बात है, अगर एसएलएम हुआ तब आपको कॉस्ट वैल्यू पे डेप्रीशिएशन लगाते हैं, डब्ल्यूडीवी होगा तो पहले डेप माइनस करोगे फिर डेप्रीशिएशन लगेगा, इस बात का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। बाकी का क्लियरिटी क्वेश्चंस को करने के बाद मिलेगा हमें, बाकी की क्लियरिटी हमें क्वेश्चन को करने के बाद मिलने वाला है, ठीक है ना। चलिए सर एक और एडजस्टमेंट देखें, कितने एडजस्टमेंट हो गए सर, चार एडजस्टमेंट हो गए आज तो, अभी तो स्टार्ट ही किया है। Number one closing stock, number two outstanding, number three prepaid, number चार डेप्रीशिएशन। <coughs> नेक्स्ट एडजस्टमेंट, डिविडेंड सर डिविडेंड पहले आप समझिएगा डिविडेंड होता क्या है। अगर हम डिविडेंड की बात करें तो पहले समझ लेते हैं कि व्हाट इज द डिविडेंड. मान लेते हैं एक कंपनी है एक्स वाई जेड लिमिटेड, एक कंपनी है एक्स वाई जेड लिमिटेड, इसने अपना मुनाफा कमाया पचास हजार, ये पचास हजार इसका प्रॉफिट है और इस कंपनी के शेयर होल्डर पाँच सौ है, पाँच सौ शेयर होल्डर है, तो ये पचास हजार प्रॉफिट कितने में बढ़ जाएगा, पाँच सौ में, और हर हिस्से के में कितना आ गया, सौ रुपए। दैट इज कॉल्ड डिविडेंड। इसको क्या बोलते हैं, डिविडेंड। इसको बोला जाता है डिविडेंड। यानी जब कंपनी अपने प्रॉफिट को अपने शेयर होल्डर के बीच में डिस्ट्रीब्यूट कर देती है, दैट इज कॉल्ड डिविडेंड। लेकिन डिविडेंड के भी टाइप्स होते हैं सर। अगर डिविडेंड की बात करें तो डिविडेंड के भी टाइप्स हैं सर। कौन कौन से डिविडेंड के टाइप्स हैं और क्या है डिविडेंड का टाइप्स? वैसे डिविडेंड एक होता है फाइनल डिविडेंड, एक होता है प्रपोज डिविडेंड, एक होता है रिकमेंडेड डिविडेंड, एक होता है इंटरिम डिविडेंड। ये कुछ नाम है। काफी बच्चों को ना ये पॉइंट क्लियर नहीं होता, बस इतना पता होता है डिविडेंड। अब समझते हैं किसका नाम क्या है, किसका नाम क्या नहीं है, उसके अकॉर्डिंगली हमें अच्छे से समझ में आएगा। हालाँकि मैं डिविडेंड की बात करूं तो सबसे पहले डिविडेंड होता कैसे है और डिविडेंड दिया कैसे जाता है ये समझना। पहले कंपनी के बैकग्राउंड को समझो कि डिविडेंड कैसे दिया जाता है। हर एक कंपनी को ना डिविडेंड देना है, प्रॉफिट होगा तो डिविडेंड देती है वो। तो सबसे पहले कंपनी जो है ना डिविडेंड जो देगी वो दो लोगों को दे सकती है। सर दो लोगों को डिविडेंड, जी हाँ, एक दे सकती है प्रेफरेंस शेयर होल्डर को और एक दे सकती है हमारा इक्विटी शेयर होल्डर को। एक प्रेफरेंस शेयर होल्डर को और एक इक्विटी शेयर होल्डर को। सर जो प्रेफरेंस शेयर होल्डर को डिविडेंड जाता है ये पहले से तय होता है, ये पहले से तय होता है, फिक्स होता है।
ये पहले से तय होता है, दैट इज फिक्स होता है। तो पहले से अगर तय है, जैसे मैंने लिखा ten percent preference share capital, तो इसका मतलब अगर मैं एक लाख रुपए लिख रहा हूं तो कंपनी जो है एक लाख रुपए पे दस हजार रुपए का डिविडेंड पेड करेगी, ये पहले से डिसाइडेड है। लेकिन जब कंपनी को प्रॉफिट होगा तभी देगी, लॉस के केस में company generally preference share holder को भी डिविडेंड नहीं देती है, ठीक है ना। एक्यूमुलेटिव डेप्रिसिएशन फिर दोबारा आ जाएंगे, मैं सारा एक बार फिर से रिवाइज कराऊंगा, चिंता मत करो। इक्विटी शेयर होल्डर को जो डिविडेंड दिया जाता है ना, वो पहले से तय नहीं होता, वो पहले से फिक्स नहीं होता, वो पहले से फिक्स नॉट फिक्स, वो पहले से फिक्स नहीं होता सर। पहले से फिक्स नहीं होता का क्या मतलब कि वो प्रॉफिट आएगा फिर हम बांटेंगे, कितना प्रॉफिट आएगा वो तो अनसर्टेन है, कोई भी नहीं जानता कि पहले से कितना प्रॉफिट आएगा। तो कंपनी सबसे पहले ये दो तरीके के लोगों को डिस्ट्रीब्यूट करती है। अब इन दो लोगों को डिस्ट्रीब्यूशन कैसे किया जाता है डिविडेंड का? डिविडेंड का डिस्ट्रीब्यूशन करने के लिए कंपनी क्या करती है, एक मीटिंग बुलाती है। हर एक कंपनी को ना अपने हर साल में तीस सितंबर, तीस सितंबर, तीस सितंबर तक मीटिंग करना होता है, हर साल के तीस सितंबर तक। अब कमिंग अभी तीस सितंबर है, उसमें एक मीटिंग करना होता है। मीटिंग कई तरीके की होती है, जिसमें से दो मीटिंग बहुत प्रमुख होती है, जो कि कंपनी लॉ के अंदर इतना इंपॉर्टेंट रहता है कि एग्जाम में पूछा ही जाता है। एक होता है हमारा जनरल मीटिंग, एक होता है annual general meeting. General meeting का मतलब क्या होता है कि ऐसे ही बुला लो, जब मन करे बुला लो। एनुअल जनरल मीटिंग का मतलब क्या होता है कि हमारे बैलेंस शीट को तैयार होने के बाद बुलाओ। तो दो मीटिंग हो गई, एक तो जब मन करे, मिलने का मन कर रहा है शेयर होल्डर से बुला लेते हैं, किसी बात पे चर्चा कर लेंगे, दैट इज कौन सा जनरल मीटिंग है, ये तो हो गया जनरल मीटिंग। और अगर एक बैलेंस शीट बन चुकी है, अब शेयर होल्डर को बुला के बता देना चाहिए, तो ये कौन से वाला जनरल मीटिंग हो गया, annual general meeting. General meeting के अंदर सारी बातें रखी जाती है। अगर मैं थोड़ा सा आपको इमेज दिखाऊं जनरल मीटिंग की, तो आपको भी थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा जनरल मीटिंग में क्या-क्या होता है। जनरल मीटिंग, कोई अच्छा सा इमेज मिल जाए, चलिए इसी को ले लेते हैं, ये तो देख ही नहीं रहा कोई भी। कोई general meeting, Indian general meeting देख लेते हैं। ओहो, बैक जाना पड़ेगा। जनरल मीटिंग, जनरल मीटिंग, चलो अब तो कुछ पता ही नहीं चल रहा जनरल मीटिंग। चलिए भाई इसी को ले लेते हैं, कोई इंडियन तो मिल नहीं रहा। देखिए अगर मैं थोड़ा सा जनरल मीटिंग को बताऊं आपको कि जनरल मीटिंग होता क्या है सर, आपके सामने एक ये इमेज दिख रहा है, ठीक है। ठीक इसी तरीके से दिल्ली के अंदर ना जो जनरल मीटिंग होती है या एनुअल जनरल मीटिंग होती है, ज़्यादा से ज़्यादा हॉल के अंदर होता है। हॉल का मतलब इनका एक, अ, हॉल बनाते हैं, या फिर जैसे कि आप देखोगे श्री फोर्ट हॉल है जहाँ पे सारे मीटिंग्स को ऑर्गेनाइज किया जाता है दिल्ली के अंदर। जैसे बैंकेट हॉल में शादी किया जाता है तो ऐसे ही बैंकेट हॉल को भी कई बार बुक कर लिया जाता है कि जहाँ पे हम मीटिंग कर पाएँ। वहाँ पे क्या होता है, <coughs> अगर आपने एक रिलायंस का खरीदा ना शेयर तो आपको एक लेटर आएगा और आपको लेटर आएगा और आपको बुलाया जाएगा, और आप बुलाया जाएगा तो आप यहाँ बैठेंगे। देख रहे हैं यहाँ सब बैठे हुए हैं जो, आप यहाँ पे बैठ जाएंगे। और आप यहाँ पे क्यों बैठे हैं? यहाँ पे दो कारण, एक तो आप खाना खाने आए हैं यहाँ पे, यहाँ पे खाना पीना सब फ्री रहता है, कोई पैसा नहीं देना होता। और दूसरा देख रहे हो ये, इसको देख रहे हो, ये कौन है? इस मीटिंग का मुखिया, जिसको हम बोलते हैं चेयरमैन, चेयरमैन ऑफ मीटिंग। और जनरली जो ये मीटिंग का मुखिया है ना, ये डायरेक्टर ही होता है। ये कौन होता है सर? डायरेक्टर ही होता है। ये डायरेक्टर है। ये आपको अपनी कंपनी के बारे में, यानी आप सब कौन हो? कंपनी के मालिक हो। और यहाँ पे और भी होते हैं, ये खाली है अभी, लेकिन और भी यहाँ पे होते हैं लोग, एक नहीं संभालता कभी भी, और पूरा हॉल भरा हुआ होता है। इसके अंदर आपसे कुछ, अ, परमिशन ली जाती है। परमिशन जैसे कि हम कंपनी का नाम बदलना चाह रहे हैं या कुछ भी डिसीजन लेना है तो आपसे पूछेंगे, तो आप फैसला सुनाओगे। तो फैसला आप कैसे सुनाते हो? शो ऑफ हैंड करके सुनाते हो या वोटिंग करके सुनाते हो, वो डिपेंड करता है। अब यहां पे ये जो है बैलेंस शीट बन चुका है। अब आप सभी को इसने क्या करा, एक बैलेंस शीट पकड़ा दिया। आप सभी को इसने क्या करा, एक बैलेंस शीट पकड़ा दिया। आप इसे पढ़िए, आप सभी को बैलेंस शीट मिल जाएगा, एक हार्ड कॉपी फॉर्मेट में मिलेगा। इसके बाद इसने क्या बोला कि भैया हमारी कंपनी ने इस बार दिन दुगनी चार रात चौगनी तरक्की की है, और उसके हिसाब से देखा जाए तो कंपनी का नेट प्रॉफिट जो है वो 100 करोड़ रुपए का आया है इस बार। इसने बोला कि कंपनी का नेट प्रॉफिट कितना है सर, 100 करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट इसने बताया है। और बोला हम सोच रहे हैं कि आपको डिविडेंड दें, हम सोच रहे हैं कि आप कितने लोग हो, आप 1000 लोग हो या 100 लोग, 1000 लोग हो, तो ये 100 करोड़ रुपए हम 1000 लोगों में बांटने वाले हैं। तो इसने बोला कि हम आपसे पूछ रहे हैं क्या ऐसा काम करना चाहिए। तो इन्होंने किससे पूछा, इन सभी लोगों से पूछा। और ये सब जो बैठे हुए हैं इसको क्या बोलेंगे सर, शेयर होल्डर है ये। ये कौन है, शेयर। तो इससे पूछा, किसने पूछा, चेयरमैन ने पूछा। किसने पूछा, डायरेक्टर ने पूछा कि भैया हम ना ये सोच रहे हैं कि हम इतने डिविडेंड देना चाहते हैं। तो that is क्या, ये प्रपोज्ड है। ये क्या है हमारा प्रपोज। ये डायरेक्टर एक तरीके से जो चेयरमैन है ये क्या कर रहा है, प्रपोज कर रहा है किसको, शेयर होल्डर को, कि इतना हम डिविडेंड देना चाहते हैं। तो इसे क्या बोलेंगे, प्रपोज डिविडेंड। अब अगर ये सबने बोल दिया हाँ, तो फिर मिल जाएगा। अगर इन सभी ने किसी ने मान लेते हैं कि इसमें से साठ परसेंट व्यक्ति ऐसे बोलते हैं सर इतना डिविडेंड मत दो और पैसे बचा लो, पचास करोड़ ही डिविडेंड दो, पचास करोड़ कंपनी के ग्रोथ पे लगाओ, तो वो डिविडेंड नहीं दिया जाएगा, फिर फिर पचास परसेंट ही मिलेगा। यानी सर डिविडेंड देना, डिविडेंड कितना मिलेगा शेयर होल्डर को, यह सारा फैसला एंड में डिसाइड होगा, बैलेंस शीट बनने के बाद, बैलेंस शीट बनने से पहले नहीं होगा, बैलेंस शीट बनने के बाद। और डिविडेंड भी कंपनी के लिए एक तरीके से एक काइंड ऑफ प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूशन है, जो कि पहले ही हमारा स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में चला जाना चाहिए। हमें डिविडेंड देना है एक तरीके से, आपको पता है हमारा प्रूडेंस प्रिंसिपल क्या कहता है कि अगर इन केस ऑफ आपको लगता है फ्यूचर में कोई खर्चा करने वाले हो तो आज ही रिकॉर्ड कर लो, उस पर प्रोविजनिंग कर लो, तो आपको पता ही है कि प्रॉफिट होगा, डिविडेंड देंगे तो प्रोविजनिंग कर लो। पहले इसी हिसाब से लॉ चलता था, लेकिन ए एस फोर आया, ए एस फोर ने इस लॉ को चेंज कर दिया। A S four accounting standard four क्या कहता है? बोलता है कि डिविडेंड एक ऐसा है जो कि अनसर्टेन है और वो ना शेयर होल्डर के ऊपर डिपेंड करता है। तो अगर डायरेक्टर ने बोला कि हम चाह रहे हैं कि इतना डिविडेंड देंगे, इसका कभी कोई एडजस्टमेंट करना ही मत, क्योंकि ये पॉसिबल ही नहीं है कि ये होगा भी या फिर नहीं होगा, हो भी सकता है और नहीं, तो बोला गया इसको कहीं भी दिखाने की जरूरत नहीं है। अगर आपको सवाल में बोलता है कि प्रपोज डिविडेंड पांच लाख रुपए से कहां दिखाएंगे, नहीं दिखाएंगे सर, क्योंकि ये तो प्रपोज्ड है, ये दिया थोड़ी ना गया, ये क्या है, प्रपोज्ड है। तो प्रपोज डिविडेंड की बात करें तो इसकी कोई औकात नहीं है, इसे कहीं भी नहीं दिखाते हैं। अब डायरेक्टर ने बोला भैया कि हम प्रपोज डिविडेंड एक करोड़ है और फाइनली एक्सेप्टेड भी हो गया है, यानी फाइनल भी हो चुका है वो, इन सभी ने बोल दिया चिल्ला के जी हाँ डिविडेंड दे दिया जाए, तो वो कौन सा डिविडेंड हो गया हमारा, फाइनल डिविडेंड हो गया। तो फाइनल डिविडेंड होगा वो हमारे लिए एक्चुअल जो देना बनता है वो बनेगा। तो प्रपोज डिविडेंड और फाइनल डिविडेंड में डिफरेंशिएट क्या है? प्रपोज डिविडेंड डायरेक्टर प्रपोज करता है और फाइनल डिविडेंड क्या होता है, शेयर होल्डर एक्सेप्ट कर लेता है, उसको इतना पैसा मिलना तय है। एक रिकमेंडेशन डायरेक्ट जो प्रपोज करता है ना, इसी को बोला जाता है रिकमेंडेशन डिविडेंड। ये तो बैलेंस शीट बनने के बाद बुलाया गया, कई बार डायरेक्टर साल के बीच में भी बुला लेता है, बैलेंस शीट बनानी है और डायरेक्टर ने बोला कि हमें लग रहा है कि इस बार हम पांच करोड़ रुपए प्रॉफिट कमाएंगे और आपको डिविडेंड देना चाह रहे हैं, क्या बताओ दे दें। तो कंपनी जो जितने भी शेयर होल्डर हैं, इन सभी शेयर होल्डर ने बोला भैया अभी तो बैलेंस शीट बनी नहीं है, तो आप कैसे देना चाहोगे डिविडेंड। बोला कि हमें एक बहुत बड़ा टेंडर मिला है जिसकी वजह से हम आपको प्रॉफिट होगा और हम अभी बांट देते हैं। तो ऐसा प्रॉफिट, ऐसा प्रॉफिट जब शेयर होल्डर में बांटा जाए, बैलेंस शीट बनने से पहले ही बांट दिया जाए, उसको बोला जाता है इंटरिम डिविडेंड। उसको क्या बोला जाता है, इंटरिम डिविडेंड। तो डिफरेंस समझ में आया, प्रपोज डिविडेंड और इंटरिम डिविडेंड। डायरेक्टर क्या करता है, आप ध्यान से देखना, डायरेक्टर क्या करेगा, आप पहले ध्यान से देखना। ये डायरेक्टर है, इस डायरेक्टर ने बोला कि हम आपको दस रुपए का डिविडेंड बोल रहे हैं और सभी ने एक्सेप्ट भी कर लिया। इन सभी लोगों ने बोला ठीक है सर दस रुपए का डिविडेंड दे दीजिए, तो दैट इज फाइनल डिविडेंड।
और इसी डायरेक्टर ने एक मीटिंग पहले भी बुलाई थी और इस मीटिंग में बोला था कि हम चार रुपए डिविडेंड दे रहे हैं, हमें लग रहा है कि कंपनी का बहुत मुनाफा होगा। दैट इज आपका बैलेंस शीट बनने से पहले मीटिंग बुलाई गई थी। तो अगर ये चार रुपए बैलेंस शीट बनने से पहले मीटिंग बुलाई थी तो ये कौन सा डिविडेंड होगा बताओ, कौन सा डिविडेंड होगा ये? इंटरिम डिविडेंड। कौन सा होगा? बैलेंस शीट बनने से पहले था तो वो कौन सा होगा हमारा? इंटरिम डिविडेंड होगा। जैसे कि क्या रिकमेंडेशन और पर्पोज सेम होता है, रिकमेंड अभी मैं हम इस पे बात कर लेते हैं, ठीक है। तो पहला क्या था हमारा, इस डायरेक्टर ने इस मीटिंग में खड़ा होके बैलेंस शीट सबके पास पहुँच गया है, बैलेंस शीट तैयार है, फिर बोला हम देने की सोच रहे हैं कितने, दस रुपए। तो ये कौन सा डिविडेंड है? आप रिकमेंडेशन कह लो, पर्पोज कह लो, और शेयर होल्डर मान गए तो एक्सेप्टेड या फिर फाइनल डिविडेंड कह लो, या डिविडेंड पेड भी कह सकते हो। लेकिन इस मीटिंग में बैलेंस शीट बनने से पहले भी इसी डायरेक्टर ने एक बार मीटिंग बुलाया था और वहाँ पे चार रुपए का रिकमेंडेशन दिया था, तो इसको कौन सा डिविडेंड बोलेंगे हम? Interim dividend. अब देखो यहाँ पे डायरेक्टर ने दस रुपए बोला है, तो इसका मतलब यहाँ कंफ्यूजन है कि भाई दस रुपए तू कैसे बता रहा है ये बता, क्या दस रुपए पिछले वाले चार को जोड़ के बता रहा है या पिछले वाले चार को जोड़ा नहीं है तूने? अगर ये बोलता है भैया दस रुपए टोटल, क्योंकि प्रॉफिट निकलने के बाद तुम्हारे हिस्से के दस बन रहे हैं, तो डायरेक्टर क्या बोलेगा, भैया तुम्हारे हिस्से के दस बन रहे हैं और चार हम पहले दे चुके हैं, तो और कितना देंगे आपको, छह होगा। तो ऐसा भी हो सकता है कि जब इंट्रीम और आपका फाइनल डिविडेंड हो तो उस केस में फाइनल डिविडेंड हो सकता है कि इंटरिम डिविडेंड को इंक्लूड करके बताया जा रहा हो। यानी अगर मैं यहाँ पे आपसे पूछूँ बड़ी सिंपल सी बात कि बड़ी सिंपल सी बात बताइए इंटरिम डिविडेंड कितना है, तो मैंने बोला सर इंटरिम डिविडेंड कितना है हमारा चार रुपए, और फाइनल डिविडेंड कितना पेड होगा सर, तो आपका जवाब होना चाहिए सर छह रुपए पेड होगा, लेकिन फाइनल डिविडेंड तो दस बोला हुआ है, तो वो इंक्लूड है। मैंने वर्ड सेंटेंस सुनना, मैं क्या बोलता हूँ, final dividend declare by the board of director rupees ten including interim dividend. मैंने कहा फाइनल डिविडेंड जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने रिकमेंडेशन किया है दस रुपए करा इंक्लूडिंग इंटरिम डिविडेंड, इसका मतलब दस रुपए जो बताया जा रहा है वो इंटरिम डिविडेंड को इंक्लूड करके बताया जा रहा है। तो मतलब चार तो पहले ही मिल चुका है और अब कितना मिलेगा हमारा छह। अगर मैं यही लाइन सेंटेंस चेंज कर देता हूँ कि जो मैं दस रुपए डिविडेंड डिक्लेयर कर रहा हूँ एक्सक्लूडिंग इंटरिम डिविडेंड, इसका मतलब सर चार ये तो मिल ही गए थे, दस हम और देना चाहते हैं, दस हम और देना चाहते हैं आपको। तो पहले फर्क समझ में आया, आपको डिविडेंड की एंट्री करनी है लेकिन वहाँ पे सावधानी बरतनी है। अगर दोनों डिविडेंड आ जाए, इंटरिम डिविडेंड और फाइनल डिविडेंड, तो ऐसे सिचुएशन में हो सकता है फाइनल डिविडेंड आपका एज it is सारा आ जाए, रिजर्व एंड सरप्लस में से माइनस हो जाए, हो सकता है कि फाइनल डिविडेंड में से पहले इंटरिम डिविडेंड माइनस हो और फिर वहाँ पे जाए। समझ में आई बात आपको? तो हमारे तीन चार तरीके के थे। तो फाइनल डिविडेंड मतलब भैया इनने बोल दिया यस, प्रपोज डिविडेंड डायरेक्टर ने बोला भैया प्रपोज कर रहे हैं आप बता दो देना है या फिर नहीं देना, और इसी को रिकमेंडेशन भी बोलते हैं। इंटरिम मतलब हमने आप सबको बुलाया तो है लेकिन बैलेंस शीट तैयार नहीं, हम अंदाजे से आपको डिविडेंड दे रहे हैं साल के बीच में, that is called interim dividend. <clears throat> तो मेरे हिसाब से आपको ये दो जो छोटे छोटे से पॉइंट्स थे ये समझ में आया होगा कि क्या इंटरिम डिविडेंड है और क्या प्रपोज डिविडेंड है और इसको किस तरीके से टेकल किया जाएगा। अब इसकी हम अकाउंटिंग ट्रीटमेंट देख लेते हैं कि सर इसका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट क्या करने वाले हैं हम। पहले इसमें देखिए, इसमें कोई किसी को डाउट, और हालाँकि आप लोगों ने अगर उसमें पढ़ा हो लॉ के अंदर बड़े ध्यान से, कंपनी एंड कंपनसेशन लॉ के अंदर, तो ये चैप्टर तो था ही और उसके अकॉर्डिंग चल रहा था। बताइए मुझे sir, final purpose and recommendation same होता है? नो, फाइनल डिविडेंड मतलब का होता है कि आपको मिलेगा ही मिलेगा, पक्का हो चुका है, एक्सेप्टेंस मिल गया। पर्पोज का मतलब ये फाइनल नहीं है कि आपको मिलेगा या नहीं मिलेगा। रिकमेंडेशन का मतलब भी फाइनल या नहीं मिलेगा। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने बोला कि भैया हम सोच रहे हैं कि इतना डिविडेंड देंगे, आपको देना चाहते हैं, ये पर्पोज है या रिकमेंडेशन है। शेयर होल्डर ने बोला जी दे दो, अब डायरेक्टर ने बोला चलो ठीक है, साइन वाइन हो गया, अब फाइनल डिविडेंड बन चुका है ये। समझ में आई बात आपको? <clears throat> टेन ईयर की जानकारी आज मिल जाएगी आपको, मैं सारा बुक प्रीव्यू वगैरह सब दिखा दूँगा आज मैं। पहले अभी तक के सिर्फ इस डिविडेंड में किसी को दिक्कत है, किसी को डिविडेंड में प्रॉब्लम है अभी तक? <clears throat> हाँ, परसेंटेज में बोला तो सारी चीजें देखेंगे क्वेश्चन में। परसेंटेज में बोला तो हमेशा शेयर कैपिटल, अभी मैं तो बता रहा हूँ अकाउंटिंग एस्पेक्ट तो मैंने बात ही नहीं किया है अभी, तो सिर्फ और सिर्फ थियोरेटिकल एस्पेक्ट में हमने बात किया है। चलिए सर अब आ जाते हैं हम अकाउंटिंग एस्पेक्ट की तरफ। डिविडेंड सर आ जाइए अकाउंटिंग एस्पेक्ट में। सर डिविडेंड दो तरीके से बोला जा सकता है, और दो तरीके से बोले तो सर दो तरीके का भी हो सकता है। एक हो सकता है इंटरिम, एक हो सकता है हमारा फाइनल। अब बताइए इंटरिम डिविडेंड जो है वो बैलेंस शीट बनने के बाद होता है या बैलेंस शीट बनने से पहले होता है? बताइए, इंटरिम डिविडेंड बैलेंस शीट बनने के बाद होता है या बैलेंस शीट बनने से पहले होता है? बैलेंस शीट बनने से, तो बैलेंस शीट बनने से पहले अगर चीजें हो चुकी है तो डेफिनेटली वो ट्रायल बैलेंस में भी आ गया होगा। तो इंटरिम डिविडेंड ऑलवेज आपको, ऑलवेज, ऑलवेज आपको एक ही जगह देखने को मिलेगा, और वो मिलेगा आपको ट्रायल बैलेंस में मिलेगा। और ट्रायल बैलेंस में अगर आपको गिवन इंटरिम डिविडेंड, तो इसको क्या करना है सर, इसको लेस कर देंगे, लेस फ्रॉम रिजर्व लेस फ्रॉम, और डिटेल लिख देते हैं, less from current year profit in reserve and surplus note. अब समझिएगा, मैंने इसको एक स्टेटमेंट में लिख दिया, ज्यादा टेबुलर फॉर्म में नहीं लेके गया मैं। मैंने कहा अगर आपको इंटरिम डिविडेंड देखने को मिले तो आप इसको माइनस कर दीजिएगा जो कि करंट ईयर का प्रॉफिट होता है, और करंट ईयर का प्रॉफिट जो भी जाता है कहां, रिजर्व एंड सरप्लस में, वहां से जाके माइनस करिएगा। आपने बैलेंस शीट अभी बनाया था और वो अगर मैं आपको बैलेंस शीट थोड़ा सा याद दिलाऊं तो ये देखिए, आपने बैलेंस शीट बनाया था और इसके अंदर रिजर्व एंड सरप्लस आया था, तो इसके अंदर दो पार्ट आया था, एक लास्ट ईयर का प्रॉफिट, एक करंट ईयर का प्रॉफिट। तो जो लास्ट ईयर का प्रॉफिट था ना, यहीं से माइनस कर देते हैं जो भी व्हाटएवर होता है, तो हम माइनस कर देंगे इसमें से, ठीक है। अगली बात सर, अगर फाइनल डिविडेंड हुआ तो, तो फाइनल डिविडेंड तो बताओ क्या हमें ट्रायल बैलेंस के अंदर गिवन होगा? कभी होगा गिवन? सोचो। सिंपल सा जवाब है सर, अगर ट्रायल बैलेंस के अंदर गिवन है तो इसका मतलब बैलेंस शीट बनने से पहले ही आपने डिविडेंड डिक्लेयर कर दिया, और ये पॉसिबल नहीं है क्योंकि मालिक से तो पूछना ही पड़ेगा। तो ये ऑलवेज गिवन होगा एडजस्टमेंट में। ये कहां गिवन होगा? एडजस्टमेंट में। मैं यहां लिख भी देता हूं सर, ये ऑलवेज गिवन होगा एडजस्टमेंट में। लेकिन क्वेश्चन में अगर आपको गिवन होता है ट्रायल बैलेंस के अंदर तो आप उसमें कोई नाराजगी नहीं दिखाना, आपको सिंपल जो ये ट्रीटमेंट बताया यही करना है, ठीक है ना। वैसे होता नहीं है नॉर्मली, ये होगा हमेशा कहां पे? एडजस्टमेंट में। ये होगा ऑलवेज एडजस्टमेंट में। सर अगर एडजस्टमेंट में हुआ तो दो एंट्री होंगी फिर तो, फिर तो सर आप दो जगह दिखाओगे इसको। जी हाँ, दो जगह दिखाएंगे। एक तो हम बैलेंस शीट में दिखाएंगे, और सर बैलेंस शीट में कहां दिखाओगे? बैलेंस शीट में दिखाएंगे, लेस कर देंगे फ्रॉम current year surplus. Sir less कर देंगे फ्रॉम करंट ईयर सरप्लस। क्या समझ रहे हैं बात आप? बैलेंस शीट में लेस कर देंगे कहां से, करंट ईयर के सरप्लस में, यानी सेम। दूसरा कहां दिखाओगे सर? दूसरा भी बैलेंस शीट में ही जाएगा, क्योंकि ये डिविडेंड पेड करोगे आप, क्योंकि ये डिविडेंड पेड करोगे, less from cash and cash equivalent, cash and cash equivalent. एक चीज आप हमेशा ध्यान रखिएगा, मैं इस पे स्टार बना रहा हूं, इसका एक और ट्रीटमेंट है, वो ट्रीटमेंट मैं आपको तब तक नहीं बता पाऊंगा जब तक कि एक प्रैक्टिकल एस्पेक्ट ना हो जाए। मैं प्रैक्टिकल एस्पेक्ट की बात कर रहा हूं तो इस सवाल में भी देखिए आपको डिविडेंड देखने को मिलेगा। देखिए एक डिविडेंड देखने को मिला है, कहां मिला है आपको? बैलेंस शीट के अंदर 6 लाख रुपए का, और एक बाहर भी डिविडेंड देखने को मिलेगा कहीं ना कहीं। कहां मिला है डिविडेंड बाहर? देखते हैं, कहीं बोल रहा है ये क्वेश्चन में, कहां कह रहा है, ये रहा, no final dividend declare by the company, यानी इसने बोल दिया कि कंपनी फाइनल डिविडेंड देना ही नहीं चाह रही, तो इसका कोई मतलब ही नहीं रह जाता, सिर्फ और सिर्फ यहां पे दे रखा है तो इसकी एक एंट्री कर देंगे। ऐसे ही एक दो क्वेश्चन और देख लेते हैं चलिए, क्योंकि बिना डिविडेंड की कंपनी कैसे चलेगी। यहां पे भी देखिए क्या इंटरिम डिविडेंड देखने को मिला है, तो सर यहां नहीं है तो यहां पे देखने को मिल जाएगा। क्या कहता है sir, the board of recommended payment of dividend 15% per annum, कहता है कि 15% पर एनम इसने क्या करा, रिकमेंडेशन किया है 15% डिविडेंड। हालांकि मैंने नए वाले 10 ईयर में रिकमेंडेशन की जगह पे फाइनल करवा दिया है, इसको काट के फाइनल करवा दिया है। तो दो the board of director, board ने फाइनल पेमेंट ऑफ डिविडेंड कितना करा है, 15% कर दिया है। अब फाइनल मान लीजिए, तो सर इसके दो एंट्री फाइनल पेमेंट करा है, तो एक तो क्या होगा, रिजर्व एंड सरप्लस में चला जाएगा <coughs> और एक चला जाएगा कैश एंड कैश इक्विवेलेंट से माइनस। इसके और भी एस्पेक्ट है जो कि साथ के साथ करेंगे, लेकिन सर ये परसेंटेज समझ में नहीं आया। सर ये 15% जो निकाला जाएगा ना वो हमेशा शेयर कैपिटल पे निकाला जाएगा। सर शेयर कैपिटल का मतलब जो क्वेश्चन में कैपिटल गिवन होगा उस पे, दैट इज ये रहा, ठीक है ना, ये रहा हमारा। जिन बच्चों को नहीं दिख रहा मैं इधर कर देता हूं, अगली क्लास में इसको सही से टाइप करा लेंगे, ठीक है। यानी आपको डिविडेंड का जो होगा ना अमाउंट भी दिया जा सकता है और परसेंटेज भी दिया जा सकता है। तो अगर हम अमाउंट की बात करें ना, नोट लिख देता हूं, in case note, in case dividend given in percentage term, then Calculate on paid up capital, paid up capital. चलिए इसके एग्जाम्पल भी हो जाए तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा सर, ज़्यादा हमारे लिए क्लियरिटी आ जाएगी। एग्जाम्पल दे देते हैं, ध्यान दीजिए, एग्जाम्पल सुनिए। मैंने कहा हमारा शेयर कैपिटल एक लाख का है और डिविडेंड ट्वेंटी परसेंट डिसाइडेड है। शेयर कैपिटल एक लाख का है और डिविडेंड कितने परसेंट डिसाइडेड है? ट्वेंटी परसेंट डिसाइडेड है। तो बताइए डिविडेंड अमाउंट क्या होगा, क्योंकि अल्टीमेटली आप रिजर्व एंड सरप्लस में तो अमाउंट माइनस करेंगे ना, परसेंटेज थोड़ी ना माइनस करेंगे। तो यहाँ पे डिविडेंड आएगा, यहाँ पे डिविडेंड आएगा आपको वेरी सिंपल, एक लाख के ऊपर twenty percent, that is twenty thousand rupees. एक और एग्जाम्पल लेते हैं, यहां बच्चे गलती कर देते हैं। मान लो share capital ten rupees each but paid up, थोड़ा आपको घुमाया जाए, शेयर कैपिटल या इक्विटी शेयर कैपिटल दस हजार at the ten rupees each, paid up eight rupees या रुपीस एट मान लो, आठ रुपए का पेमेंट हुआ है और जो डिविडेंड गया है दैट इज टेन परसेंट। आप मुझे बताइए क्या डिविडेंड होगा। अगर आप पूछते हैं सर शेयर कैपिटल कितने का, तो एक लाख का है, दस हजार अगर है तो शेयर कैपिटल कितने का है सर, एक लाख है। अगर आप पूछते हैं सर शेयर कैपिटल होल्डर ने पैसे कितने दिए, तो दैट इज अस्सी हजार ही दिए हैं। तो आपका डिविडेंड किस पे निकलना चाहिए? आप प्रॉफिट किस पे कमाएंगे? जितना बिजनेस में पैसे लगाएंगे उस पे कमाएंगे या फिर जितना सोच रहे हो उस पे कमाएंगे? लगाओगे तो लगाया कितना, अल्टीमेटली देखा जाए तो यहाँ पे फाइनल जो पैसा लगाया गया वो अस्सी हजार ही लगाया गया है, तो इस अस्सी हजार पे ही दस परसेंट निकलेंगे, दैट इज आपका आठ हजार रुपए। समझ में आई बात आपको? यानी आपको अगर शेयर अनकॉल्ड कैपिटल मिलता है या फिर कॉल्स इन एरियर भी होता है इनफैक्ट, तो वो माइनस करके जो पूरा पैसा आपके पास आया है सिर्फ उसके ऊपर ये परसेंटेज कैलकुलेट करना है, ना कि जो दे रखा है टोटल दस से मल्टीप्लाई करके कैलकुलेट करना है। ठीक है, तो सही जवाब आ गया काफी बच्चों का, लगभग सभी का ये आ गया कि आठ हजार इसका आंसर होगा। क्लियर? किसी को कोई दिक्कत नहीं? तो चलिए सर ये डिविडेंड का पॉइंट खत्म हुआ। एडजस्टमेंट नंबर क्या था मैं एक बार लिख देता हूं, नहीं तो आप भी भूल जाओगे जब नोटिंग करोगे तो।
आ, यहाँ से स्टार्ट किया था हमने। Adjustment number one, adjustment number two, adjustment number three, adjustment number चार, एडजस्टमेंट नंबर पाँच। अब आते हैं एडजस्टमेंट नंबर छः, हिडन एडजस्टमेंट। सर ये हिडन एडजस्टमेंट क्या है, इसकी क्या कहानी है? मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले क्या समझाया कि सर एडजस्टमेंट का मतलब होता है जो कि ट्रायल बैलेंस के बाहर गिवन होता है उसे बोलते हैं हम एडजस्टमेंट। लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि ट्रायल बैलेंस के अंदर ही गिवन होता है हमारा एडजस्टमेंट। उस एडजस्टमेंट को ट्रायल बैलेंस के जो बाहर है वो तो दिख रहा है साफ साफ, तो दैट इज सिंपल एडजस्टमेंट। और जो ट्रायल बैलेंस के अंदर है जिसके बारे में बताया भी नहीं जाएगा उसको मैंने नाम दे रखा है हिडन एडजस्टमेंट। सर वो किस तरीके का हो सकता है एक बार मैं उसके बारे में बता देता हूं कैसे हो सकता है, देखने में कैसा लगता होगा ये। तो देखने में सर ऐसा लगता होगा जैसे कि, जैसे कि मैंने लिखा टेन परसेंट बैंक लोन, मैंने यहां बैंक लोन लिख दिया। आप डेबिट क्रेडिट बिल्कुल टिपिकल मत जाइएगा, बस मैंने लिख दिया। ये क्या है हमारा सारा ट्रायल बैलेंस। ट्रायल बैलेंस के अंदर अगर उसके आगे परसेंटेज लग गया दैट इज ये भी एडजस्टमेंट का पार्ट है। एक तो बाहर भी लिखा हो सकता है लेकिन अंदर होगा तो वो भी एडजस्टमेंट। देखो जैसे कि यहां पे डिबेंचर है, इसके आगे क्या लगा हुआ है, ये एडजस्टमेंट है, समझ रहे हो? तो बाहर तो नहीं बताया, लेकिन ऑल्दो बाहर बता दिया हाफ ईयर का डिबेंचर इंटरेस्ट ड्यू है, वो बाहर बता दिया, अलग बात है, लेकिन ये क्या है हमारे लिए एक एडजस्टमेंट है। समझ रहे हो बात को आप? तो हिडन एडजस्टमेंट के केस में आपका क्या हो सकता है सर, हिडन एडजस्टमेंट आपकी दो चीजों पे हो सकती है मेजरली, वैसे तीन चीजों पे होगी। या तो आउटस्टैंडिंग से रिलेटेड होगा, या तो आउटस्टैंडिंग, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस से रिलेटेड, या फिर आउटस्टैंडिंग इनकम से रिलेटेड। काफी बच्चों ने आउटस्टैंडिंग इनकम पहली बार सुना हो, ऐसा हो सकता है। देखिए आउटस्टैंडिंग का मतलब अगर मेरे से पूछेंगे हिंदी शब्द का इसका क्या मतलब है, तो आउटस्टैंडिंग का मतलब बड़ा सीधी सी बात है, बकाया। आउटस्टैंडिंग का मतलब क्या होता है, सिंपल सी बात है, बकाया। अब आउटस्टैंडिंग बकाया, अगर मेरा इनकम बकाया है, अगर आउटस्टैंडिंग मेरा इनकम बकाया है, दैट इज हमारे लिए ये क्या है, एसेट्स। लेकिन अगर आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस बकाया है तो ये हमें देना है, तो क्या है हमारे लिए, लाइबिलिटी। इसी आउटस्टैंडिंग बकाये को हम एक और शब्द के जानते हैं, क्या है दूसरा नाम, इसको हम जानते हैं एक्रूड, एक्रूड इनकम या फिर इंटरेस्ट कह लो, ठीक है, एक्रूड इनकम या फिर इंटरेस्ट कह लो। मैं स्लैश करके इंटरेस्ट भी लगा ही दूं क्योंकि ज्यादा पॉपुलर ये इंटरेस्ट से है, ज्यादा पॉपुलर इंटरेस्ट से है। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस ये हमेशा गिवन होगा, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस किस पे सर, लोन पे या फिर सर डिबेंचर पे या फिर सर प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड पे। या तो प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड पे हो सकता है या लोन पे हो सकता है। एडवांस इनकम पे अभी आएंगे हम, डेटर बेड डेट्स पे भी आएंगे, अभी चिंता मत करो, सारी बातों को डिस्कस करेंगे, चिंता मत करो। अभी तो लंबी क्लास लेंगे थोड़ा सा, बस उसको देखते जाओ। अभी तो सारे एडजस्टमेंट मैं सोच रहा हूं कि आज ही खत्म करूं। तो आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस भी होगा, आउटस्टैंडिंग इनकम भी होगा। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस की बात करें या तो डिबेंचर पे हो सकता है, या फिर आपका बैंक लोन पे हो सकता है, या फिर प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड पे हो सकता है। चलिए सर, अगर हम इसकी बात करें, आपके सामने इसको तीन तरीके से रखते हैं। मान लीजिए एक ट्रायल बैलेंस है, आपके सामने तीन तरीके से समझेंगे हम। मैंने बोला टेन परसेंट डिबेंचर एक लाख, एक तो ये है। दूसरा टेन परसेंट डिबेंचर एक लाख, इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर पाँच हजार या छह हजार। एक और मैंने बोला ट्वेल्व परसेंट डिबेंचर एक सात दो हजार बाईस और ये एक लाख है, इंटरेस्ट इंटरेस्ट तीन हजार। ये तीन जानकारी आपको दी गई है और इस ट्रायल बैलेंस के बाहर कोई भी आपको जानकारी नहीं दिख रही होगी, लेकिन मैं फिर भी कहूँगा ये it is also part of adjustment, ये एडजस्टमेंट का पार्ट है। अगर ऐसी जानकारी हो और ट्रायल बैलेंस के बाहर कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, कोई सूचना नहीं गिवन, तो हम एक अजम्पशन लेते हैं बहुत छोटी सी। सर क्या अजम्पशन लेते हैं कि इसके ऊपर अगर इंटरेस्ट दिया होता, अगर इस दस परसेंट का मतलब है हमें ब्याज देना है, ठीक है, इस दस परसेंट का मतलब है हमें ब्याज देना है, अगर ब्याज दिया होता तो ट्रायल बैलेंस में रिफ्लेक्ट होता। जैसे इस वाले एग्जांपल में दस परसेंट था लेकिन अंदर ट्रायल बैलेंस में इंटरेस्ट भी रिफ्लेक्ट हो रहा है, इसका मतलब इस डिबेंचर पे ब्याज दिया गया है। और यहाँ पे भी देखोगे तो यहाँ पे भी ब्याज दिया गया है, और यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे ब्याज दिया गया। तो सर यहाँ पे जो इंटरेस्ट है वो नहीं दिया गया, इंटरेस्ट को पेड ही नहीं किया, इंटरेस्ट नॉट पेड। तो सर अगर आपने इंटरेस्ट नहीं पेड किया तो एज पर एक्रूअल कॉन्सेप्ट हमें इंटरेस्ट को पेड करना चाहिए। तो सर इंटरेस्ट पेड करेंगे तो दो जगह चला जाएगा हमारा। सर सर अगर हम इंटरेस्ट पेड करेंगे तो दो जगह कहां कहां जाएगा? सिंपल सी बात है, जो आउटस्टैंडिंग का ट्रीटमेंट था, यानी एक चला जाएगा sir statement profit and loss में और एक चला जाएगा बैलेंस शीट में। स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में किधर जाना है, कौन बताएगा स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में? बताओ कहां जाता है? स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में कहां जाता है? फाइनेंस कॉस्ट। एक्सपेंस तो सबको पता है, नई कहानी क्या बताई आपने? जो बच्चे बोल रहे हैं एक्सपेंस में जाएगा, ये तो फिर आंसर नहीं हुआ आपका। कहां जाएगा ये? फाइनेंस कॉस्ट में, ठीक है ना। जो बच्चा एक्सपेंस सोच रहा हो मन में, समझ लो तुक्के वाला बच्चा है, उसे नहीं आ रहा।
बैलेंस शीट में कहां जाएगा? बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड, और लाइबिलिटी में कहां बताओ, लाइबिलिटी में कहां, लाइबिलिटी में कहां, कौन बताएगा? Other current liability, other current liability, ठीक है। यानी अगर ट्रायल बैलेंस में गिवन है दस परसेंट, तो एक तो इसका मतलब है कि हमने इंटरेस्ट पेड ही नहीं किया। अब सर उस इंटरेस्ट को हमें फाइनेंस कॉस्ट में भी दिखाना है और उसे हमें कहां दिखाना है, बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में। लेकिन sir how much interest amount, तो इंटरेस्ट हम कैलकुलेट करेंगे तो इंटरेस्ट इज इक्वल टू एक लाख रुपए के ऊपर दस परसेंट, दैट इज आपका दस हजार रुपए। समझे बात आप, कोई दिक्कत? दूसरे एडजस्टमेंट ऐसा दिया हो सकता है। इसका मतलब है सर आपने एक लाख रुपए का तो था आपका लोन डिबेंचर, लेकिन उस पर आपने डिबेंचर पे इंटरेस्ट भले ही पेड किया है, आपने पेड कर रखा है, लेकिन यहां पे भी पेड का अगर हम कैलकुलेशन करेंगे, सबसे पहले हम अंदाजा लगाएंगे, सबसे पहले ऐसे सिचुएशन में कैलकुलेशन किया जाएगा। तो सर इंटरेस्ट का अगर मैं कैलकुलेशन करूं तो इंटरेस्ट दैट इज एक लाख रुपए पे टेन परसेंट बन रहा है और जो कि निकल के आ रहा है हमारा दस हजार। लेकिन हमने ध्यान से अगर इस क्वेश्चन को पढ़ा और देखा अगर इस सिचुएशन को, तो हमने क्या पाया कि भैया इंटरेस्ट तो दस हजार बन रहा है, लेकिन इसने पेमेंट कितना किया है, मात्र छह हजार रुपए। इसका मतलब यहां पे भी इंटरेस्ट नहीं दिया है इसने, यहां पे भी इंटरेस्ट नहीं दिया है और यहां पे भी इंटरेस्ट नहीं दिया है, लेकिन दोनों में फर्क है। यहां पे पूरा ही इंटरेस्ट नहीं दिया और यहां पे इंटरेस्ट का कुछ पार्ट नहीं दिया, दैट इज आपका चार हजार रुपए नहीं दिया, क्योंकि टोटल दस बन रहा था और इसके अंदर अगर दे रखा है छह हजार, इसका मतलब उसने लिखा हुआ है, तो कितना हो गया हमारा टोटल चार हजार। तो अब एडजस्टमेंट जाएगी, वो एडजस्टमेंट क्या होनी है सर, इसकी सेम एडजस्टमेंट होनी है सर, सेम एडजस्टमेंट होनी है सर, सेम एडजस्टमेंट, हाँ, बट अमाउंट क्या जाएगा चार हजार और यहां भी चार हजार। हाँ, कॉर्पोरेट टैक्स बिल्कुल इनकम टैक्स होगा और कॉर्पोरेट टैक्स की अलग से एडजस्टमेंट की क्लास लगाई जाएगी आपकी, उसकी चिंता मत करिए।
बताइए इसमें कोई दिक्कत? अब तीसरे वाले पार्ट में देखिए, तीसरा वाला पार्ट आपको ऐसे भी गिवन हो सकता है और साथ के साथ तीसरे वाले पार्ट में एक और छोटी सी बातें जानकारी जोड़ी जा सकती है कि डिबेंचर इशू ऑन एक सात दो हजार बाईस, यानी आपको जो डेट है, अब ध्यान से देखिएगा, तीसरे वाले पार्ट की बात कर रहा हूं, ये थोड़ा सा मिक्स मत करिएगा बस आप। तीसरे वाले पार्ट में देखिएगा, कहता है डिबेंचर एक लाख का है और इस तारीख का मतलब है कि इस डिबेंचर को हमने, यानी ये कर्जा जो एक लाख है ये हमने लिया एक सात को और इकतीस मार्च को खत्म हो जाएगा। मतलब सर ये कर्जा हमने पूरे साल तक नहीं चलाया। यहाँ पे आपने धड़ल्ले से सीधा दस परसेंट निकाला, यहाँ पे धड़ल्ले से दस परसेंट निकाला, क्योंकि यहाँ पे एक और एजम्पशन छुपा हुआ था कि ये जो डिबेंचर हमने लिया हुआ है ये डिबेंचर हमने साल के शुरू से ही चल रहा है, ये तो पूरे साल का ब्याज है। लेकिन यहाँ पे क्लियरली क्वेश्चन ने इसमें भी कह दिया, या हो सकता है आपको बाहर कह दे, क्लियरली पता चल रहा है एक सात को लिया गया। तो एक सात का मतलब आपका देखा जाए तो सात का मतलब जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, पूरे नौ महीने तक आपने इसका ब्याज इस्तेमाल किया है। अब नौ महीने तक इस्तेमाल किया है तो सबसे पहले क्या कर लो, कैलकुलेट। सर क्या कैलकुलेट करोगे? इंटरेस्ट। सर इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट करेंगे? एक लाख रुपए पे बारह परसेंट लिखा है मैंने इसलिए यहां पे, into nine by hundred, that is नौ हजार। क्या आया निकल के हमारा? नौ हजार। अब हमने क्या पाया कि भैया हमारा टोटल ब्याज बनता था नौ हजार, जिसमें से सवाल के अंदर ही तीन हजार रुपए का पेमेंट किया हुआ है। तो अब यहां पे भी हमारा यहां एडजस्टमेंट बन जाता है। कितने रुपए का एडजस्टमेंट बनता है हमारा? छह हजार रुपए का। तो सर ट्रीटमेंट क्या करोगे? ट्रीटमेंट एग्जैक्टली सेम होना है, बस अमाउंट चेंज हो जाना है, बस अमाउंट चेंज हो जाना है सर। इस चार हजार की जगह पे क्या आ जाना है आपका? छह हजार। कोई दिक्कत कोई परेशानी बताइए, कोई दिक्कत कोई परेशानी? नाइन बाई ट्वेल्व, मैंने नाइन बाई ट्वेल्व, अच्छा नाइन बाई हंड्रेड कर दिया, नाइन बाई ट्वेल्व। चलिए सर ये भी कर दिया। <clears throat> देखिए एक बार मैं पूरा बता दूं, एक बार विजुअलाइज एक ही जगह कर देते हैं, कोशिश करते हैं। जी हाँ सर, मैंने कहा कि आपको आउटस्टैंडिंग देखो, पहले ही मैंने करवा दिया था, एडजस्टमेंट नंबर आपको याद हो तो दूसरा ही मैंने आउटस्टैंडिंग का बताया है, लेकिन ये भी आउटस्टैंडिंग उसी का ही पार्ट है, बिल्कुल वही ट्रीटमेंट अगर आप यहाँ ध्यान से देखो। फर्क इतना है कि इस आउटस्टैंडिंग, उस वाले आउटस्टैंडिंग के बारे में ट्रायल बैलेंस के बाहर बताया जाएगा, इस वाले आउटस्टैंडिंग के बारे में ट्रायल बैलेंस के बाहर नहीं बताया जाएगा, वो अंदर परसेंटेज गिवन होगा। तो एक एग्जाम्पल ऐसे गिवन हो सकता है, अगर ऐसा ट्रायल बैलेंस गिवन है तो इसका मतलब सर इसके ऊपर ब्याज कितने टाइम का बाकी है, पूरे साल का ही है। और बाकी बोल रहा हूं मैं, आउटस्टैंडिंग बोल रहा हूं, क्योंकि कहीं भी ट्रायल बैलेंस के अंदर इंटरेस्ट गिवन नहीं है। तो सिंपल सी बात है, इंटरेस्ट नॉट पेड है तो हमने स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में एज अ फाइनेंस कॉस्ट के अंदर दिखा दिया और बैलेंस शीट में लाइबिलिटी में दिखा दिया। सर यहाँ कितना अमाउंट आएगा, टोटल यहाँ पे आएगा अमाउंट पूरे दस हजार रुपए। समझ में आया? दूसरे वाले एग्जाम्पल के अंदर सर लोन तो लिया लेकिन उसके ऊपर छह हजार ब्याज भी तो दिया है। अब दूसरी बात आपको सोचना है कि भैया ये लोन पूरे साल इस्तेमाल किया, जब कुछ नहीं बोला तो अजम्पशन है पूरे साल इस्तेमाल किया होगा। हमने पूरे साल के हिसाब से यहाँ पे इंटरेस्ट निकाल दिया और इसको फिर से वही दो जगह ले गए, जबकि छह पहले दे रखा था, चार बन रहा था, दस बन रहा था, तो चार हजार आउटस्टैंडिंग के नाम से चला गया। अगले में देखा जाए तो अगले में सर लोन तो लिया लेकिन पूरे साल नहीं इस्तेमाल किया, तो जितने साल टाइम इस्तेमाल किया तो उसका ब्याज बन रहा था आपका नौ हजार रुपए। सर अगर उतना नौ हजार बन रहा है तो क्या पहले कभी पेमेंट किया है, चेक करो, तो हाँ सर तीन हजार दे रखे, तो, तो छह हजार का हमारा क्या बन गया यहाँ पे एडजस्टमेंट बन गया। चलिए इसी वाले सवाल में देखते हैं जो कि यहाँ पे गिवन था हमारा सवाल। आप बताइए यहां पे डिबेंचर है तीन लाख, अब हमें चेक करना है क्या ये तीन लाख पे अगर तीस लाख है, अ, अगर इस तीस लाख की बात करें, अभी मैं कमेंट इसका हैंड रेज का डाउट नहीं लूंगा, आप जो भी डाउट है यहां पे बताइए। मैं इस तीस लाख रुपए की बात करूं तो दैट इज अगर मुझे बोला जाए ना इंटरेस्ट निकालने को तो तीस लाख इंटू में ट्वेल्व परसेंट तीन साठ का ब्याज आ जाएगा निकल के। अब हमें यह भी चेक करना है कहीं ब्याज तो पेमेंट नहीं कर रखा है मैंने, मैं चेक करता जाऊंगा क्योंकि ब्याज पेमेंट हमेशा डेबिट में मिलेगा, क्रेडिट में मिलेगा नहीं। मिल गया, पहले ही मिल गया, कितना एक अस्सी। इसका मतलब सर तीन साठ था उसमें से एक अस्सी का तो मिल ही चुका है, पेमेंट कर चुके हैं, तो हमारा जो आउटस्टैंडिंग होगा कितना होगा और हम ट्रांजेक्शन कितने की डील करेंगे, अब अकाउंटिंग ट्रीटमेंट कितने की करने वाले हैं, एक लाख अस्सी हजार। तो इसका मतलब सर इस अस्सी हजार को भूल जाएंगे, नहीं इसने तो बस ट्रांसफर करना है और उसको एक हम करेंगे। और हालांकि नीचे यहां पे भी इसने बातें बता दी कि आधे साल का इंटरेस्ट ब्याज ड्यू है, तो वही तो बात आ गई, तीन साठ पूरे साल का था, आधे साल का कितना था एक अस्सी। अगर ये एडजस्टमेंट हमें नहीं भी देता तो हमारे लिए कोई समस्या नहीं था, हम कर सकते थे इसको। समझ में आई बात आपको? चलिए सर एक और अगले पॉइंट में देखते हैं, यहाँ पे कोई डिबेंचर वेंचर है क्या, कुछ नहीं है। चलिए सर इसमें आया ही नहीं डिबेंचर, बाकी आगे जितने भी क्वेश्चंस आते जाएंगे तो फिर हमें और ज्यादा मजा आएगा करने में। अभी तो हम इसका दूसरा एस्पेक्ट कवर कर रहे हैं ना।
सर ऐसा हमारा हो सकता है इन्वेस्टमेंट पे भी। तो इन्वेस्टमेंट सबसे पहले ही मैंने लिख दिया सर इन्वेस्टमेंट जो होता है हमारे लिए क्या होता है, एसेट्स होता है। अगर इन्वेस्टमेंट एसेट्स है तो कैसे ट्रीटमेंट किया जाएगा, तो कैसे ट्रीटमेंट किया जाएगा? सर ट्रीटमेंट बिल्कुल सेम होने वाला है, इसे यहां पे भी तीन तरीके से हो सकता है, लेकिन इतना ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं होता, मैं बड़े सिंपल तरीके से बता देता हूं कहां कहां ट्रीटमेंट होगा। आपको इंटरेस्ट निकालना तो आ ही गया होगा कि इंटरेस्ट कैसे निकालेंगे। अब दो जगह कहां जाएगा, एक तो चला जाएगा स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में और दूसरा चले जाएगा बैलेंस शीट में। Sir statement profit and loss में, yes statement profit and loss में कहां जाएगा, कौन बच्चा बताएगा? ये चला जाएगा हमारा अदर इनकम में। कहां जाएगा? अदर, क्योंकि इन्वेस्टमेंट किया है आपने तो आपको ब्याज मिलेगा। और दूसरा कहां चले जाएगा, आपको ब्याज अभी मिला नहीं है, आपका आ जाएगा ये अदर करंट एसेट में, अदर करंट एसेट्स में। मैं आपके सामने एक एग्जांपल ले रहा हूं, आप मुझे जवाब दीजिएगा, मुझे पता चल जाएगा आपको समझ में आया या फिर नहीं आया। सपोज करिए मैंने आपके सामने एक ट्रायल बैलेंस लिखा है और मैंने लिखा ten percent investment rupees one lakh. ये ट्रायल बैलेंस है। ट्रायल बैलेंस में आपको टेन परसेंट इन्वेस्टमेंट गिवन है वन लाख। इसका मतलब हम क्या समझे, और कुछ भी नहीं गिवन है। क्या ये एडजस्टमेंट है हमारा? इसका मतलब क्या है, आपने कहीं ना कहीं एक लाख रुपए इन्वेस्टमेंट किया है और उस पर आपको दस परसेंट का ब्याज मिलना है। तो क्या आपको कहीं भी दस परसेंट का ब्याज मिलता हुआ दिख रहा है इसमें? इसका मतलब ये टोटली आपको दस परसेंट ब्याज नहीं मिला है। जब आपको नहीं मिला है तो ये बन गया किसका पार्ट, एडजस्टमेंट का। और जैसे ही एडजस्टमेंट का पार्ट बना, दो जगह ले जाओगे, एक तो स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस के अदर इनकम में और दूसरा बैलेंस शीट के अदर करंट लाइबिलिटी में। कितने अमाउंट से लेके जाओगे, एक लाख रुपए के ऊपर दस percent, that is ten thousand rupees. चलिए थोड़ा सा इसमें वेरिएशन कर दें। अगर मैं यहां पे लिख दूं एक दस दो हजार बाईस, अब आपका जवाब क्या सेम होगा या बदल जाएगा? कौन बच्चा बताता है इसका जवाब क्या होगा, कितना इंटरेस्ट कहां जाएगा? आपका आंसर सेम होगा या बदल जाएगा?
अब आपका आंसर डेफिनेटली बदल जाएगा। अब क्या आएगा आपका आंसर यहाँ पे? पाँच हजार, क्योंकि आपने जो इन्वेस्टमेंट किया है दैट इज आपका एक दस को किया है, यानी साल के बीच में किया है। तो दस का मतलब आपका होता है अक्टूबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, सिर्फ छह महीने के लिए आपने क्या करा है, सिर्फ छह महीने के लिए आपने कहीं पैसे लगाए हैं, तो छह महीने का ही ब्याज मिलेगा और वो कितना आएगा आपका पांच हजार, और पांच हजार की ट्रीटमेंट यही होना है। समझ में आई? अगर मैं यहां पे लिख दूं दो हजार, अब क्या करेंगे बताइए, हमारा टोटल ब्याज कितना मिलना चाहिए सर? छह महीने का ब्याज हमें पांच हजार रुपये मिलना चाहिए, जिसमें से हमें कितना मिल चुका है दो हजार। तो अब कितने की एंट्री करोगे? तीन हजार रुपए की अब एंट्री करेंगे, जिसको हम हर जगह क्या करने वाले हैं, रिफ्लेक्ट कर देंगे। बिल्कुल ठीक। निशा का जवाब आ गया, और भी भावेश का जवाब आ गया, सार्थक, सभी ने जब लगभग लगभग राजलक्ष्मी, नंदिनी, गौतम, इराम, सभी ने जवाब दे दिया, बिल्कुल सही। तो क्या मैं मान लूं कि आपको ये वाला कॉन्सेप्ट पूरा समझ में आ गया? इस तरीके का अगर होगा तो आप इसको टेकल कर सकते हो हमारे सवाल के अंदर, ठीक है ना। चाहे आपका इंटरेस्ट लेने वाला पॉइंट बने चाहे देने वाला बने, वो हम कर सकते हैं, ठीक है। अगले एडजस्टमेंट पे चलते हैं। अब हम, ये एडजस्टमेंट नंबर था, कौन सा था ये एडजस्टमेंट नंबर? सिक्स, ये सिक्स है, सिक्स। चलिए sir, adjustment number seven, bad debts. Sir bad debts भी दो चीजों पे हो सकता है सर, बैड डेट्स भी दो चीजों पे हो सकता है। एक गिवन हो सकता है हमें कहां, ट्रायल बैलेंस में, और एक भी गिवन हो सकता है एडजस्टमेंट में। ठीक है सर। अगर हम ट्रायल बैलेंस की बात करें तो आपको पता है ट्रायल बैलेंस में तो सिंगल एंट्री जाना होता है। ट्रायल में बैलेंस में गिवन होगा तो चला जाएगा स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में। सर कहां जाएगा स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में? चला जाएगा अदर एक्सपेंस में। कहां चला जाएगा हमारा? अदर एक्सपेंस में।
लेकिन सर अगर एडजस्टमेंट में गिवन हुआ तो बड़ी सिंपल सी बात है, दो एंट्री। एडजस्टमेंट में गिवन हुआ तो दो एंट्री, एक चला जाएगा स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में और एक चला जाएगा बैलेंस शीट में। Sir statement profit and loss में कहां चला जाएगा? अगेन अदर एक्सपेंस में। और सर बैलेंस शीट में कहां जाएगा सर? ये चला जाएगा हमारा करंट एसेट्स में, और करंट एसेट्स के अंदर जाएगा ट्रेड रिसीवेबल में, और ट्रेड रिसीवेबल के बाद लेस हो जाएगा फ्रॉम डेटर। क्या हो जाएगा? लेस फ्रॉम डेटर। मैं सीधा भी बोल सकता था, मैंने थोड़ा सा आपको हिराकी बता दिया कि भैया ये क्या लाइन रहेगा माइनस प्लस करने का, आपको थोड़ा इजी होगा इससे। समझ में आई बात आपको? ये क्या था हमारा बैड डेट्स। चलिए एक और एडजस्टमेंट देखते हैं, जब हमारा प्रोविजन फॉर बैड डेट्स और हमारा एक और बैड डेट्स मर्ज हो जाता है। कौन सा? प्रोविजन फॉर बैड डेट्स और ये सिंपल वाला बैड डेट्स दोनों मर्ज हो जाए तो क्या करेंगे, ठीक है ना। चलिए आ जाते हैं। ये बहुत सिंपल था जो आपको आता भी था। एडजस्टमेंट नंबर कौन सा है? एट्थ, बैड डेट्स। चलिए और सिंपल करते हैं इसको, चलिए कोई बात नहीं, सिंपल ही करते हैं। जब आपको गिवन हो प्रोविजन फॉर बैड डेट्स, जब गिवन हो आपको प्रोविजन फॉर बैड डेट्स, तो सर इसका क्या, इसका क्या करना है? अगेन कहानी घूम फिर के वहीं आ जाती है कि इसकी दो एंट्री हो सकती है। सर दो एंट्री क्या हो सकता है? या तो हो सकता है ट्रायल बैलेंस में गिवन हो, या हो सकता है आपका एडजस्टमेंट में गिवन हो। सर ट्रायल बैलेंस में गिवन है तो कितनी एंट्री? एक। और इसको करने के दो तरीके हैं, इसको करने के दो तरीके हैं, समझिएगा। मैं एक सिंपल सा तरीका और सिंपल सा मेथड लेके चलूंगा, आपको वही फॉलो करना है। बुक वालों ने क्या कर रखा नहीं कर रखा डजंट मैटर, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसे अदर इनकम में दिखाएंगे। कहां दिखाएंगे सर हम इसे? सर ये इनकम कैसे है, इस सवाल का जवाब थोड़ी देर बाद मिल जाएगा आपको। और एडजस्टमेंट में हुआ तो, एडजस्टमेंट में हुआ तो, तो जाएगा ये एक चला जाएगा स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में और एक चला जाएगा बैलेंस शीट में। Sir statement profit and loss में कहां जाएगा? अदर एक्सपेंस में। हालांकि मैं इसे थोड़ा और डिटेल कर दूं, ये अदर इनकम अगर मैं आपको याद दिलाऊं तो सर अदर इनकम कहाँ होता है? ये स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर होता है, ठीक है। तो ये जाएगा स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस के अदर एक्सपेंस में। ध्यान से देखिएगा, मैं कुछ भी गलत नहीं लिख रहा हूं। एक जगह इनकम में लिखा और एक जगह एक्सपेंस में लिखा है। बैलेंस शीट में क्या होगा? Less from, less from debtor, less from debtor, less from debtor. समझ पा रहे हैं ये बात? यानी सर अगर ट्रायल बैलेंस में हुआ तो वो कहां जाएगा सर? सर हमें लिखना पड़ेगा कितने एडजस्टमेंट हैं। हाँ जी, आपको सारा लिखना पड़ेगा, रिमाइंड भी करना पड़ेगा, नोट्स बनाने होंगे। सर बुक में बैलेंस शीट में non current assets fix assets की सब हेडिंग नहीं दी है, डायरेक्ट नॉन करंट एसेट्स में ही फिक्स एसेट्स। बुक को छोड़िए राकेश, जैसा कर रहे हैं करने दीजिए, सारे नए पैटर्न हो रहे हैं उसकी चिंता मत करिए, हम नए अमेंडमेंट के साथ कर रहे हैं। बुक के अंदर क्या है नहीं है उसको हम बाद में एनालिसिस कर लेंगे, अभी आपको ऐसे ही चलना है और ये सारा आपको सीक्वेंसिंग से नोटिंग करना है, अभी तो और भी एडजस्टमेंट बाकी है। तो अगर प्रोविजन फॉर बैड डेट्स है तो ये जाएगा ट्रायल बैलेंस के इनकम साइड में, आ, trial balance statement profit and loss के इनकम साइड में। लेकिन अगर एडजस्टमेंट में है तो जाएगा एक्सपेंस साइड में। ध्यान दीजिएगा, एक जगह अदर इनकम है और एक जगह अदर एक्सपेंस है। ये मैंने गलती से नहीं लिखा, ये ठीक लिखा हुआ है। और दूसरा कहां जाएगा? लेस फ्रॉम डेटर। दूसरी साइड पुराने वाले की बात करें तो अगर होगा तो पी एंड एल के अदर एक्सपेंस में, और एडजस्टमेंट में हुआ तब भी अदर एक्सपेंस में जाएगा। दोनों को दिमाग में रखिएगा। सर अगर प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स हुआ तो ट्रायल बैलेंस वाला तो इनकम में चला जाता है, लेकिन एडजस्टमेंट वाला एक्सपेंस में होता है। लेकिन अगर बैड डेट्स हुआ तो ट्रायल बैलेंस वाला एक्सपेंस में होता है और एडजस्टमेंट वाला भी कहां होता है सर? एक्सपेंस में ही होता है। इस बात का ध्यान रखिएगा। चलिए सर अब थोड़ा और इंटरेस्टिंग बनाया जाए इसे। एडजस्टमेंट नंबर नौ, एडजस्टमेंट नंबर नौ, bad debts and provision for bad debts. जब आपको दोनों जानकारी एक साथ हो। बहुत बच्चे सवाल पूछते हैं इस पे, उसका सिर्फ एक ही कारण है, स्टार्टिंग में वो ध्यान से नहीं देखते, इसलिए उनको बाद में बाकी बहुत डाउट आता है, और तो कोई दूसरा रीजन नहीं लगता मुझे। इसी में थोड़ा और बढ़ा दिया जाए, एंड डिस्काउंट, एंड डिस्काउंट। भाई जब तक माइक चार्ज है तब तक क्लास चलता रहेगा, चिंता मत करो। सर अब तीन बातों को जोड़ा है, तीनों बातों को समझेंगे हम। पहले कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं, फिर नोटिंग कर लेंगे। चलिए देखिए, मान लेते हैं X Y Z limited company है, ध्यान दीजिएगा, एक कंपनी है जो कि कौन है sir, X Y Z limited एक कंपनी है, ठीक है, और इसने बहुत सारे लोगों को उधार दिया हुआ है, इसने बहुत मल्टीपल लोगों को उधार दिया हुआ है। किस किस को उधार दिया है मैं सारी बातें बता देता हूँ। इसने ए को दिया, मान लेते हैं इसने जो उधार दे रखा है वो ए को दे रखा है, बी को दे रखा है और सी को दे रखा है और डी को दे रखा है। सर कितने रुपए का? इसको दस हजार रुपये, इसको पाँच हजार रुपये, इसको तीन हजार रुपये और इसको सात हजार रुपये, कुछ ऐसे उधार बांटे हुए हैं इसने। ओके, तो सर अगर हम ए की बात करें, बी की बात करें, तो सबसे पहले इतने सारे जो डेटर है, कंपनी इस सभी डेटर को नाम ए बी सी डी है, लेकिन इस सभी को कंपनी जो रिकॉर्ड करेगी वो रिकॉर्ड करेगी सन्ड्री डेटर। सन्ड्री डेटर कितने रुपए का डेटर रिकॉर्ड करेगी? कंपनी बोलेगी दस ए से लेने हैं, पांच बी से लेने हैं, पंद्रह हो गए, और तीन इससे लेने हैं, अठारह हो गए, और सात इससे लेने हैं, तो कितने हो गए? यानी कंपनी के हिसाब से सर पच्चीस हजार का डेटर है।
ठीक है। अब पच्चीस हजार के डेटर में कुछ यहाँ पे ऐसे डेटर भी हो सकते हैं जो कि बेकार डेटर हों, जो कि ऐसे डेटर हों जो कि पैसे ना दे। समझ रहे हो बात? कुछ ऐसे डेटर हो सकते हैं जो कि पैसे ना दे, और कुछ ऐसे डेटर भी हो सकते हैं जिससे हम पैसे ना ले पाए। ना दे और ना ले पाए में दोनों में फर्क है। अगर मान लेते हैं एक डेटर मेरा ये है और ये डेटर अब रहा नहीं दुनिया में, ये चला गया, तो हम इससे पैसे नहीं ले सकते। अब ये डेटर रहा ही नहीं, ये डेटर चला गया, इसकी डेथ हो गई, तो अब हम इससे पैसे नहीं ले सकते। बाकी ये जो बाकी के डेटर हैं, ये हो सकता है इसमें से कुछ ऐसे डेटर होंगे जो पैसा देना ना चाहे। तो जो ये चला गया डेटर हमारा, जो आप ये देख रहे हो कि ये डेटर हमारा चला गया है, तो ये जो डेटर जो चला गया है, इस डेटर को हम क्या नाम देंगे? इस डेटर को हम नाम देंगे सर बेड डेट्स। इस डेटर को बोलेंगे बेड डेट्स। इस डेटर को नाम दोगे आप सर बेड डेट्स। इस डेटर को बोलोगे आप बेड डेट्स। तो सबसे पहले तो बेड डेट्स का मतलब क्या होता है कि वो पैसा कभी भी आपको रिकवर जनरली नहीं होगा, ये मान लेते हैं हम। हो सकता है इसके परिवार वाले दे दे, वो अलग बात है, नहीं होगा रिकवर। अब जैसे ही आपका बेड डेट्स होता है ना, आपके साथ कोई घटना होता है तो आप घबरा जाते हो। तो मान लेते हैं कंपनी के जो अकाउंटेंट था वो घबरा गया, उसने बोला कि अब एक काम किया जाए यार, मुझे जो हमारे बाकी के बचे हुए डेटर है इसमें से हमारे जो बेड डेट्स हो गए ये तीन हजार तो मर ही गए मेरे, और तीन हजार तो चले ही गए, अब बचे बाईस हजार। अब ऐसा हो सकता है कि इस बाईस हजार में से भी कुछ ऐसे पार्ट्स हो सकते हैं जो कि पॉसिबल लगता है कि ना दे। <laughs> सर बाईस हजार में से भी ऐसा लग रहा है कि आपको नहीं देगा? जी हाँ, बाईस हजार में से भी लग रहा है कि हमें कुछ नहीं मिलेगा। वो that is कितना है सर, वो कितना नहीं मिलेगा? तो मैंने कहा कि ऐसा तो कुछ फिक्स नहीं है कि कितना नहीं मिलेगा। हम ये भी नहीं कह सकते कि डी तू नहीं देगा, हम ये भी नहीं कह सकते कि बी तू नहीं देगा, हम ये भी नहीं कह सकते कि ए तू नहीं देगा। तो एक मोटा मोटी फिर कितना नहीं मिलेगा, तो एक परसेंटेज डिसाइड हो जाता है। एक हमारा अकाउंटिंग प्रिंसिपल क्या कहता है, फ्यूचर में होने वाले लॉसेस को अगर लगता है आपका हो सकता है तो उसका एक परसेंटेज अमाउंट निकाल के पहले ही अलग कर लो। तो मैंने सोचा कि मान लिया जाए अगर बहुत ही मेरा नुकसान होगा तो दस परसेंट से ज्यादा का नुकसान नहीं होगा। That is मैंने एक अजम्पशन ले लिया कि दस परसेंट मेरा डूब जाएगा, तो जो कि मेरा बाईस सौ रुपए डूब जाएगा, और अब जो मेरा बचेगा वो बचेगा उन्नीस हजार आठ सौ। उन्नीस हजार आठ सौ जो है उसे मैं नाम दूँगा गुड डेटर का। क्या गुड डेटर समझ पा रहे हैं क्या होता है गुड डेटर? गुड डेटर क्या होता है हमारे, जो कि सभी पैसे हमें देंगे। अगर मैं डिस्काउंट देने की बात करूँ तो डिस्काउंट किसको दिया जाएगा, जो अच्छे डेटर हैं। मैं इसको डिस्काउंट देके क्या करूँगा?
दे सकता हूं क्या मैं इसको डिस्काउंट? जो मर गया उसको क्या डिस्काउंट देना, अब जो पैसे मेरे नहीं दे रहा है उसको क्या डिस्काउंट दूंगा, वो तो वैसे ही लेके भाग रहा है मेरे पैसे डिस्काउंट करके। तो हम डिस्काउंट हमेशा किसको देते हैं, जो कि एकदम गुड डेटर होता है, जो कि अच्छा डेटर होता है, हम उसको क्या देते हैं, डिस्काउंट देते हैं। अब मेरा एक सवाल है, अगर मैं इसी कैलकुलेशन को थोड़ा मैं अपने तरीके से करूं, मैंने मान लिया जाए, मैंने बोला कि मैं आपको डिस्काउंट भी दूंगा और वो मैं दूंगा दस परसेंट, जो कि आएगा हमारा वन नाइनटी एट उन्नीस सौ अस्सी रुपए, तो इसी को डिस्काउंट मिलेगा। इसी कैलकुलेशन को मैं दूसरे अपने तरीके से करूं, मान लेते हैं कि मेरा डेटर क्या था पच्चीस हजार, पहले मैं मान लेता हूं बना लूं प्रोविजन, पहले प्रोविजन बनाया, प्रोविजन का मतलब क्या होता है कि अंदाजा है डूब जाएगा दस परसेंट, that is कितना बना हमारा पच्चीस सौ। बातों को समझिएगा, पच्चीस सौ बनाने का मतलब अब मुझे लगता है कि मेरे पच्चीस हजार रुपए के डेटर हैं, उसमें से दस परसेंट मेरे पैसे नहीं मिलेंगे, यानी इस पच्चीस हजार पे मुझे डाउट हो रहा है, तो आपका डाउट ही गलत है सर, ये तो पहले ही मर गया, इसको हटाओ आप। आप डाउट उसी पे कर सकते हो जो कि जिंदा है, जिससे कि पैसे आपको मिलने की उम्मीद है, जिससे पैसे मिलेंगे, उसी पे डाउट करोगे। पच्चीस हजार पे डाउट करने का मतलब आप इसके ऊपर डाउट कर रहे हो कि शायद इससे पैसे डूब जाए, तो गलत तरीका हो गया। तो यानी सर जो भी डेटर होता है उसमें से पहले प्रोविजन माइनस करने की बात करूं तो नॉट पॉसिबल। सीक्वेंसिंग क्या होना चाहिए, सबसे पहले क्या माइनस होना चाहिए उसमें से, बैड डेट्स के बाद क्या माइनस होना चाहिए, उसके बाद क्या माइनस होना चाहिए। कोई बच्चा बोलेगा सर दस दस परसेंट तो दोनों ही है, कोई भी ऊपर नीचे माइनस कर दो भाई फर्क आ जाएगा ना। यहाँ पे डिस्काउंट देखो ना उन्नीस सौ अस्सी आ रहा है, अगर पहले आपने डिस्काउंट माइनस कर दिया तो कितना आ जाएगा बाईस सौ, तो अलग गलत हो गया वो तो। तो आपको ध्यान रखना है सीक्वेंसिंग क्या होता है हमारा, सबसे पहले डेटर में से माइनस करते हैं बैड डेट्स, बैड डेट्स को माइनस करने के बाद जो वैल्यू बचता है उस पर लगाते हैं प्रोविजन, प्रोविजन को माइनस करने के बाद जो वैल्यू बचता है उस पर लगाते हैं डिस्काउंट। ये समझ में आया कि इसका सीक्वेंसिंग क्या है। अब सर ये जो प्रोविजन है, क्या ये प्रोविजन आपका डूब ही जाएगा? अब आप इस साल की अकाउंटिंग करने जा रहे हो, आप इस साल की अकाउंटिंग कर रहे हो, ठीक है ना, आप इस साल की अकाउंटिंग करने जा रहे हो, कोई बात नहीं, अभी मेरे को समझ में नहीं आया बच्चे ने क्या पूछा है, बाद में देखेंगे उसको ध्यान से। आप अकाउंटिंग कर रहे हो, आप अकाउंटिंग कर रहे हो, आपने क्या लिखा सर, बैड डेट्स, ओके, कितना तीन हजार। आपने लिखा पीएफडी प्रोविजन फॉर डेटर, कितना लिखा आपने बाईस सौ, और आपने डिस्काउंट लिखा, डिस्काउंट कितना लिखा उन्नीस सौ अस्सी, और सब कुछ कर कुरा के आपका नेट प्रॉफिट मान लेते हैं सपोज करो दस हजार आ गया, मान लेते हैं इस साइड में कोई amount X Y Z given है, हो गया। इसका मतलब सर, इसका मतलब सर आप प्रूफ के साथ कह रहे हो कि हमारा प्रॉफिट दस हजार है और दस हजार के अंदर हमारे बाईस सौ रुपए डूब जाएंगे, लेकिन ऐसा सच्चाई नहीं है। जब एक्चुअल हम नेक्स्ट ईयर में गए तो नेक्स्ट ईयर में हमें एक बात पता चली कि जो हम मान रहे थे कि बाईस सौ रुपए डूबेगा, लेकिन उसमें से सिर्फ दो सौ रुपए ही डूबे।
और इस साल का जब हम बनाएंगे अपना स्टेटमेंट, इसका मतलब सर अगर मैं, अगर मैं बात करूं, मान लेते हैं ये 2022 की बात कर रहे हैं, अगर मैं 2022 में खड़ा हूं तो मेरा पी एंड एल 100% ठीक है, लेकिन जैसे ही मैं 2023 में आऊंगा और मुझे ये सच्चाई पता चल जाए तो मैं बोलूंगा 2022 का पी एंड एल गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि सर ये 2200 नहीं डूबे थे, कितने डूबे थे? सिर्फ 200। इसका मतलब पी एंड एल क्या है? जब मैं 22 में खड़ा हूं तो मैं बोलूंगा मेरा पी एंड एल ठीक है क्योंकि एक्चुअल नहीं पता, और जैसे ही 23 में मुझे एक्चुअलिटी पता चल जाएगा मैं बोलूंगा वो पी एंड एल गलत हो गया था सर। क्यों गलत हुआ था भाई ये पी एंड एल? यहां पे आपने 2000 रुपए का एक्स्ट्रा एक्सपेंस दिखा दिया था प्रोविजन का, और ये वाला प्रोविजन जो एक्स्ट्रा दिखा दिया था, अब इस साल 23 में भी क्या उस गलती को सुधार नहीं सकते? बिल्कुल सुधारेंगे 23 में जाके। जब 23 में इस गलती को सुधारेंगे तो उसको हम किसके रिकॉर्ड कर देंगे? इनकम में, पीएफडी एज ए इनकम मान लेते हैं 2000, यानी पीएफडी किसमें मान लिया हमने? इनकम। तो पिछले साल का हमने क्या करा था? प्रॉफिट अपना डाउनग्रेड कर दिया था, और इस साल का अपना प्रॉफिट मैंने अपग्रेड कर दिया उसी से जिस अमाउंट से एरर आ रहा था। तो क्या हमारा पिछले साल की गलती को इस वाले में सुधार लिया गया? डेफिनेटली सुधार दिया गया। तो ये सो एंड कंटिन्यू चलता रहता है आगे तक। इसलिए मैंने कहा था कि जो हमारा पुराने वाला जो ट्रायल बैलेंस के अंदर हमारा प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स होता है वो ओल्ड वाला होता है, जो कि कभी हुआ ही नहीं था, इसलिए उसको इनकम मान के हमें खत्म करना होता है, ठीक है ना। उसे इनकम मान के हम क्या करते हैं? खत्म करते हैं। <coughs> चलिए सर आते हैं आगे इसके ट्रीटमेंट पे, अकाउंटिंग ट्रीटमेंट। हो सकता है ये ट्रायल बैलेंस में गिवन हो। सर अगर ट्रायल बैलेंस में गिवन हुआ तो क्या करेंगे? सर ट्रायल बैलेंस में तो तीनों चीजें गिवन होगी। सर ट्रायल बैलेंस में क्या गिवन होगा? एक ये, और क्या एक ये, और क्या एक ये। यानी सर ट्रायल बैलेंस के अंदर बेड डेट्स भी हो सकता है गिवन। सर ट्रायल बैलेंस में पीएफडी मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स, और ट्रायल बैलेंस में हमारा हो सकता है डिस्काउंट भी। सर अगर ये ट्रायल बैलेंस में गिवन हुआ तो क्या करेंगे इन सभी का? ट्रायल बैलेंस में गिवन हुआ तो ये चला जाएगा स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में। सर ये भी जाएगा स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में, और ये भी जाएगा sir statement profit and loss में, यानी सभी स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगा। जी हाँ।
ये प्रोविजन है हालांकि सर, ये चला जाएगा हमारा अदर एक्सपेंस में, ये चला जाएगा अदर इनकम में सर, ये भी चला जाएगा हमारा अदर इनकम। प्रोविजन है वो, दिया नहीं है। क्वेश्चन एक वैलिड है कि सर डिस्काउंट है तो हमारा इनकम कैसे हुआ? डिस्काउंट तो प्रोविजनिंग है ना, तो हम डेटर को बताएंगे नहीं, क्या पता कोई डेटर बोले कितना पेमेंट देना है, मैंने बोला हजार रुपए, उसने हजार का, हजार का नोट तो है नहीं, दो हजार रुपए, उसने दो हजार का नोट दिया, बोला ठीक है हिसाब बराबर, मैंने ठीक है जी, वो चला गया। क्या उसको डिस्काउंट दिया मैंने? लेकिन उसके नाम का तो मैं सोच के खर्चा मान के बैठा था पहले, तो अब पहले जो खर्चा था वो गलत मान के बैठा था, अब क्या हो जाएगा हमारा इनकम। यानी पुराने वाले जितने भी प्रोविजंस होते हैं वो एक्चुअल हो गया तो कोई बात नहीं, अगर एक्चुअल नहीं हो पाया तो अगले साल उसे इनकम में डिटरमाइन करना पड़ता है। अब अगर सेम बात करें, ये सब कहां हो? एडजस्टमेंट में। सर ये सब बातें कहां लिखी हो? एडजस्टमेंट में। तो एडजस्टमेंट में जब लिखा होगा तो सबसे पहले मैंने लिखा डेटर। अगर एडजस्टमेंट में गिवन हो तो दो जगह जाएंगे। सर एक जाएगा स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में, एक जाएगा बैलेंस शीट में। Sir statement profit and loss में जाएगा, एक बैलेंस शीट में। पहले बैलेंस शीट में कहां जाएगा ये? ये चला जाएगा हमारा ट्रेड रिसीवेबल में। मतलब सर ये ट्रेड रिसीवेबल के हेडिंग में चला जाएगा, मतलब यही है। जैसे कि मैं एग्जांपल भी ले ही लेता हूं, फिर एक और एग्जांपल लेंगे। मैंने बोला डेटर, ये लिखा, ये लिखा, क्या अमाउंट ले लेते हैं स्पेसिफिक। जैसे डेटर दस हजार माइनस सबसे पहले क्या किया जाए, लेस कर देंगे हम बैड डेट्स। बैड डेट्स कितना है, दस परसेंट, दैट इज मैं हजार रुपए ले लिया मैंने, दस परसेंट मत समझना इसको, मैं सौ रुपए ले लेते हैं। बचा कितना? अब माइनस करेंगे हम प्रोविजन, और प्रोविजन कौन सा, डिस्काउंट या डेटर? डेटर। मान लेते हैं दस परसेंट है, दैट इज निन्यानवे सौ, नौ सौ नब्बे। अगर नौ सौ नब्बे हम माइनस कर दें इसमें से, that it's eight nine one zero. अब क्या माइनस करेंगे सर? अब डिस्काउंट मान लेते हैं, डिस्काउंट भी टेन परसेंट है तो एट नाइन वन। अब जो माइनस करेंगे ten percent eight nine one, वो बढ़ जाएगा एट जीरो वन नाइन। अभी जिसको दिख नहीं रहा मैं अभी दिखा देता हूँ। कुछ बच्चे कह रहे हैं कि सर अभी क्लास थोड़ी सी, तो कोई बात नहीं, वो तो चलता रहता है, देखो खा लेंगे खाना फिर। जी हाँ, अब इसकी डबल एंट्री की बात कर रहे हैं सर। डबल एंट्री में स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगा। जी जाएगा, मैंने कब मना किया नहीं जाएगा, जाएगा। एक तो ये चला जाएगा, एक ये भी जाएगा, एक ये भी जाएगा, बिल्कुल जाएगा। ये स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस के अदर एक्सपेंस में सर सारा का सारा उठ के अदर एक्सपेंस में पहुंच जाएगा। मजे की बात देखो कितना जाएगा सर, ये सौ, कितना जाएगा सर नौ सौ, कितना जाएगा सर, ये सब पहुंच जाएगा अदर एक्सपेंस के अंदर। लेकिन यहां ध्यान रखना, जो एडजस्टमेंट वाला है वो तो अदर एक्सपेंस में जाता है, चाहे प्रोविजन हो चाहे बैड डेट्स हो। लेकिन जो ट्रायल बैलेंस वाला है प्रोविजन चला जाता है अदर इनकम के अंदर, बाकी का पार्ट चला जाता है बैड डेट्स हमारा अदर एक्सपेंस के अंदर। ठीक है, एक एग्जाम्पल हो जाए तो ज्यादा बेहतर है इस पे। <clears throat> रिकॉर्डेड क्लास पता नहीं कब आएगी, पहले लाइव तो ले लो। एक एग्जाम्पल लेके बात करते हैं, वैसे अभी टाइम बहुत है, अभी चिंता मत करो, अभी एक बस एग्जाम्पल लेने दो, बस छुट्टी, इसके बाद एक एग्जाम्पल लेने दो।
एग्जाम्पल, मुझे इस हफ्ते में मैं सोच रहा हूं कि आपका फाइनल अकाउंट निपटा दिया जाए। मंडे से मैं नया चैप्टर स्टार्ट करना चाहता चाह रहा हूं मैं आपका इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन, जो मेरा टारगेट है मंडे से। <clears throat> आपके छोटे भाई बहन दोस्त जो भी है, सेकंड सेमेस्टर के अंदर भी corporate account आ गया है, चाहे प्रोग्राम हो चाहे ऑनर्स हो, नया जो सिलेबस आया है उसके अंदर सेकंड सेमेस्टर में ही डाल दिया corporate account को, चाहे प्रोग्राम का बच्चा हो चाहे ऑनर्स का बच्चा हो। तो मंडे से हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, चिंता की बात नहीं है। मेरी कोशिश है कि संडे तक इसको निपटा दिया जाए, इसलिए मैं थोड़ी थोड़ी लंबी क्लास ले रहा हूँ। अगली क्लास भी अगेन सेम ऐसा ही शेड्यूल पे रहने वाला है, लेकिन अभी फर्स्ट डे है, आप बोल रहे हो दो घंटे क्लास हो गई है तो कोई बात नहीं, अब हम देख लेते हैं। एग्जाम्पल, ये आपके सामने एक ट्रायल बैलेंस है। देखिए सर, डेबिट क्रेडिट, जो बच्चे बोल रहे थे ना समझ में नहीं आए, अब इसके बाद तो समझ में आ जाएगा। जिन बच्चों ने बोला सर अब समझ में नहीं आ रहा, उनके लिए एग्जाम्पल, सर डेटर एक लाख, बेड डेट्स दो हजार, प्रोविजन फॉर बेड डेट्स छह सौ, प्रोविजन फॉर डिस्काउंट चार सौ। एडजस्टमेंट क्या कहता है? Number one, make provision on debtor, on debtor ten percent, bad debts दो हजार, provision for discount, provision for discount ten percent. अब देखिए बच्चों का पता सबसे बड़ा कंफ्यूजन और सबसे बड़ी प्रॉब्लम वाली बात क्या रहता है इसमें, बच्चों का सबसे ज्यादा प्रॉब्लम सर ट्रायल बैलेंस में भी प्रोविजन, बाहर भी प्रोविजन, ट्रायल बैलेंस में भी डिस्काउंट, बाहर भी डिस्काउंट, यहाँ भी बैड डेट्स, यहाँ भी बैड डेट्स, सर अमाउंट तो अलग अलग है। भाई बातें भी अलग अलग है, ये अमाउंट अलग नहीं है, बातें भी अलग है। ये हो चुका है और ये भूल चुके हैं, दोनों में फर्क है। तो इसका क्या ट्रीटमेंट होगा वो भी देख लेते हैं। <clears throat> सर क्या ट्रीटमेंट करेंगे इसका? <clears throat> देखिए ध्यान से, एक तो जाएगा बैलेंस शीट में, एक चला जाएगा स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में। अरे एक जाएगा बैलेंस शीट में, एक जाएगा स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में, ठीक है। समझिएगा बहुत आसान है। ये मैं बैलेंस शीट के लिए बना रहा हूं ट्रेड रिसीवेबल, और ये बना रहा हूं मैं अदर इनकम, और ये मैं बना रहा हूं अदर एक्सपेंस, और फिर ये जो भी व्हाटएवर नंबर नोट का हो, ये नोट उठ के चला जाएगा कंसोलिडेट होके कहां पे आपने करा एक क्वेश्चन उस तरीके से। सबसे पहले हम ट्रायल बैलेंस के आइटम को खाली करते हैं। ट्रायल बैलेंस में डेटर है तो सर बैलेंस शीट में आएगा एसेट्स में। ट्रायल बैलेंस में सर डेटर है तो मैंने लिखा सुंदर सुंदर लिखा डेटर, और सर डेटर कितने का है, एक लाख रुपए का। सर ट्रायल बैलेंस में बेड डेट्स है तो मैंने फटाफट से लिखा अदर एक्सपेंस में बेड डेट्स कितने रुपए का, दो हजार रुपए का। ट्रायल बैलेंस वाला कर रहा हूं मैं। ट्रायल बैलेंस में प्रोविजन है तो अब इनकम में आ जाएगा पीएफडी, और ट्रायल बैलेंस में प्रोविजन फॉर डिस्काउंट भी है फोर हंड्रेड। चलिए जी, मैंने अभी एडजस्टमेंट को बिल्कुल भी हाथ नहीं लगाया, एडजस्टमेंट को मैंने बिल्कुल भी नहीं छेड़ा। आप मुझे फटाफट से बताइए, मैंने एडजस्टमेंट को अभी बिल्कुल ना तो छेड़ा है ना ही हाथ लगाया है। आप मुझे जवाब दीजिए, क्या आपको समझ में आ गया है ट्रायल बैलेंस की क्या ट्रीटमेंट करनी है आपने? सिर्फ मैंने ट्रायल बैलेंस के आइटम को इधर उधर किया है।
ये समझ में आ गया? सभी बच्चे बोल रहे हैं बिना सोचे समझे सब आ रहा है समझ में। अब एडजस्टमेंट कर लेते हैं, चलिए चलिए। एडजस्टमेंट में कहता है तीन है, number one, number two, number three. तो इस नंबर के हिसाब से नहीं चलना। रूल क्या बोलता है, सबसे पहले क्या माइनस करो? बैड डेट्स। तो पहले हम माइनस करेंगे bad debts. Bad debts, bad debts देखो कितना है हमारा, दो हजार। अब बचाइए नाइनटी एट। अब जो बैलेंस हमारा बचाइए, अब क्या माइनस करना है हमें? पीएफडी। सर पीएफडी कितने परसेंट? दस परसेंट, दैट इज नाइनटी एट हंड्रेड। अब फिर से बचेगा बैलेंस। सर बैलेंस कितना बचेगा? Double eight two double zero. फिर माइनस करना है डिस्काउंट, डिस्काउंट टेन परसेंट है और ये भी टेन परसेंट है, दैट इज एट एट टू जीरो। ये आ गया सेवन नाइन थ्री एट जीरो। ये ट्रेड पेबल के नोट में चला जाएगा। अब डबल एंट्री, जितने भी हमारे एडजस्टमेंट के पार्ट थे इन सभी का डबल एंट्री कर लिया जाए। सर कहाँ कहाँ जाएगा डबल एंट्री? पहले तो इस बैड डेट्स को बताएँ कहाँ लिखें, एक्सपेंस में। तो पहले से एक बैड डेट्स है सर, एक बार और आएगा, हाँ इसे लिखेंगे further bad debts, further bad debts. ये कौन सा है? न्यू वाला है ये। फर्दर बैड डेट्स कितने रुपए का? आप ये मत समझिएगा इत्तफाकन अमाउंट दोनों जगह सेम आ गया है, आप ये मत समझिएगा, इसको मैं तीन कर देता हूं, फिर तो पूरा उल्टा पुल्टा हो जाएगा। इसको तीन कर दिया जाए, ठीक है। इसके बाद अगला पीएफडी, ये कहां जाएगा? ये भी यहीं जाएगा, provision for bad debts ninety eight hundred. Discount कहां जाएगा? ये भी यहीं जाएगा, डिस्काउंट ऑन डेटर eight eight two zero. अब ये जो टोटल होगा, ये टोटल चला जाएगा हमारा स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस के, जो हमारा अदर एक्सपेंस का पार्ट होगा। ये टोटल चला जाएगा स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस के, जो अदर इनकम का पार्ट है, और ये चला जाएगा बैलेंस शीट के करंट एसेट्स के अंदर, ट्रेड पेबल के अंदर। समझ में आई बात आपको? समझ में आई? समझ में आया? पहले आपको ये समझ में आया सारा? क्विक एक बार रिवीजन कर लेते हैं, चिंता मत करिए।
ये समझ में आया? आ गया ये कि इसके अंदर के आइटम को कैसे ट्रांसफर किया जाएगा। अब हमारा एडजस्टमेंट लगेगा हमेशा डेटर पे ही, पहले माइनस करेंगे बैड डेट्स, फिर माइनस करेंगे प्रोविजन, फिर माइनस करेंगे डिस्काउंट। अभी सीखा, बैड डेट्स को भी अदर एक्सपेंस में ले जाओ, प्रोविजन को भी अदर एक्सपेंस में ले जाओ, डिस्काउंट को भी अदर एक्सपेंस में। लेकिन जो इसके अंदर हमारा बैड डेट्स है वो तो अदर एक्सपेंस में जाएगा, लेकिन प्रोविजन ट्रायल बैलेंस वाला अदर इनकम में चला जाएगा, और दूसरा जो डिस्काउंट है वो भी कहां चला जाएगा, अदर इनकम में चला जाएगा। ठीक है,
जाते हैं अब सर किस पे आ जाते हैं, चलिए हम आ जाते हैं अब नाउ अगले एडजस्टमेंट पे। सर अगला कौन सा एडजस्टमेंट करेंगे? प्रीपेड आउटस्टैंडिंग हो गया। हालांकि मैं क्वेश्चंस के बीच बीच में एडजस्टमेंट कराता रहूं। ये चलिए एक एडजस्टमेंट और देख लेते हैं। एडजस्टमेंट कितने हो गए थे हमारे? नाइन हो गए थे। तो लास्ट क्लास के बाद नाइन कर चुके हैं, अब टेन पे आ जाते हैं। टेन किसका लिखें, किसका लिखें? Adjustment number ten. Sir adjustment number ten में क्या है? चलिए इनकम टैक्स और या फिर कॉर्पोरेट टैक्स, दो बातें हैं ये, मतलब एक ही बात है ये। और इसके अलावा एक बच्चा मेरे से पूछ सकता है सर कॉर्पोरेट डिविडेंड टैक्स। मैं आप सबको बताना चाहूंगा कि कॉर्पोरेट डिविडेंड टैक्स पहले लगा करता था हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने, जो हमारा एफएम है, और निर्मला सीतारमन, इन्होंने कर दिया, जिसको शॉर्ट फॉर्म में सीडीटी बोलते हैं हम, इसे बोल दिया गया अब नहीं लगा करेगा। तो जब उन्होंने मना ही कर दिया कि अब कॉर्पोरेट डिविडेंड टैक्स होगा ही नहीं, तो ये वाला हमारा सिलेबस का पार्ट अब नहीं है। तो कोई बच्चा जैसे बोलता है कि सर इसका क्या करना है, तो मैं बोलूंगा सिलेबस का पार्ट क्या अब ये एग्जिस्ट ही नहीं करता ये प्रोविजन, तो इसको देखने की भी जरूरत नहीं है। पहले डिविडेंड पे लगाया जाता था। हाँ, जिनके पास पुराने टेन इयर्स वगैरह होंगे उसमें सवाल में देखने को मिलेगा, तो मैं आप सभी बच्चों को कहूंगा इग्नोर कर दीजिएगा उसको, ठीक है, जिसने पुराने ले रखे हैं। पहले बता देता हूं ताकि आपको थोड़ी क्लियरिटी बनी रहे। चलिए सर अब आते हैं हम इनकम टैक्स या कॉर्पोरेट टैक्स, ये दोनों फर्क है। इन, नहीं, इनकम टैक्स और कॉर्पोरेट टैक्स और corporate dividend tax. Corporate tax को इनकम टैक्स कहते हैं। सर ऐसा क्यों? पता है क्या, जो कंपनी वगैरह होती है ना, बड़ी बड़ी कंपनी, जैसे कोई बाहर से कंपनी आती है काम करने के लिए, बाहर से का क्या मतलब, मतलब फॉरेन वाली कंपनी इंडिया में काम करते हैं तो उसको एक हम क्या नाम दे देते हैं, एम एन सी दे देते हैं, मल्टीनेशनल कंपनी का नाम दे देते हैं, है ना, ऐसा नया मॉडर्न नेम। ऐसे ही जो हम लोग टैक्स भरते हैं इनकम टैक्स, और जो कंपनी होती है ना, सारी कंपनी को हम कॉर्पोरेट बोलते हैं एक तरीके से। कंपनी को क्या बोलते हैं हम, कॉर्पोरेट। तो अब कंपनी जो टैक्स भर रही है तो उसका नाम एक कॉर्पोरेट टैक्स रख दिया गया एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट में। वैसे इनकम टैक्स ही है वो, बस लोगों की नजरिया चेंज है इसमें। तो सर अगर आपको इनकम टैक्स या कॉर्पोरेट टैक्स दे रखा होगा, सर कहां दे रखा होगा, इट इज गिवन, दो जगह आपको गिवन हो सकता है, और साथ के साथ इतना ही नहीं, यहां प्रोविजन फॉर टैक्स भी बोला जा सकता है, यहां पे प्रोविजन फॉर टैक्स भी बोला जा सकता है, प्रोविजन फॉर टैक्स भी बोला जा सकता है सर। तो सर दो जगह गिवन होगी ये फिर से सर, या हो सकता है ट्रायल बैलेंस में गिवन हो, या सर गिवन होगा एडजस्टमेंट में। और मैं बताऊं आपको, ये 99% मान लो एडजस्टमेंट में ही होगा, 99% एडजस्टमेंट में होगा। ट्रायल बैलेंस में गिवन होगा तो ये चला जाएगा शॉर्ट टर्म। हाँ सर फिर मैं पूरी लाइन ही लिख दूं ना, ये चला जाएगा बैलेंस शीट के, और बैलेंस शीट के किस साइड में, लाइबिलिटी साइड में, और लाइबिलिटी साइड में कहा, short term provision, short term provision. मगर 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 अगर एडजस्टमेंट में हुआ तो सर दो जगह जाएंगी। सर दो जगह कहाँ जाएगी, एक तो चला जाएगा बैलेंस शीट में, यानी सर कहने का मतलब है सबसे पहले एक तो हो जाएगा हमारा स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में, और ये लेस हो जाएगा फ्रॉम प्रॉफिट बिफोर टैक्स, जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स वाला हिस्सा है वहाँ से ये क्या हो जाएगा सर, वहाँ पे लेस हो जाएगा। दूसरी एंट्री सर, दूसरी एंट्री चला जाएगा सेम, यानी लाइबिलिटी साइड में जो यहाँ लिखा है, ठीक है ना, जो लाइबिलिटी साइड चला जाएगा। तो प्रोविजन फॉर टैक्स या फिर कॉर्पोरेट टैक्स या फिर इनकम टैक्स, ऐसे सिचुएशन में ट्रायल बैलेंस वाला शॉर्ट टर्म प्रोविजन का पार्ट होगा, एडजस्टमेंट में होगा तो पहले जो प्रॉफिट निकालते हैं ना, मैं दिखा देता हूँ सर प्रॉफिट कहाँ निकालते हैं, आ जाइए भाई, आपको फॉर्मेट कराया था ना मैंने, तो उस फॉर्मेट के अंदर मैंने बताया था। तो ये देखिए जो ये वाला प्रॉफिट आएगा ना, ये वाला प्रॉफिट इसमें से माइनस कर रखा है इनकम टैक्स, वे वही इनकम टैक्स है हम जिसकी अभी बात कर रहे हैं। तो ये इनकम टैक्स एक यहाँ से हो गया, कहाँ प्रॉफिट बिफोर टैक्स और उसमें से माइनस हो गया, तो एक तो यहाँ चला गया और दूसरा चला जाता है बैलेंस शीट में, और बैलेंस शीट के नोट भी आपने किए हैं तो उसमें भी दो राय नहीं है। देखिए यहाँ पे आपका शॉर्ट टर्म प्रोविजन यहाँ पे आ गया प्रोविजन फॉर टैक्स। यहाँ पे ना डिविडेंड मैंने लिख रखा है ऑल दो, लेकिन आता नहीं है डिविडेंड, मैंने पता नहीं क्यों लिख दिया, चलिए देखेंगे बाद में, इसको देख लेंगे। चलिए अब मेरा मानना है कि एडजस्टमेंट के ना पेजेस छोड़ देने हैं आपने, ठीक है, एडजस्टमेंट के पेजेस छोड़ देने हैं। मतलब सर पेजेस छोड़ने का मतलब क्या है कि हमने देखो दस एडजस्टमेंट किया है, एग्जाम के टाइम पे इस चैप्टर के अंदर दो ही बातें आपको पता होनी चाहिए, पंद्रह नंबर पक्के। नंबर वन आपको एडजस्टमेंट का ट्रीटमेंट पता होना चाहिए, नंबर दो आपको पूरे बैलेंस शीट और स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस का पूरा फॉर्मेट अच्छे से पता होना चाहिए कि क्या आइटम कहाँ जाएगा। और इसके अंदर मेरा मानना है कि आपके एग्जाम में सिर्फ statement of profit and loss भी बनाने को आ सकता है, जैसे कि पिछली बार आया था सिर्फ स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस बनाना और उसके अंदर भी नोट नंबर टू बनाना, ठीक है। इलेवन, इलेवन एडजस्टमेंट प्री ली एक्सपेंस कह लो या फिर अंडरराइटर कमीशन भी हो सकता है। सर इसका क्या ट्रीटमेंट होता है, पहले तो ये समझ लेते हैं होता क्या है।
समझ लो। देखो होता क्या है नॉर्मली कोई भी जो है ना कंपनी, जो जैसे मान लो एक्स वाई जेड लिमिटेड एक कंपनी बनाना है, तो ये लिमिटेड शब्द ना अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत महत्व है इस लिमिटेड का। तो अगर आपको ना एक्स वाई जेड लिमिटेड बनाना है ना, तो लिमिटेड लगाने के लिए पहले कुछ काम करना होगा। सर इस लिमिटेड शब्द को लगाने के लिए पहले आपको डॉक्यूमेंट तैयार करना होगा। सर डॉक्यूमेंट का मतलब जो इसे हम एम ओ ए कहते हैं और ए ओ ए कहते हैं। अभी आपकी कंपनी बनी नहीं है, लेकिन फिर भी आपने क्या करा, ये डॉक्यूमेंट तैयार कर लिया। इस डॉक्यूमेंट तैयार करने के बाद इसको आपको साइन करवाना होगा सीए से। सीए से डॉक्यूमेंट तैयार हो गया, सीए से साइन हो गया। इसके बाद फिर आपको ये डॉक्यूमेंट जाकर डिपॉजिट करना है। जो डॉक्यूमेंट साइन करवा लिया, अगला स्टेप होता है आपको डिपॉजिट करना है। तो देखो अभी आपको कंपनी के आगे ना लिमिटेड लगाने की अथॉरिटी नहीं है, नहीं लगा सकते लिमिटेड, क्योंकि अभी तो आपने डॉक्यूमेंट दिया ही है, अभी तो आपने साइन ही कराया है। फिर अब ये जहाँ डिपॉजिट कराया है वो पढ़ेंगे, उसके बाद आपको नोटिफिकेशन देंगे, आपको नोटिस भेजेंगे कि आपका अप्रूव्ड हो गया। और मान लो ये जो डॉक्यूमेंट देने वाला काम और मेरे दिमाग में आइडिया आया वो 1 जनवरी 2023 से आया, ठीक है ना, मान लो। और फिर मैंने ये डॉक्यूमेंट बनाया 5 जनवरी 2023 तक बना लिया मैंने, ठीक है। उसके बाद सीए से साइन करवाए, तो बहुत बिजी इंसान है भाई ये तो, तो यहाँ पे मैंने 20/2/2023 तक साइन कर दिया इन्होंने। जमा करवाने गया मैं 25/2/2023 तक। उसके बाद फिर अप्रूवल जो वहाँ से आया सरकार से वो आ गया, मान लेते हैं 1/4/2023 में। तो जब अप्रूवल आएगा तभी तो मैं नाम के आगे कुछ लगा पाऊँगा। तो जैसे अप्रूवल आया ना, फिर मैंने लगा दिया लिमिटेड। अगर अप्रूवल से पहले लिमिटेड आपने लगा दिया ना तो आपके ऊपर इतने फाइन, इतने पेनल्टी लगाया जाएगा कि आप समझ नहीं सकते उसको, जो कि आपने कंपनी लॉ में पेनल्टी चैप्टर में पढ़ा भी हो शायद। तो ये सारा प्रोसीजर होता है। अब देखो क्या हमारा सीए जो है, डॉक्यूमेंट जो बना, फोटोकॉपी वाले ने बनाया, क्या ये फ्री में काम करेगा? नहीं, ये भी पैसा लेगा। मान लेते हैं यहाँ पे पैसा लगा पाँच सौ रुपए, जो सीए ने साइन किया ये भी फ्री में करेगा? नहीं, इसने मान लेते हैं लिए पचास हजार। जो डिपॉजिट कराने गए तो पैदल थोड़ी गए, पेट्रोल वगैरह यहाँ पाँच सौ रुपए। तो यहाँ से यहाँ तक का खर्चा ना हो गया इक्यावन हजार। लेकिन यहाँ तक के स्टेजेस में देखो, हमारा जो कंपनी का नामकरण हुआ वो एक अप्रैल में हुआ। एक अप्रैल से पहले कुछ खर्चे हम कर चुके हैं जब हमारा कंपनी था ही नहीं, तो इस खर्चे को बोलते हैं प्रीलिमिनरी एक्सपेंस।
यानी ऐसे इस प्रकार के खर्चे जिस खर्चे को हमने कंपनी बनाने से पहले ही कर लिया हो, उस खर्चे को क्या नाम देते हैं हम? प्रिलिमिनरी एक्सपेंस। और ये खर्चे मैंने तो एग्जांपल लिया, बहुत ह्यूज एक्सपेंस होता है सर, ये बहुत ज्यादा एक्सपेंस होता है ये, क्योंकि एडवर्टीजमेंट वगैरह, पब्लिसिटी वगैरह बहुत कुछ करना होता है। तो गवर्नमेंट कहता है कि भैया अभी तुम्हारी कंपनी बनी है, एक अप्रैल को आप एकदम खाली खाली सा एक अप्रैल वाले साल में, पहले साल में बताओ कंपनी बनाओगे तो क्या पहले साल में प्रॉफिट आ जाएगा? नहीं आता। तो पहले साल में आपका वैसे ही मरा हुआ कंपनी है और उसके अंदर ये बहुत बड़ा एक खर्चा डाल दो यहाँ पे, तो ऐसे सिचुएशन में आपकी कंपनी और मर जाएगी, आपको कहीं से बेनिफिट ही नहीं मिलेगा, कोई लोन नहीं देगा, कोई आपकी कंपनी को ध्यान नहीं देगा। तो गवर्नमेंट ने कहा कि इस खर्चे को, जो कि आपका खर्चा हुआ है ना, लेट्स सपोज के जो इक्यावन हजार रुपए खर्चा हुआ है, इसको एक बार में अपने स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में ना दिखा के इसे पाँच बार में दिखा दो, कह दिया जैसे, इसे दो बार में दिखा दो, तीन बार में, और आपको लगता है एक बार दिखाना तो दिखा दो, बाकी अपने इसको बांट के चलो। तो अगर मैं इसे पाँच बार में दिखाता हूँ तो डेफिनेटली यहाँ पे दस हजार दो सौ रुपए का खर्चा आएगा पहले साल में। तो मेरे पी एंड एल में जितना कम खर्चा उतना प्रॉफिट बढ़ के आएगा, और प्रॉफिट बढ़ के आने का मतलब बिजनेस ठीक चल रहा है हमारा, है ना। तो इसलिए हम इसको प्रिलिमिनरी एक्सपेंस को एक साथ ना दिखा के बाद में दिखाएँगे। अब कौन बच्चा बताएगा कि दस हजार मैंने दो हजार तेईस और चौबीस के अंदर तो मैंने दस हजार दो सौ दिखा दिया, अभी भी बच गए हैं। कितने बच गए हैं सर? चालीस हजार आठ सौ रुपए अभी भी बचे हुए हैं। इसको मैं कहाँ दिखाऊँगा और कब दिखाऊँगा, कौन जवाब देगा? क्या ये खर्चा नहीं है मेरा? है खर्चा। अच्छा, तो क्या इसे हम दिखाएँगे नहीं दिखाएँगे? सर बिल्कुल इस खर्चे को दिखाएँगे, लेकिन हम अगले साल भी नहीं दिखाएँगे, फिर दस हजार दो सौ अगले साल दिखाएँगे, फिर दस हजार दो सौ, ऐसे धीरे धीरे करके दिखाएँगे। तो ये जो खर्चा है एक तरीके से मैं बोल सकता हूं कि एडवांस के जैसा फील आ रहा होगा आपको कि एडवांस में कर रखा है खर्चा। इक्यावन हजार चले गए, लेकिन पी एंड एल में दिखाएँगे दस दो सौ और बाकी का आगे हम दिखाएँगे अगले साल में, ठीक है ना, आगे दिखाएँगे हम अगले साल में। तो एक तरीके से एडवांस खर्चा हो गया, एडवांस हो गया तो प्रीपेड हो गया, और प्रीपेड एक साल के लिए है कि चार साल के लिए? अब जवाब दे दो। ये मान लो प्रीपेड एक्सपेंस है, मैं एग्री करता हूं, आपने बोल दिया चलो प्रीपेड एक्सपेंस है, एडवांस एक्सपेंस है, तो ये एक साल का है या तीन साल का या चार साल का बताओ? ये चार साल का है, प्रीपेड एक्सपेंस है, मैंने एडवांस नहीं दिया एमडी, मैंने एडवांस नहीं दिया। नहीं, ये तो देखो ये कितने सालों में दिखाऊँगा, गवर्नमेंट मैंने पाँच से डिवाइड किया है सर, तो ये पाँच सालों में जाएगा ना, ध्यान दो ये पाँच सालों में जाएगा। कैसे जाएगा पाँच सालों में? ये देखो ये रहा हमारा, ये पहला साल, दूसरा साल, तीसरा साल, चौथा साल, पांचवा साल। कैसे कहानी घूमेगी पता है? इक्यावन हजार खर्चा, इसमें से माइनस दस हजार दो सौ बच गए चालीस हजार आठ सौ रुपए, और ये चालीस हजार आठ सौ हमारा पहुँच जाएगा सर कहाँ? सर ये चालीस हजार आठ सौ पहुँच जाएगा अगले साल। अगले साल के पी एंड एल में फिर हम चालीस दो सौ थोड़ी दिखाएँगे, फिर दिखाएँगे दस दो सौ, अब बचा तीस छह सौ। अब तीस छह सौ कहाँ ले जाएँगे सर? तीस छह सौ को ले जाएँगे हम अगले साल। अब तीस छह सौ में से फिर हम कितना माइनस करेंगे? दस दो सौ, क्योंकि इक्वल करेंगे। आप कितना आ गया? बीस चार सौ। सर बीस चार सौ को कहाँ ले जाएँगे आप? सर आप बीस चार सौ को ले जाएँगे आगे, और सो ऑन दस चार सौ कर, कर देंगे। अब अगली बार देखा जाए तो कितना होगा? दस चार सौ और दस सॉरी दस दो सौ, दस दो सौ। अगली बार होगा हमारा, अरे कहाँ चला गया, दस दो सौ, और दस दो सौ को माइनस करने के बाद दस दो सौ, और दस दो सौ कहाँ पहुँच जाएगा यहाँ पे। अब दो हजार पांचवें साल के अंदर हम दस दो हजार देंगे। तो मैं अभी इस फिलहाल इस साल पे हूँ, तो इस साल का ये वाला तो पार्ट हो गया हमारा खर्चा, और जो बाकी ये वाला पार्ट हम लेके आए यहाँ से कैरी करके, ये तो हमारे लिए हो गया एसेट। अब आपको तय करना है कि ये करंट एसेट्स है या लॉन्ग टर्म, और करंट और लॉन्ग टर्म एसेट्स को डिफाइन करने के लिए बड़ा छोटा सा सिंपल सा है कि 12 महीने से ऊपर लॉन्ग टर्म, 12 महीने से कम शॉर्ट टर्म एसेट्स, ठीक है ना। पहले ये देखिए आप, ये समझ में आ रहा है आपको? पहले ये समझ में आ रहा है बताइए। चलिए चलिए चलिए, हाँ ये समझ में आ रहा है ना आपको? तो अगर ये बात समझ में आ गई तो बहुत रूट से आपको पता चल गया कि प्रिलिमिनरी एक्सपेंस जितना इस बार बोला जाए राइट ऑफ करने के लिए, ये जो बोला गया ना कि इसको इस बार दिखा दो, तो that is right of करने के लिए, तो जितना बोला गया ना राइट ऑफ करने के लिए वो तो पी एंड एल का पार्ट हो जाता है स्टेटमेंट, और जितना राइट ऑफ नहीं हो पाया वो चला जाएगा हमारा अदर नॉन करंट एसेट्स, क्योंकि वो लंबे समय के लिए, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे देखूँ, अगर मैं यहाँ पे लूँ, अगर मैं यहाँ पे लूँ तो इसके अंदर अगर प्रिलिमिनरी एक्सपेंस होगा तो दो जगह होगा आपका गिवन, आ, या एडजस्टमेंट की बात करते हैं, एडजस्टमेंट में गिवन हुआ तो आप एक क्या करोगे, स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस, और एक जाएगा सर बैलेंस शीट। पहले आपको लेके जाना है स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में, ठीक है। स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में कहाँ लेके जाओगे, अदर एक्सपेंस में, ध्यान रखना कहाँ लेके जाओगे सर, अदर एक्सपेंस में, अदर एक्सपेंस, अदर एक्सपेंस। जैसे मैं ले लेता हूँ एग्जांपल, अदर एक्सपेंस में कितना है प्रिलिमिनरी एक्सपेंस, इक्यावन लिख दिया। अब इसमें से लेस कर दोगे, इसी एग्जांपल को बेस मान लेना आप, इसी में से लेस कर देंगे सर करंट ईयर का, दैट इज आ गया दस हजार दो सौ। अब बचा कितना हमारा, अब बचा कितना चालीस हजार आठ सौ। अब ये जो चालीस हजार आठ सौ इसे ले जाना है अपने बैलेंस शीट में, इस चालीस हजार आठ सौ को आपने ले जाना है कहां है सर, इस चालीस को ले जाना है इस बैलेंस शीट के अंदर। और बैलेंस शीट में भी कहां ले जाएंगे सर, बैलेंस शीट में भी ले जाएंगे हम other non current asset, other non current assets में ले जाएंगे। समझ रहे हो बात हम? ये लीजिए note, in case of adjustment not given, not given, then all amount show in statement and profit and loss account. ठीक है, show in statement and profit and loss account. जो बच्चे इसको नोट करेंगे बाद में नोट कर लेंगे। चलिए सर, एक बार हम पहले क्वेश्चंस पूरा एक बार ओवरव्यू कर लेते हैं, ठीक है ना। पढ़ने का, क्वेश्चन करने का तरीका क्या होता है, नौ नंबर यहाँ भले ही आपको दिख रहा है, बट आप ऐसा ना सोचे कि ये हमारे टेन ईयर के नौ होगा। कई बार आगे पीछे करते हुए जो टेन ईयर के अंदर प्रिंट होके क्वेश्चन आया होगा वो आगे पीछे हो सकता है। हाँ, एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। सर क्या कहता है ये, कहता है मेघा लिमिटेड है registered with the nominal capital. अब ये नॉमिनल कैपिटल का मतलब पता है क्या है, यह है ऑथराइज कैपिटल, यानी अब शेयर कैपिटल का बनेगा पक्का भाई। द ट्रायल बैलेंस आपको गिवन है, बिल्डिंग मशीनरी स्टॉक, अब यहाँ पे परचेज दे रखा है एडजस्टेड, इस बात को भी ध्यान रखना। तो एडजस्टेड परचेज क्या होता है वो भी देख लेंगे। Salary, director fees other expense का पार्ट होता है, डायरेक्टर फीस जो है अदर एक्सपेंस का पार्ट होता है। रेंट, डेप्रीसिएशन, बेड डेट्स आपको गिवन है। Interest accrued on investment, accrued का मतलब अभी मिला नहीं, तो अदर करंट एसेट्स का पार्ट है ये। इन्वेस्टमेंट आपने इतने शेयर में इतने का किया, इन्वेस्टमेंट शेयर्स में किया है, तो ये नॉन, आप दो जगह लिख सकते हो, जब कुछ ना बोला हो तो नॉन करंट इन्वेस्टमेंट में डाल दो आप। इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर पता है कहां जाएगा, लूज टूल्स किसका पार्ट है ये, इन्वेंट्री का पार्ट है। तो देखो इसमें काफी क्वेश्चंस आ रहे हैं। एडवांस टैक्स हम पहले ही कर चुके हैं, सन्ड्री एक्सपेंस पता है कि अदर एक्सपेंस में डेटर बैंक, ठीक है। सेल्स आउटस्टैंडिंग सैलरी आपको पहले से पता है कि other current liability, provision for doubtful debts, share capital, general reserve, profit, ये यहाँ पे ये प्रोविजन भी आ गया। तो इस प्रोविजन को करने के दो तरीके हैं, या तो मैं क्या करूँ एसेट्स में से माइनस कर दूँ, या फिर मैं क्या करूँ लाइबिलिटी में शो कर दूँ, दोनों बताए थे। डिबेंचर दे रखा है, interest on debenture accrued not unclaimed dividend, सारी बातें, यानी इसमें खूब सारे पॉइंट्स ऐसे हैं जो कि पुराने क्वेश्चंस के कंपैरेटिवली नए पॉइंट्स हैं। कहता है you are required to prepare statement profit and loss account year ended इकतीस March and balance sheet at the date after the taking into consideration of the following additional information. Closing stock दे दिया इसने, ठीक है सर। कहता है closing stock more than opening stock thirty thousand. देख रहे हो एग्जामिनर क्या कह रहा है कि ओपनिंग से तीस हजार ज्यादा है, ये क्लोजिंग स्टॉक नहीं है। ओपनिंग कितने का है सर, ओपनिंग का देखो आपका, और आप देखो यहाँ पे कहता है closing stock is more than thirty thousand ज्यादा है, और यहीं पे देखो आपका ये क्या दे रखा है, यानी सर अगर आपको क्लोजिंग स्टॉक यहां दे दिया जाता है तो आप समझ लो कि आपका ये ट्रेडिंग में नहीं, मतलब कि कहां पे जाएगा मैं अभी बताऊंगा, इस पर चर्चा कर लूंगा, डिस्कस कर लूंगा, ठीक है ना, अभी बताऊंगा तो समझ में नहीं आएगा। प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स भी है, बहुत बढ़िया। मेक इनकम टैक्स बहुत बढ़िया। डेप्रीशिएशन एक्सपेंस इंक्लूड आठ हजार रुपये बिल्डिंग, ये भी अच्छा पॉइंट है। डायरेक्टर रिकमेंडेशन डिविडेंड, अब रिकमेंडेशन को काट के पेड में कर दूंगा, और ये सिलेबस का पार्ट नहीं है, ठीक है ना। मैं दोबारा मिटा देता हूं। तो मैंने मोटा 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 क्या करा, मैंने आइडिया ले लिया क्वेश्चन का कि भैया करना कैसे है, पढ़ना कैसे है, ठीक है। अब फटाफट से मैं यहाँ पे क्या करूँ, नोट्स टू अकाउंट्स बनाना चालू कर देता हूँ। आप भी बना लीजिएगा फटाफट। सबसे पहले point number one, equity, equity and liability. अब जल्दी खत्म होगा, मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूंगा ना। इक्विटी एंड लाइबिलिटी, इसके बाद क्या है sir, first, first share holder, आप भी बनाइए फटाफट फंड। इसके अंदर कुछ पार्ट्स हैं, A share capital, B reserve and surplus. Sir और क्या है, सेकंड पॉइंट भी आएगा, नोन, क्या आएगा सेकंड पॉइंट में, non current liability, non current liability, ठीक है ना। सेकंड पॉइंट आ गया नॉन करंट लाइबिलिटी। इसके अंदर क्या आएगा, डिबेंचर्स आ जाएगा। इसके अंदर क्या आएगा सर, डिबेंचर, यानी ए पार्ट, लॉन्ग टर्म बोरोइंग। इसके बाद क्या आने वाला है सर? थर्ड पॉइंट आ जाएगा सर। थर्ड पॉइंट क्या होगा हमारा? अरे अभी तो लाइबिलिटी चल रहा है ना भाई साहब। करंट लाइबिलिटी, करंट लाइबिलिटी के बाद क्या आएगा इसके अंदर? Point number A trade payable, point number B other, point number C क्या आएगा? शॉर्ट टर्म, और इधर आ जाएगा टोटल। सर इसके बाद आ जाते हैं हम एसेट्स टू पे। एसेट्स, एसेट्स के अंदर पहला पॉइंट आएगा नॉन करंट एसेट्स। इसके बाद इसके अंदर पॉइंट आ जाएगा फिक्स एसेट्स, इसके अंदर पॉइंट आएगा फिक्स एसेट्स। ये ए पार्ट होगा, है ना। पॉइंट वन एक आएगा P P E, point two है क्या इंटेंजिबल एसेट्स? कुछ नहीं था, तो एक ही आ जाएगा। इसके बाद हमारा बी पार्ट आ जाएगा नॉन करंट इन्वेस्टमेंट, ठीक है। चलिए इसको और थोड़ा छोटा कर दें। इसके बाद आ जाते हैं हम किस पे, सेकंड पॉइंट, सेकंड पॉइंट पे आ जाते हैं। सेकंड पॉइंट क्या है? करंट एसेट। और जितने बच्चे आज ज्वाइन हुए हैं उनको स्टार्टिंग से देखना पड़ेगा भाई, आज वाली क्लास में बेनिफिट नहीं मिलेगा। ए पार्ट क्या है हमारा? इन्वेंट्री। बी पार्ट क्या होगा हमारा? ट्रेड। सी पार्ट क्या होगा? कैश एंड कैश। और डी पार्ट क्या होगा हमारा? अदर करंट एसेट्स डालते हैं।
चलिए जिसको नहीं दिख रहा अभी दिखा देते हैं। ऊपर balance sheet as on as वगैरह वो सारी चीज़ें आपने लिखना है जैसे नॉर्मल। हाँ वो ठीक है, नहीं दिख रहा। बैलेंस शीट वाले बस एक ही जगह जाता है। अभी करके दिखाएंगे, देखिए अभी क्वेश्चन आपके सामने, मैं समझ नहीं पाया आपने क्या पूछा था। चलिए पी एंड एल बना ले अगले पेज पे, पी एंड एल बना लेते हैं। पी एंड एल बोले तो statement profit and loss, note amount, पहला पॉइंट रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, दूसरा पॉइंट अदर इनकम, तीसरा पॉइंट टोटल इनकम, चौथा पॉइंट एक्सपेंस। अब इसके अंदर कुछ पार्ट्स आ जाएंगे, क्या आ जाएगा, A point purchase, B point change in inventory, C point employee benefit, D point finance cost, E point depreciation, F point other expense, और ये आ जाएगा पांचवा पॉइंट टोटल एक्सपेंस। ठीक है, टोटल एक्सपेंस के बाद अब हम क्या करेंगे, छठा पॉइंट आएगा प्रॉफिट बिफोर टैक्स, माइनस करेंगे हम टैक्स, और ये सातवां पॉइंट होगा, और फिर आठवां आ जाएगा फाइनली प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। बस फॉर्मेटिंग कर लेते हैं, और आप देखोगे कि फॉर्मेट अगर बना लेते हैं ना हम पहले, तो काम हमारा सिर्फ फिल करना रह जाता है अंदर, fill in the blanks type का।
चलिए एक पेज पे और जाना पड़ेगा क्योंकि क्वेश्चन काफ़ी लेंदी है। हमारा क्वेश्चन आपके सामने। चलिए सर एक एक करके पॉइंट पढ़ते जाएंगे और करते जाएंगे, ठीक है। पहला पॉइंट है बिल्डिंग। सर बिल्डिंग किसका है? प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट। तो property and plant and equipment का एक नोट बना लेते हैं सर, नोट, और यहां बना लिया पीपीई बिल्डिंग। कितने रुपए का बिल्डिंग है बताओ? टेन ईयर सभी के मार्केट में नियर बाय शॉप पे अवेलेबल है, आप जाके ले सकते हैं। कितने? टू नाइन्टी। बिल्डिंग के बाद देखते हैं और क्या है। बिल्डिंग के बाद मशीनरी एक लाख रुपए का, तो ये भी इसी का पार्ट है। और तो थोड़ा नीचे लिखेंगे क्योंकि यहाँ डेप्रीशिएशन है। कितने का? एक लाख का। इस अरे आगे आगे, इसके बाद देखते हैं क्या है। एडजस्टेड परचेज। देखो एडजस्टेड परचेज क्या होता है, जिसके अंदर हमारा परचेज रिटर्न और opening closing stock minus plus होता है। यानी एडजस्टेड परचेज की बात करें ना तो ये होता है हमारा purchase plus opening stock minus closing stock और परचेज रिटर्न वगैरह माइनस होता है। इसको ना मैं अलग से डिस्कशन में ले लूंगा, ठीक है, अभी कंफ्यूज मत हो। एडजस्टेड परचेज को फिलहाल के लिए आपको परचेज मानना है। कितने का है एडजस्टेड परचेज? दो दस का। क्लोजिंग स्टॉक रह गया ना, तो क्लोजिंग स्टॉक बैलेंस शीट का ही पार्ट होता है, इन्वेंट्री में चला जाएगा कितना, लेकिन क्लोजिंग स्टॉक के अंदर और भी पार्ट ऐड होना होगा, इसलिए इसका नोट बनाना पड़ेगा हमें। क्लोजिंग स्टॉक का यहाँ नोट बना लेते हैं, इसमें बहुत सारे नोट बनने वाले हैं। इन्वेंट्री सर बताइए क्या है क्लोजिंग स्टॉक, कितने रुपए, अमाउंट बताइए। नब्बे,
नब्बे हजार।
नब्बे हजार, ठीक है। चलिए सर वहां क्यों नहीं लिखा, लूज टूल्स था। एडजस्टेड परचेज दो दस का है, तो इसके लिए कोई नोट नहीं है, डायरेक्ट लिख देते हैं दो दस, ठीक है। इसके बाद क्या गिवन है, सैलरी। सैलरी किसका पार्ट होता है, एम्प्लॉय बेनिफिट। सैलरी किसका पार्ट होता है, टेन ईयर में कुछ और दे रखा है।
बच्चे कह रहे हैं सर मेरे पास एक उनहत्तर आया है, अदर एक्सपेंस का तुम्हारा क्या? अभी कर लेते हैं, चेक कर लेना ना, और क्यों अलग दे रखा है और क्या इसके दूसरा ऑप्शन है वो भी मैं बता दूंगा, तो मैच हो जाएगा आपका, ठीक है। जो बच्चे कह रहे हैं सर हमने किया है लेकिन कुछ और दे रखा है और तुम्हारा क्या है, तो अभी मैच हो जाएगा, मैं बताता जाऊंगा, इसलिए तो मैं कर रहा हूँ मेहनत, इसलिए तो आपके लिए तो कर रहा हूँ मैं। सैलरी एम्प्लॉय बेनिफिट का नोट बन जाएगा एक, लेकिन सर एम्प्लॉय बेनिफिट का नोट बनाने का तभी फायदा है जब हमारा एक और पार्ट हो, तो यहाँ पे सिर्फ सैलरी है, वेजेस वगैरह तो दिख नहीं रहा, ठीक है ना। और क्या यहाँ पे आउटस्टैंडिंग सैलरी वैलरी कुछ कह रहा है? नहीं कह रहा, तो इसका नोट बनाने का कोई फायदा नहीं है, डायरेक्ट हम लिख देंगे यहाँ पे एम्प्लॉय बेनिफिट में साठ हजार रुपये। चलिए सर, सैलरी के बाद कहता है आपका director fees. Director fees other expense होता है। देखिए दो फीस होते हैं, अब इसे ना आप डायरेक्टर का जो होता है ना सैलरी भी होता है और फीस भी होता है। फीस क्या होता है, जैसे अब होता क्या है एक्चुअल में, जैसे डायरेक्टर किसी भी कंपनी के अंदर अगर अपॉइंट होता है तो उसे हम हर महीने की एक मंथली सैलरी देते हैं। अब जब बोर्ड मीटिंग होता है ना तो डायरेक्टर को हम जब ऑफिस आवर खत्म हो जाता है उसके बाद बुलाते हैं कि भैया बोर्ड मीटिंग है आज रुकना है आपको। तो जो डायरेक्टर एक्स्ट्रा टाइम के लिए रुकता है उस बोर्ड मीटिंग में पार्टिसिपेट करता है, उसके बदले हम उसे एक्स्ट्रा पैसा देते हैं और वो पैसा इंस्टेंट मिल जाता है उनको, ऐसा नहीं कि बाद में मिलेगा, तो वो सैलरी के अलावा मिलता है। तो यह है डायरेक्टर फीस। तो एम्प्लॉय बेनिफिट के पार्ट ना मान के हम इसे अदर एक्सपेंस के अंदर इंक्लूड कर देंगे, ठीक है ना। किसका मान लेंगे हम? अदर एक्सपेंस में। तो एक बढ़िया सा नोट बना लेते हैं अदर एक्सपेंस का, यहीं बनाते हैं नोट अदर एक्सपेंस, ठीक है। क्या लिखना है हमें? डायरेक्टर कितने का था? दस हजार, दस हजार। इसके बाद क्या दे रखा है? इसके बाद दे रखा है रेंट। रेंट भी अदर एक्सपेंस का छब्बीस हजार है और यहाँ पे कोई भी रेंट से रिलेटेड एडजस्टमेंट नहीं है। छब्बीस हजार रुपये रेंट, रेंट छब्बीस हजार। इसके बाद क्या दे रखा है सर? रेंट के बाद देखें डेप्रीशिएशन। ओके सर, इधर भी डेप्रीशिएशन, इधर भी डेप्रीशिएशन, दो दो डेप्रीशिएशन, स्टार बना लो, ठीक है, स्टार बना लिया इस पर। बैड डेट्स, बैड डेट्स हमारा कहाँ जाता है? अदर एक्सपेंस में। कितने का है? छः हजार।
छः हज़ार। बैड डेट्स के बाद और क्या दे रखा है, अदर एक्सपेंस का कुछ लंबा ही जा रहा है, चलो आगे तक जगह छोड़ेंगे इसके लिए। Bad accrued interest on investment, accrued जब शब्द लग जाता है ना तो इसका मतलब होता है मिलना बाकी है। जब एक्रूड शब्द लग गया तो मिलना बाकी है, तो ये अदर करंट एसेट्स का पार्ट होता है। किसका पार्ट होगा हमारा? अदर करंट एसेट्स। अब अदर करंट एसेट्स में हम क्या और भी कुछ है यहाँ पे, तो interest on debenture accrued but not due, और ये तो डिबेंचर की पेमेंट की कह रहे हैं। इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट एक ये भी दे रखा है हमें, अनक्लेम्ड डिविडेंड और एक्सेट्रा। तो हम डाल देते हैं अभी, अगर होगा तो नोट की जरूरत पड़ेगा तो डाल देंगे। दो हज़ार रुपये एक्रूड है तो बड़ी सीधी सी बात है, हम डायरेक्ट लिख देते हैं अदर करंट एसेट्स दो हज़ार। शायद ना यहाँ पे मुझे एक नोट और बनाना पड़ेगा short term loan and advance का, जो बनाया नहीं है, बना लेंगे, एडजस्टमेंट मार लेंगे बाद बना ही देते हैं, इसके पहले आएगा। इस क्वेश्चन में कंफ्यूजन बड़ा है, अब जो बच्चे करके आए होंगे उनको पता लग रहा होगा हाँ सर कंफ्यूजन है। डी पार्ट दे देते हैं हम और इसको एफ दे देते हैं, ठीक है, यहाँ डाल दिया। चलिए अब कहता है इन्वेस्टमेंट किया है आपने इतने रुपए का, तो ये नॉन करंट इन्वेस्टमेंट है, इसके लिए और कोई इन्वेस्टमेंट है नहीं हमारे पास, that's why non current investment में डाल देते हैं सर एक लाख बीस हजार, नॉन करंट इन्वेस्टमेंट एक लाख बीस हजार। Interest on debenture, interest on debenture, debenture के ऊपर इंटरेस्ट दिया है तो फाइनेंस कॉस्ट का पार्ट है ये, तो फाइनेंस कॉस्ट का पार्ट है। तो चलिए अब फाइनेंस कॉस्ट का ना नोट बनाना चाहिए नहीं बनाना चाहिए, मेरे हिसाब से फाइनेंस कॉस्ट का नोट नहीं बनाना चाहिए। क्यों नहीं बना, चलो बना देते हैं, फिर बाद में आप बोलोगे सर क्यों नहीं बनाया, बाद में जब बनेगा ना तो देखना इसमें कुछ आएगा नहीं। यहाँ लिख देते हैं नोट, कितने का है इंटरेस्ट, अट्ठाईस हजार। चलिए जी अट्ठाईस हजार। इसके बाद हम आगे चलें, लूज टूल्स सर इन्वेंट्री का पार्ट है तेईस हजार रुपये, तो लूज टूल्स इन्वेंट्री का पार्ट है तेईस हजार, तो मैंने इन्वेंट्री का बना रखा है, तो लूज टूल्स तेईस हजार, लूज टूल्स और एक और बताया था स्पेयर पार्ट, ये दोनों किसके पार्ट होते हैं हमारे इन्वेंट्री का, ठीक है।
चलिए अगला point, advance tax short term loan and advance में साठ हजार रुपये डाल देते हैं। Short term loan and advance में साठ हजार रुपये डाल देते हैं। ये रहा short term loan and advance साठ हजार। आंसर आपको दे रखा है, आपने कर रखा है, मैं ज़्यादा डिटेल नहीं समझा रहा है। सन्ड्री एक्सपेंस अठारह हजार रुपये, ठीक है सर, अदर सन्ड्री एक्सपेंस अठारह हजार। चलिए, अरे मैं बार बार आगे जा रहा हूँ। डेटर एक पच्चीस, इस पर एडजस्टमेंट है तो नोट बना लेते हैं। डेटर एक पच्चीस, तो एक और नोट बनाया जाएगा। नोट किसका बनाया जाएगा? ट्रेड, और क्या दे रखा है? डेटर। कितने का डेटर? एक लाख पच्चीस हजार, ठीक है। चलिए सर, डेटर के बाद बैंक दे रखा है तो डिविडेंड पेड करेंगे तो एक कैश एंड कैश इक्विवेलेंट का भी नोट बना लिया जाए। एक बना लेते हैं हम note, cash and cash equivalent, और बैंक कितने रुपए का बैंक है? तीस हजार का, ठीक है ना। चलिए सर, इसके बाद दे रखा है सेल्स, पाँच लाख बीस हजार का सेल्स, टिक करते जाएंगे हम तब करेंगे ना। सेल्स पाँच लाख बीस हजार, तो ये आ गया पाँच बीस, कोई इसके साथ कुछ है नहीं। इसके बाद दे रखा है सैलरी आउटस्टैंडिंग। अब बच्चा यहाँ पे कंफ्यूज होगा, मैंने आपको लिखवाया था एडजस्टमेंट में सैलरी आउटस्टैंडिंग अगर गिवन हो ट्रायल बैलेंस में तो कहाँ जाएगा? सिर्फ और सिर्फ एक जगह जाएगा, और एक जगह कहाँ जाएगा? देखो नोट निकाल लो, बताइए भाई कहाँ जाएगा जितने बच्चे हैं। एक लाख बीस अदर करंट लाइबिलिटी में आ गया जवाब, अदर करंट लाइबिलिटी, एक्सपेंस में नहीं, करंट लाइबिलिटी। अब बच्चा ना आउटस्टैंडिंग देखते ही ना सबसे पहले माइंड में क्लिक करता रहे आउटस्टैंडिंग है, दो जगह एंट्री, एक अदर एक्सपेंस में, एम्प्लॉय बेनिफिट में ऐड और वहां, तो ट्रायल बैलेंस के अंदर है ये भी नहीं भूलना चाहिए हमें, है ना। तो सिर्फ कहाँ जाएगा ये? अदर करंट लाइबिलिटी में। तो इसका एक नोट बना लेते हैं अदर करंट लाइबिलिटी का, अदर करंट लाइबिलिटी का। चलो जगह खत्म और आगे चल पड़े हम।
चलिए नोट अदर करंट लाइबिलिटी क्या था हमारा, कितने रुपए का, 2000। अब आ जाते हैं प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स। ये अदर इनकम का पार्ट होता है, हमेशा याद रखना प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स किसका पार्ट होगा, अदर इनकम का। अब अदर इनकम का पार्ट हमने पहले से ही है, अब यहाँ पे अदर इनकम दो है, एक तो ये है और एक इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट, ये भी हमारा इनकम का ही पार्ट है। तो दो बातें आ गई, तो इसका नोट बन जाएगा अदर इनकम का, अदर इनकम का नोट बनेगा। इसमें नोट ज़्यादा बन गए ना, अदर इनकम। इसके अंदर क्या आ रहा था हमारा, provision for, for debtor, amount क्या है 3000, एक दो। अब आ जाते हैं क्या दे रखा है सर, इसके बाद दे रखा है शेयर कैपिटल। अब इसमें ऑथराइज कैपिटल ऊपर कह रहा है, तो इसका भी एक नोट बन जाएगा सर, शेयर कैपिटल का, शेयर कैपिटल का भी नोट बन जाएगा। चलिए sir, share capital note, share capital, यहाँ पे सबसे पहले लिखेंगे ऑथराइज कैपिटल, और ऑथराइज कैपिटल सबसे ऊपर था, इसके बाद आ जाएगा issued and subscribed. Share capital बताइए कितने का था, बस गलत बता रहे हो, ऑथराइज 5 लाख, इतना कम? जी हाँ, 2 लाख है, ऑथराइज 5 लाख 100 रुपए वाला, ठीक है ना। तो 2 लाख और 5 लाख है, 2 लाख और 5 लाख। चलिए सर, ऑथराइज कैपिटल के ब्रैकेट में लिख दोगे 50,000 इंटू में 100, नहीं 5,000 इंटू में 100, 5,000 इंटू में 100, 5,000 इंटू में 100, दैट इज आपका आ गया 5 लाख। और इस 5 लाख की कोई वैल्यू नहीं है, बस टोटलिंग में आता है। अब टोटलिंग जो होगी वो 2 लाख ही जाना है फाइनली, ठीक है सर। अब आ जाते हैं किस पे हम सर, जनरल रिजर्व, ये किसका पार्ट है, रिजर्व एंड सरप्लस, नोट बनेगा, रिजर्व एंड सरप्लस का नोट बन जाता है यहाँ, नोट रिजर्व एंड सरप्लस, यहाँ लिखते हैं जनरल रिजर्व, कितने का है, 40,000। इसके बाद दे रखा है हमें सरप्लस दे रखा है यानी प्रॉफिट दे रखा है पच्चीस हजार ओल्ड वाला, तो ओल्ड वाला जो प्रॉफिट है वो कितना आएगा, यहाँ दे देते हैं last year profit, last year कितने का था, पच्चीस हजार, अंदर लिखेंगे। इसके बाद आ जाते हैं क्या गिवन है हमें, इसके बाद गिवन है हमें क्रेडिटर। अब क्रेडिटर के साथ बिल्स पेबल है या नहीं ये चेक करेंगे। सर नहीं है बिल्स पेबल कहीं भी, तो क्रेडिटर अकेला ही आ जाएगा यहाँ पे, कहाँ, ट्रेड पेबल में। कितने रुपए का है,
Ninety two thousand.
Ninety two thousand. समझ में आ रहा है बात। अब आ गया ये बात मुद्दे की, प्रोविजन और डेप्रिसिएशन, इस पर स्टार बना रहने दो। डिबेंचर, डिबेंचर अकेला है और कुछ नहीं है तो यहाँ पे लिख देंगे फोर्टीन परसेंट डिबेंचर है भाई साहब ये, और कितने का है, दो लाख का। इसके एडजस्टमेंट वगैरह तो देखेंगे अभी, ठीक है। Interest accrued on debenture due but not paid, due कहता है कि interest on debenture accrued but not due, मतलब अब इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर की बात करते हैं। देखो हालाँकि क्वेश्चन में कह दिया है, बाकी आप डिबेंचर पे अगर इंटरेस्ट निकालते भी ना तो दो लाख रुपए कितना था हमारा डिबेंचर, कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया, ये रहा, दो लाख पे चौदह परसेंट कितना बनता है, अट्ठाईस हजार। और पहले से ही आप इंटरेस्ट पेड कर चुके हो, कहाँ पेड किया इंटरेस्ट, इंटरेस्ट पेड है या नहीं है, अट्ठाईस। अब ये कहता है भैया अब अट्ठाईस बन रहा था, अट्ठाईस पेड कर दिया, तो ये क्या है भला, तो कहता है interest on debenture accrued but not due, accrued मतलब देना है लेकिन अभी थोड़े टाइम बाद, तो इसका मतलब सर ये हो गया आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट। कोई और भी इन्वेस्टमेंट में तो नहीं कर रखा डिबेंचर, देख लो आप, हम्म, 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 क्रेडिट में है तो क्रेडिट में ये बन गया हमारा आउटस्टैंडिंग, इसका मतलब, ठीक है ना। तो सर आउटस्टैंडिंग कैसे बना, अट्ठाईस अट्ठाईस चल रहा होगा कोई पुराना हिसाब किताब ऐसे ही कुछ
Sir फिर ये इसमें इंक्लूड नहीं है।
नहीं, इसमें अट्ठाईस में इंक्लूड नहीं है। अगर अट्ठाईस में इंक्लूड होता तो क्यों लिखता है दोनों साइड वो। इसका मतलब ये जाएगा अब लाइबिलिटी में, और वो भी कौन से, अदर करंट लाइबिलिटी में। तो चलिए अदर करंट लाइबिलिटी में आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट, एक्रूड शब्द लगा दिया ना वो, तो एक्रूड का मतलब भी आउटस्टैंडिंग होता है। तो सर अदर करंट लाइबिलिटी कहाँ है, बनाया तो था मैंने, ये रहा आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट, कितने रुपए हैं, चौदह हजार। चलिए बच्चों का हालचाल देख रहे हैं। Other current, other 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 current liability, ठीक है, सभी सही ठीक ठाक जवाब दे रहे हैं अभी।
चलिए अगले पॉइंट पे देखते हैं। अगला पॉइंट क्या है हमारा? इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट पे इंटरेस्ट मिला है, ये मिल चुका है और इधर ये मिलना बाकी था। मिलना अगर बाकी था वो तो अदर करंट एसेट्स में चले गया, ये मिल चुका है तो इनकम है सर, तो इनकम है हमारा इन्वेस्टमेंट पे, तो सीधी सी बात है ये कहाँ आएगा, अदर इनकम का पार्ट माना जाएगा। तो अदर इनकम के लिए हमने बनाया था और ये रहा इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट, कितने रुपए, तो बारह हजार रुपये, ठीक है। और कई बार जैसे आप कंफ्यूज हो जाना तो दिमाग में डेबिट क्रेडिट भी आपने सोचना है कि यार वहाँ पे कह रहा है कि इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर, तो अगर ये फाइनेंस कॉस्ट मानते हो तो डेबिट होना चाहिए क्योंकि खर्चा है, लेकिन वहाँ कहाँ दे रहा है वो, क्रेडिट में दे रहा है, तो इसका मतलब ये खर्चा तो है नहीं और इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर इनकम भी हो नहीं सकता, तो ये क्या माना जाएगा, लाइबिलिटी माना जाएगा, ठीक है ना। तो थोड़ा बहुत जैसे एग्जाम के अंदर ना आप इस तरीके से सोच के कई सवाल ऐसे फंस जाते हैं तो इसको आप सॉल्व कर सकते हो। चलिए सर, अनक्लेम्ड डिविडेंड कौन बताएगा, ये मैंने बता रखा है, अनक्लेम्ड डिविडेंड किसका पार्ट है बताओ, शेयर कैपिटल में जाएगा, रिजर्व एंड सरप्लस में जाएगा या कहीं और जाएगा? अनक्लेम्ड डिविडेंड कौन बताएगा? स्पेशली हाईलाइट किया था भैया, एग्जामिनर पूछता है ये। अनक्लेम्ड डिविडेंड कौन बच्चा बताएगा? अदर करंट लाइबिलिटी, बिल्कुल सही जवाब बच्चों ने दे दिया, अदर करंट लाइबिलिटी। तो ये चीजें ध्यान रखना है, बच्चा डिविडेंड देखेगा दौड़ जाएगा रिजर्व एंड सरप्लस में या दौड़ जाएगा शेयर कैपिटल में, तो गलत हो जाएगा भाई। अदर करंट लाइबिलिटी, देखा कितना इंपॉर्टेंट पॉइंट था। अभी यहाँ पे ना आपको चांस मिलता है गलत भी बोलने का, एग्जाम में नहीं मिलेगा, तो इसलिए आप बहुत अच्छे से तैयारी करिए। बताइए क्या अमाउंट है? पांच हजार रुपये। चलिए ये सारा डन हो चुका है। अब डेप्रीशिएशन पे स्टार लगा रखा है, लगा रहने दीजिए, पांच मिनट अभी सॉल्व हो जाएगा। You are required to compute so and so on, बहुत देखते हैं। अब देखो कहता है क्लोजिंग स्टॉक जो है more than opening inventory. Closing stock जो है वो ओपनिंग स्टॉक से कितना ज्यादा है? तीस हजार ज्यादा है। यही पढ़ लेते हैं, ध्यान देना, मेरे सवाल का जवाब देना।
ध्यान देना, ओपनिंग स्टॉक कितना लिखा मैंने? 6000, क्लोजिंग स्टॉक कितना लिखा? 8000, और मेरा यहाँ पे क्या आया? 2000 किसमें आया? माइनस में। क्या मैं बोल सकता हूं मेरा क्लोजिंग स्टॉक ओपनिंग स्टॉक से 2000 ज्यादा है? मेरे वर्ड, वर्ड को सुनना, क्या मैं बोल सकता हूं मेरा क्लोजिंग स्टॉक ओपनिंग स्टॉक से 2000 ज्यादा है? बोला जा सकता है, क्योंकि ओपनिंग स्टॉक व्हाट एवर जो भी रहा उससे ज्यादा 2000 है। तो अगर मैं बोलता हूं कि मेरा क्लोजिंग स्टॉक ओपनिंग स्टॉक से 2000 ज्यादा है तो आंसर किसमें आ रहा है? माइनस में। और इसी को हम चेंज इन इन्वेंट्री भी बोलते हैं। सोचो चेंज इन इन्वेंट्री क्या होता है? ओपनिंग माइनस में क्लोजिंग। तो जो ये दे रहा है ना आपको, ये चेंज इन इन्वेंट्री दे रहा है, ये आपको चेंज इन स्टॉक दे रहा है डायरेक्टली। समझ रहे हो बात को? ये क्या दे रहा है आपको? चेंज इन स्टॉक। अब यहां से अंदाजा लगाया जाए चेंज इन स्टॉक कितना है, 30, और थर्टी थाउजेंड रुपीज क्या है हमारा ज्यादा। तो ये जो 30, आप ओपनिंग स्टॉक मान लो, ओपनिंग स्टॉक आ गया और क्लोजिंग भी आ गया एक तरीके से अगर ये बोला है तो, तो ये कहाँ चला जाएगा हमारा सर? ये चला जाएगा चेंज इन इन्वेंट्री में, जो कि हम लिखते हैं पी एंड एल के अंदर, और आएगा कितना? 30,000 रुपए। चेंज इन इन्वेंट्री में 30,000। समझ लीजिए इस बात को पहले, क्या समझ में आया ये बात आपको? हाँ जी, दोबारा एक देख लो और एक और एग्जांपल मैंने लिखा यहाँ, सोच के बताना। मैंने लिखा ओपनिंग स्टॉक है जी 5000 और क्लोजिंग स्टॉक है जी 6000। मुझे बताओ मेरा क्लोजिंग स्टॉक कितना ज्यादा है ओपनिंग से? 1000। क्लोजिंग स्टॉक कितना ज्यादा है ओपनिंग से? 1000। अगर क्लोजिंग स्टॉक ओपनिंग से 1000 ज्यादा है तो मुझे चेंज इन स्टॉक बताना जरा कितना होगा। तो माइनस करोगे इसमें से तो 1000 माइनस का, तो मैं बोल सकता हूं कि मेरा क्लोजिंग, जो मेरा क्लोजिंग स्टॉक है मोर देन 1000 है। और जब मैं बोलूं कि मेरा closing stock more than 1000 है तो माइनस वाला अमाउंट बता रहा हूं, है ना। तो सेम कहानी तो यहां पे भी था, यही कह रहा है देखो closing stock more than opening by 30,000, इसका मतलब माइनस वाला बता रहा है ये चेंज इन इन्वेंट्री। तो वही चेंज इन इन्वेंट्री मैंने क्या करा यहाँ पे पुट कर दिया, ये रहा, ठीक है ना, क्लियर। चलिए सर अगले एडजस्टमेंट पे चलते हैं। ये एडजस्टमेंट डन जी, डन डन डन। अगला प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट 4% ऑन डेटर। तो बड़ी सिंपल सी बात है, ट्रेड रिसीवेबल में 4% डेटर और अदर एक्सपेंस में चला जाएगा, क्योंकि प्रोविजन जो ट्रायल में होता है अदर इनकम में जाता है, एडजस्टमेंट में होता है कहाँ चला जाता है? अदर एक्सपेंस में। जो एडजस्टमेंट में होता है वो कहाँ चला जाता है? अदर एक्सपेंस में। याद होना चाहिए आपको, अगर आप अभी भी सोचोगे ना कि अभी कर लें क्योंकि चैप्टर फिनिश होने पे है, तो फिर कोई फायदा नहीं भाई साहब, कोई फायदा नहीं।
सर तीस हजार माइनस में ही होगा। हाँ माइनस में होगा, मैंने यहाँ माइनस नहीं लगाया, बिल्कुल माइनस में होगा। एक बच्चे ने बोला सर तीस हजार तो माइनस में होगा। जी हाँ, आपके बिल्कुल सही क्वेश्चन है। चलिए सर आगे की बात करते हैं, आगे की बात करते हैं। मेक प्रोविजन, प्रोविजन बना लीजिए डेटर पे कितने परसेंट, चार परसेंट, तो डेटर के ऊपर माइनस में पीएफडी प्रोविजन चार परसेंट, कितना आ रहा है एक लाख पच्चीस हजार पे चार परसेंट, मात्र पांच हजार। दूसरा कहाँ चला जाएगा, अदर एक्सपेंस में, तो प्रोविजन ऑन डेटर, मैंने इसके लिए जगह छोड़ा था, आगे कंटिन्यू लेके जा रहा हूँ, ठीक है, दैट इज पांच हजार। क्लियर। चलो जी ये भी हो गया डन। एडजस्टमेंट में जान नहीं है, ये भी हो गया लोड डन, नहीं ये तो बाद में होगा। Depreciation expense include, depreciation expense जो भी था उसके अंदर इंक्लूड है आठ हजार रुपए, बिल्डिंग एंड बारह हजार मशीनरी। कहने का मतलब है भाई साहब जो ये डेप्रीशिएशन दिख रहा है, इस डेप्रीशिएशन की मैं बातें बता दूं, इसके अंदर आठ हजार रुपए किस पे है और बारह हजार किस पे है, मशीनरी। बड़ी सीधी सी बात है। अब ये डेप्रीशिएशन ट्रायल बैलेंस के अंदर है या ट्रायल बैलेंस के बाहर है? अंदर है, बाहर तो बताया डिटेल। अगर मैं यहां बीस हजार लिख रहा हूं, बाहर बोल रहा हूं बीस हजार दस जमा दस है, तो इसका मतलब एडजस्टमेंट थोड़ी ना हो गया वो। एडजस्टमेंट मतलब अंदर था ही नहीं, तो इसका मतलब ये डेप्रीशिएशन कहां है ट्रायल बैलेंस के, बताओ अंदर है। अगर ट्रायल बैलेंस के अंदर है ये, तो इसका मतलब इसकी कितनी एंट्री होगी, कहां जाएगा बताओ? मशीनरी में से माइनस करें या फिर बिल्डिंग में से माइनस करें या फिर डेप्रीशिएशन में दिखाएं? आपके पास एडजस्टमेंट है, खोल लीजिए एडजस्टमेंट। सर प्रोविजन बासठ सौ पचास आएगा, बच्चा बोल रहा है प्रोविजन बासठ सौ पचास आएगा, कैसे आएगा भाई बासठ सौ पचास? चार परसेंट है ना, और डेटर कितना है एक पच्चीस, भाई एक पच्चीस पे चार परसेंट तो यही होता है शायद, मेरे ख्याल पुराना नया जोड़ के बोल रहा होगा वो, पता नहीं भाई आप कैसे बता रहे हो बासठ सौ पचास कहाँ जाएगा। देखो ऋष-, आ, ऋषिता ने कहा है सर एसेट्स में आएगा, एमडी ने कहा है डेप में आएगा, इमरान ने कहा है डेप में आएगा, लक्ष्मी ने कहा है डेप में आएगा, ऋषिता ने कहा है माइनस होगा। तो भाई आप नोट्स निकालिए, ईमानदारी से नोट किया है तो रजिस्टर में कहाँ जाएगा बताओ?
लिखा है ट्रायल में होगा तो कहाँ जाएगा। मैंने ना पता है जो नोट 10-12 भले ही बनाए, मैंने कम बनाए और भी नोट मैं बना के डालूँगा, लेकिन उसके अंदर मैंने सब कुछ डाल दिया है कि एग्जाम में क्वेश्चन ना रुके। अगर आपका क्वेश्चन समझ नहीं आ रहा कहाँ जाएँगे तो जरूर एक बार नोट को पलट के देखिए और वहाँ आपको इसका जवाब मिल जाएगा, ठीक है ना। तो कहाँ जाएगा ये? डेप्रीशिएशन में, एसेट से माइनस नहीं होगा। तो कितना डेप्रीशिएशन है सर? बीस हजार रुपए। सर बीस हजार डेप्रीशिएशन है, बीस हजार। चलिए सर बीस हजार रुपए लिख दिया, टिक टिक। एक समस्या खत्म यहाँ का डेप्रीशिएशन का, यहाँ का डेप्रीशिएशन। अब ये जो प्रोविजन है ये कहाँ पे है बताओ? ट्रायल बैलेंस में। आप ट्रायल बैलेंस में जब होता है तब का भी ट्रीटमेंट बताया, देखो नोट खोल के बताओ मुझे, कौन बताएगा क्या करें। इसके दो बताए थे ट्रीटमेंट, या तो आप एसेट्स में से माइनस कर दीजिए या नॉन करंट लाइबिलिटी के अंदर लॉन्ग टर्म प्रोविजन में दिखा दीजिए। तो मुझे ज्यादा सूटेबल लग रहा है एसेट्स में से माइनस करना, तो मैं एसेट्स में से माइनस कर देता हूँ। मैंने टिक भी करवाया था कि वहाँ एसेट्स में से माइनस करिएगा, तो ऐप बच्चा कह रहा है अदर इनकम में डाल दो सर, एसेट्स में से माइनस करेंगे, एसेट्स में से दो हैं। अब कई बच्चों का आंसर डिफरेंशिएट पता है क्या हो रहा है, अगर लाइबिलिटी में डालूँगा तो ऑब्वियस से बैलेंस शीट का टोटल अलग आएगा। टेन ईयर के अंदर हर बार जब सॉल्यूशन करने बैठते हैं ना तो जो मन में आता है हम फटाफट कर देते हैं, लेकिन जब वीडियो क्लासेस ले रहे हो, क्लास ले रहे हो, तो मैं तो दोनों एस्पेक्ट बताऊँगा ना आपको, ताकि अगर आपका आंसर वहाँ दे रखा हो तो आप कंफ्यूज बिल्कुल भी ना हो। अदर करंट लाइबिलिटी में दिखा दीजिए या फिर वहाँ मत दिखाइए तो एसेट्स में से माइनस कर दीजिए। आंसर फर्क दोनों में आएगा लेकिन हंड्रेड परसेंट ठीक माना जाएगा। तो सर मैं एसेट्स में माइनस करना ज़्यादा प्रायोरिटी दूँगा क्योंकि मेरे को आसान लग रहा है वो काम। करंट लाइबिलिटी में मैंने बनाया ही नहीं पार्ट, अगर बना देता ना तो यहीं कर देता, तो चलो एसेट्स बना दिया था तो माइनस कर देते हैं पीएफडी और माइनस कर देते हैं पीएफडी, प्रोविजन फॉर डेप्रीशिएशन, ठीक है। यहाँ भी पीएफडी लिख देता हूं मैं, लेकिन ये थोड़ा सा बस आप ध्यान रखिएगा, मैं यहाँ का मतलब यहाँ, यहाँ का मतलब यहाँ। बताइए कितने का है? पचास हजार बिल्डिंग से। लेकिन फिर भी जब मैं पेन चला रहा हूं ना तो बच्चों का मन करेगा सर एक बिल्डिंग और भी तो था पीछे, बारह हजार और अठारह हजार, कितने था, आठ हजार और बारह हजार, वो भी माइनस कर दे के नहीं भाई उसकी एक एंट्री होनी थी, हो चुकी, दोबारा मत कर देना यहाँ, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी, फिर परेशान रहोगे पूरे टाइम, ठीक है। मैंने हर किसी को हर किसी के हिसाब से ट्रीटमेंट बताया, तो मेरे हिसाब से अब इसके अंदर कुछ भी नहीं बताया जो मुझे बताना हो, ये बिल्कुल डन हो चुका है, क्लीन, एकदम क्लीन, ठीक है। एडजस्टमेंट भी चलते जाते हैं सर। डेप्रीशिएशन ये सर बेवकूफ बना रहा था बस हमें। डायरेक्टर रिकमेंडेशन को हम खत्म करके हम कर देते हैं डायरेक्टर पेड पच्चीस परसेंट डिविडेंड, तो दो लाख रुपए का शेयर था, पच्चीस परसेंट कितना हो जाएगा पचास हजार, दो जगह एंट्री जाएगा रिजर्व एंड सरप्लस से माइनस और एक कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में, तो दो लाख का पच्चीस परसेंट। अब देखना उसके अंदर मैंने रिकमेंडेशन करा है, पेड किया एक बार नए वाले टेन ईयर में, मैंने वैसे पेड करवा दिया होगा। The director recommended paid पच्चीस percent, it presume that director अच्छा यहाँ पे ये बोल दिया है, चलो रिकमेंडेशन है, रिकमेंडेशन ही रहने दो, मैं एजम्पशन मैंने टेन ईयर में नहीं लिया तो नहीं लिया। अब हम क्या करते हैं, इसका ट्रीटमेंट ही बता देते हैं और आसान है। जब क्वेश्चन में एग्जाम में आ जाए रिकमेंडेशन तो आप तो काट नहीं सकते, जब रिकमेंडेशन है तो इसका मतलब इसकी कोई काम नहीं है, बताया था, ठीक है। लेकिन इसको ना एक जगह नोट में डालना पड़ेगा कि in case of propose dividend या director recommendation dividend not approved, हम तो ये मान रहे हैं रिकमेंडेशन है, अगर आप मान लेते हो अप्रूव्ड है तब तो पैसे दोगे, अगर मान लेते हो नॉट अप्रूव्ड है तो पैसे नहीं दोगे। तो हम एक नोट लिखेंगे बैलेंस शीट के नीचे। सर बैलेंस शीट के नीचे, जी हाँ ये हमारा बैलेंस शीट है, इसे जो बैलेंस शीट के नीचे जो मैं लिखना जा रहा हूं ना, इसको पता है क्या बोला जाता है, इसे बोला जाता है कंटिंजेंट लाइबिलिटी। थोड़ा ऊपर कर देते हैं, नाम सुना होगा। तो as per, as per A S four propose dividend is treated as contingent liability. मैंने लिख दिया है यहाँ पे, ओ, और ओरली मैंने बोल भी दिया कि as per A S four accounting standard four के हिसाब से इसे कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी ट्रीट किया जाएगा। और टेन ईयर के अंदर भी मैंने बाखूबी नोट डाला हुआ है, तो आप वहां पे भी देख सकते हैं नोट मैंने क्या डाला है। तो अब दोनों बातें समझ में आ गई, यार आपका रिकमेंडेशन होगा तो क्या लिखना है और पेड होगा तो कैसे करना है, दोनों बातें चल गई पता चला। सर corporate account की क्लास है, सर ये corporate account की क्लास है, बिल्कुल मुकुल ये तो कॉर्पोरेट की ही क्लास चल रही है आज। चलिए अब ये भी हो गया डन। और लास्ट में टैक्स है, कॉर्पोरेट डिविडेंड टैक्स कट चुका है, नए टेन ईयर में आपको नहीं देखने को मिलेगा ये, है ना, ये कट गया। तो अब नए वाले का और हमारा आंसर एकदम सेम आएगा, क्योंकि कुछ गलती नहीं है। बहुत गंदा लग रहा है, इसे हटा दे, इसको नीट एंड क्लीन कर देते हैं आपके लिए, बाद में आप नोटिंग करते हो ना क्योंकि, तो फिर आपको ये अच्छा नहीं लगेगा। क्या क्या हो गया, हाँ
सिर्फ ना इन्वेस्टमेंट की दिखा रखा है।
बस कोई बात नहीं, हम दिखा देंगे, हमने वहीं दिखाना है। मैंने आपको जब प्रोविज़न फोर बताया था तो बताया था पिछले साल का इनकम मान लो, इस साल ठीक कर लो, या फिर हम नए और पुराने प्रोविज़न को एडजस्टमेंट मानते हैं। तो हम एक स्टेट फॉलो करेंगे, अदर इनकम में दिखाएंगे, बात खत्म भाई। आंसर नेट प्रॉफिट ठीक आएगा, बिल्कुल सही होगा, गलत नहीं होगा, इस बात को आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। तो इस वजह से अदर एक्सपेंस का कुछ बच्चों का दिक्कत आ रहा हो। अब चलिए सर, अब टोटलिंग का काम करें फटाफट, कितनी फुर्ती में टोटल करते हैं आप, मेरे साथ साथ टोटल करिए, देखते हैं कौन बच्चा कितनी तेजी में टोटल करके मुझे बताता है। सर बताइए टोटल, पचास हजार माइनस एक लाख दो लाख, जल्दी जल्दी बताइए, पचपन हजार माइनस, देखते हैं कौन सबसे तेज है। नौ दो ग्यारह, इसके बाद इधर टोटल होगा, बताइए
फिर तो नीचे का
भाई, कैलकुलेशन से कैलकुलेशन करिए, इतना समय नहीं लगना। अरे इकतीस और पाँच, बताइए, छत्तीस दो सौ, नहीं गलत आ गया, पैंसठ हजार। भाई जल्दी जल्दी करो। इसके बाद ये अकेला अकेला, अब देखो मैंने कहा था ना फाइनेंस कॉस्ट अकेला रह जाएगा, तो रह गया अकेला, लेकिन तो इसके लिए नोट हटा दे क्या? नहीं, अब बना दिया तो रखेंगे ना। और अट्ठाईस बाद में टोटलिंग, यहाँ पे ट्रेड रिसीवेबल एक बीस, और ये कैश एंड कैश इक्विवेलेंट अकेला, ये भी नोट नहीं बनना चाहिए था वैसे। चलिए आगे आ जाते हैं। आगे सर अदर करंट लाइबिलिटी कितना है, दो हज़ार, चौदह हज़ार और पाँच हज़ार, सर इक्कीस हज़ार। इसके बाद सर तीन हज़ार, बारह हज़ार, पंद्रह हज़ार, ये तो दो लाख ही रहेगा, ये तो बहुत लास्ट में, ये लास्ट में होगा, ठीक है ना। और वैसे ये इतना आसान था, हर बार ना जनरल रिजर्व में इतना कूट कूट के काम करवा लेता था, इस बार कुछ माइनस करने को नहीं है, प्लस करने को नहीं है, सीधा टैक्स माइनस करके यहाँ लिख के यहाँ दिखा देंगे, क्योंकि जनरल रिजर्व में ट्रांसफर को भी तो नहीं बोला इसने, खामा खाम ने हमने इतना बड़ा बना दिया। अब टोटलिंग कर, याद रखना, टोटलिंग कर करके हम लिखते जाएंगे। पहले नोट नंबर डाल लूँ मैं, मैं नोट नंबर डाल लूँ। सर शेयर कैपिटल बनाया है, रिजर्व एंड सरप्लस बनाया है, और, और अदर करंट लाइबिलिटी बनाया है तीन, शॉर्ट टर्म नहीं बनाते हम, चार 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 चार, चार नंबर ये, चार के बाद चार के बाद पाँच नंबर, छः number cash and cash equivalent, सात नंबर शॉर्ट टर्म नहीं बनाया है, सात सात सात, आ जाइए आगे, सात के बाद आठ नंबर, अरे आठ नंबर, आठ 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 आठ, नौ नंबर, नौ के बाद डेप्रिसिएशन बनाई नहीं, दस नंबर, कहानी खत्म। चलिए सर पीपीई टोटल दो चालीस प्लस पैंतालीस, two eighty five, PPE two eighty five, note number PPE two eighty five, note number चार, नोट नंबर चार, ये देखो। इसके बाद इन्वेंट्री एक तेरह, इन्वेंट्री एक तेरह, एक तेरह। नोट नंबर पाँच, नोट नंबर पाँच, अदर एक्सपेंस पैंसठ हजार, अदर एक्सपेंस पैंसठ, नोट नंबर दस। फाइनेंस कॉस्ट अट्ठाईस, फाइनेंस कॉस्ट अट्ठाईस, नोट नंबर नौ। ट्रेड रिसीवेबल एक बीस हजार, नोट नंबर ट्रेड रिसीवेबल एक लाख बीस हजार, नोट नंबर छ, नोट नंबर छ। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट तीस हजार, नोट नंबर सात, तीस हजार, नोट नंबर सात। आ जाइए आगे। अदर करंट लाइबिलिटी इक्कीस हजार रुपए, अदर करंट लाइबिलिटी इक्कीस हजार रुपए, नोट नंबर तीन, इक्कीस हजार, नोट नंबर तीन। कहाँ गया, कहाँ ये रहा। अदर इनकम पंद्रह हजार, नोट नंबर, नोट नंबर आठ, पंद्रह हजार आठ। Share capital note number one दो लाख, ये तो पता ही है हमें, नोट नंबर वन दो लाख। सर यहाँ पे ना आप याद रखिएगा ऑथराइज कैपिटल का कोई वैल्यू नहीं होता, उसको कुछ नहीं करना होता। चलिए इसे और छोटा करके दिखाते हैं एक जगह आपको, ठीक है। इसके बाद reserve and surplus note number two, एक दो, reserve and surplus note number two अभी हुआ ही नहीं है, सबसे लास्ट में होगा। और किसी का रह गया कुछ करना? नहीं रह गया, फटाफट टोटल कर देते हैं। सर टोटल करिए, कितने जल्दी कर सकते हैं देखते हैं। पाँच बीस और पंद्रह, पाँच लाख पैंतीस हज़ार। इसका टोटल कौन करेगा? दो दस माइनस तीस और प्लस साठ अट्ठाईस बीस पैंसठ। सर पैंतीस तीन हज़ार माइनस में पाँच पैंतीस, सर एक बयासी। टू आंसर चेक करिए, A one eighty two. Net profit before tax one fifty two.
152 एक बार दिखाओ क्या एरर कर दिया।
सर इनका
सर नहीं मैच हुआ ऐसे सवाल में, एक सवाल में।
अभी भी तो तीन हज़ार के डिफरेंस
आपको आधे घंटे दिए जाते हैं, बाकी आपकी इच्छा है आप कितना लगाते हैं। क्वेश्चन नंबर कौन सा कर रहे हैं हम? ठीक है, ओके ओके, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। हाँ अब एडजस्टेड परचेज का रह गया था ना, चलिए, अरे पहले ये वाला पॉइंट समझ में आ गया था। अब एडजस्टेड परचेज का फॉर्मूला सुनिए, is equal to opening stock plus purchase minus closing stock, ये होता है हमारा एडजस्टेड परचेज। तो आप ध्यान से देखिए, एडजस्टेड परचेज जो है opening stock plus purchase minus closing stock, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, ओपनिंग माइनस में क्लोजिंग स्टॉक प्लस परचेज, लिखा जा सकता है नहीं लिखा जा सकता? क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, change in stock plus purchase लिख सकते हैं ना? मैंने इसी को तोड़ तोड़ के अलग अलग करके लिखा है। इसका मतलब सर जब एडजस्टेड परचेज गिवन होगा तो चेंज इन इन्वेंट्री उसी में ऑलरेडी एडजस्टमेंट हो गया होगा, क्योंकि एडजस्टेड परचेज है तो उसी के अंदर चेंज इन इन्वेंट्री ऑलरेडी क्या हो चुका होगा, प्लस माइनस हो चुका होगा। तो जो हमारा चेंज इन इन्वेंट्री है ना, अब यहाँ पे चेंज इन इन्वेंट्री नहीं आएगा। कहाँ गया? या तो इसको दिखाने के दो तरीके हैं, आप यहाँ पे इस परचेज को कम करिए या चेंज इन इन्वेंट्री को मत दिखाइए। मैं चेंज इन इन्वेंट्री को नहीं दिखा रहा। पहले आप बताइए चेंज इन इन्वेंट्री क्यों नहीं दिखाया जा रहा, समझ में आया? क्योंकि ऑलरेडी किसमें एडजस्ट हो जाता है, एडजस्टेड परचेज में, वो परचेज में, तो यहाँ कोई दिखाने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ तीस हज़ार कम कर देंगे, तो तीस हज़ार जब हम कम करेंगे तो कितना आ जाएगा यहाँ पे, तीन तिरपन और तीस, तिरासी आ जाएगा ये, और तिरासी आ जाएगा तो यहाँ से तीस हज़ार कम आ जाएगा, फिफ्टी टू आ जाएगा। हाँ सही किया, माइनस में था ना। अब बताइए समझ में आया? समझ में आया आपको? ठीक है। अब टैक्स रेट कितना था 152 का, बताओ? पचास परसेंट टैक्स रेट छिहत्तर हजार। जब माइनस करेंगे तो क्या बचेगा, छिहत्तर हजार। अब ये छिहत्तर हजार दो जगह जाएगा सर, दो छिहत्तर है दो जगह, एक तो शॉर्ट टर्म प्रोविजन में भी आ जाएगा सेवेंटी सिक्स, और सर दूसरा हमारा अदर, आ जाओ भाई आ जाओ, current year profit seventy six, sir seventy six plus twenty five एक लाख एक हजार और प्लस चालीस हजार,
इकतालीस हजार। चलिए सर एक लाख इकतालीस, दो, खत्म क्वेश्चन। अब चेक कर लीजिएगा आप किस किस का क्या क्या आ रहा है। सर एक इकतालीस प्लस दो लाख प्लस दो लाख प्लस बानवे हज़ार प्लस इक्कीस हज़ार प्लस छिहत्तर हज़ार, ये आ गया सात तीस, ठीक है, टू एटी फाइव, बारह हज़ार, हाँ मैंने ज़्यादा ले लिया, बारह हज़ार, एक लाख तेरह हज़ार, और ये ट्रेड रिसीवेबल एक बीस है, एक बीस, तीस हज़ार, साठ हज़ार और बीस हज़ार, छः चालीस। कुछ रह गया क्या? नब्बे हज़ार का कुछ छोड़ दिया हमने? बताओ भाई क्या छोड़ दिया यहाँ? नब्बे हज़ार। कह रहे पहली बार मैच हुआ कॉर्पोरेट के सारे थे। अरे भाई पहली बार कहाँ मैच हुआ इसमें बताओ, चेक करके बताओ क्या रह गया कुछ। ये कितना बारह है ना? अच्छा एक बीस है ये, ओके तभी तो मैं कह रहा था नब्बे। पचासी। पहली बार मैच नहीं हुआ, हर बार ही मैच होता है। आपका देखने का नजरिया अलग है बस। लीजिए जी, तो इस सवाल को देखो, अगर मैं चाहता तो बोलता भाई कर लो, इस सवाल को आप कर भी सकते थे। तो मैंने ये सवाल में कुछ सिखाया थोड़ी आपको, बस प्रैक्टिस करवाया। तो अब जितने क्वेश्चन है, एक बस दो टॉपिक है वो करवा के, इसके बाद देखिए आपको, अगर आप खुद मेहनत करके करें ना, सॉल्यूशन है तो फटाफट कर सकते हैं। ये सवाल भी आपने करना है दस और एक करना है ग्यारह, एक ये सवाल करना है आपको ग्यारह। और जो जे आर मोंगा बुक के अंदर आपके जो सवाल गिवन है वो भी आप ट्राई कर सकते हैं, बेझिझक होगा।